आज से 19 साल पहले पगड़ी बांधे एक लड़के ने देश के हर शहर में हर सड़क पर एक गाना गाया, बुल्ला की जाना मैं कौन, और वो गाना उनकी पहचान बन गया। इसके बाद अगले दो दशकों तक उन्होंने बहुत सारे गाने गाए, फिल्मों में गाए, सिंगल्स दिए, कॉन्सर्ट्स किए, लेकिन वो गाना उनकी पहचान के साथ लगातार बना ही रहा। आज भी जब वो कहीं किसी को दिखते हैं तो अचानक वही गाना दिमाग में चलता है। इनफैक्ट जब हमने पढ़ाकू नितिन के इस सौवें एपिसोड में सोचा कि उन्हें बुलाया जाए, उनसे बात की जाए, तो जिस किसी से उनका जिक्र किया कल से वो यही गीत गुनगुना रहा है। लेकिन सिर्फ यही गीत नहीं जो उन्होंने गाया, बल्कि मुझे हैरानी है कि उनके गाए हुए इतने सारे गीत हमारे चारों तरफ हैं जो हमने सुने हैं, और हर गीत अपने आप में एक नई कहानी कहता है। पर एक चीज़ सब में कॉमन है कि इस शोर में वो सुकून का एहसास देते हैं। इनफैक्ट सबके अपने फेवरेट सॉन्ग्स हो सकते हैं, किसी को उनका कोई और गीत पसंद है, किसी को कोई और, लेकिन एक चीज़ है जिस पर सब सहमत हैं और वो ये कि ये सिंगर, ये म्यूज़िशियन अपने दौर में जो सोशियो पॉलिटिकल एक जागरूकता है उसमें सबसे आगे है, सबसे अलग है, सबसे ऊंचा खड़ा है। तो पढ़ाकू नितिन के सौवें एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है रब्बी शेरगिल।
शुक्रिया, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया मुझे बुलाने के लिए।
और आपको बुलाना तो मुलतवी हो रहा था, पर हमने सोचा किसी खास मौके पर बुलाएंगे, तो इसे आपने और ख़ास बना दिया।
चलिए, देर आए दुरुस्त आए। चलिए,
थैंक यू सो मच. और अभी मैं मतलब इतने सारे गाने आपके सुनता रहा, हम तो छोटे थे तब, आप तो अब भी जवान हैं, हम बहुत छोटे थे और तब से लेके अब तक कितने सारे गाने सुनते रहे। आप कहाँ कहाँ न जाने दिखते भी रहे, पर लोगों को एक शिकायत मैंने देखी, वो अक्सर आपसे करते हैं कि आप बीच में गायब हो जाते हैं। मुझे तो पता है आप दिखते हैं, उन्हें ये शिकायत क्यों है कि आप बीच में गायब हो जाते हैं?
मेरे ख्याल से गायब होना बहुत ज़रूरी है और लगातार दिखते रहना। आप देखिए, अब जिस दौर के अंदर रहते हैं उसके अंदर एक कंटिन्यूस प्रेजेंस, एक अंग्रेज़ी का फ़िक्रा इस्तेमाल करूँ तो एक टिरनी है, एक ज़बरदस्ती है। तो मुझे हमेशा से ये लगता है कि मुझे तब आना चाहिए जब मेरे पास कोई गीत हो।
हम्म।
और ये ये तकरीबन मेरे ख्याल से किसी भी क्रिएटिव आदमी को तभी सामने आना चाहिए जब उसके पास कहने को कुछ हो। और ये ज़रूरी नहीं है आपकी आपको लगातार कुछ ना कुछ कहने को मिलता रहेगा। और जब आप एक किसी ज़बरदस्ती के अधीन कुछ ना कुछ ज़बरदस्ती बोलने की बात करेंगे, और तो मेरे ख्याल से हर बार आप कोई ऐसी चीज़ नहीं कर पाएंगे जो आपके समाज को, आपके जिस जगह पे आप रहते हैं उसके जनमानस को वो कोई नरिश कर पाए, कोई सेहतमंद चीज़ दे पाए। तो बजाय इसके कि मैं आके आवा तवा बोलता रहूँ, मुझे लगता है कि मैं अगर चुप रहूँ तो वो बेहतर है। और शायद इतनी चुप्पी के बाद अगर कुछ बोलूँगा तो शायद हो सकता है उसके अंदर कोई सोज़ हो, उसके अंदर कुछ दुनिया बदलने की उसके अंदर काबिलियत हो। देखिए मेरे जो हीरोज़ रहे हैं, जिनको मैं अपने हीरो मानता हूँ, वो बहुत से लोग ऐसे हैं जो उनका किसी क्रिएटिव क्षेत्र से कोई लेना देना नहीं। जैसे महर्षि रमन्ना, वो मेरे एक हीरो, वो चुप ही रहे हैं। महात्मा बुद्ध भी चुप ही रहे हैं।
ज़्यादातर।
तो गुरु गोबिंद सिंह के बारे में कहते हैं कि सिक्सटीन नाइन्टी नाइन की बैसाखी से पहले वो चुप हो गए थे। तो तो चुप्पी एक कोई कोई बुरी अवस्था नहीं है मुझे लगता है। और मैंने अपने आप से एक वायदा किया हुआ है कि मैं तभी बोलूँगा जब मेरे पास बोलने के लिए कुछ होगा।
क्या ये उस सिलसिले में कोशिश भी है जिसके बारे में आप अक्सर कहते हैं कि इंसान बने रहना या बचे रहना थोड़ा मुश्किल हो गया है, अब तो वही सरवाइव करेंगे जो कंपनी है, तो कंपनी ना बने आप, उसकी भी कोशिश है चुप रहना, बीच बीच में चले जाना, गुम हो जाना।
देखिए कंपनी तो मैं बन गया हूँ, मैंने अपना रिकॉर्ड लेबल बना लिया है, आ, मेरी खुद की कंपनी है ही, आ, पर मेरी कंपनी जो है एक आप कह लें इनविजिबल कंपनी है, वो दिखती नहीं है ज़्यादा।
अच्छा।
मुझे आ, मेरे ख्याल से तमाम लोगों को ऐसी शिकायतें होंगी, कईयों की हो सकता है ज़ाहरा शिकायत हो, किसी हो सकता है किसी की गुप्त शिकायत हो, पर मुझे लगता है हर इंसान को ये शिकायत तो ज़रूर होगी कि जो एक ह्यूमन बिहेवियर उसको बदलने की एक कवायद चल रही है, जिसके अंदर आप फेस टू फेस कम्युनिटीज़ कम हो रही हैं, जिसके अंदर आपकी पर्सनल इंटरेक्शंस कम हो रही हैं, और एक न्यूटन के किसी सिद्धांत की तरह हम लोग जो ज़र्रा ज़र्रा कतरा कतरा होते जा रहे हैं, atom, so we are leading an increasingly atomized life. So तो मेरे um, मैं सरदार हूँ, दिल्ली वाला हूँ, तो थोड़ी सी बगावत का दावा रखता हूँ। तो मुझे लगता है कि बीच बीच में मैं कंप्लाइंट हो जाता हूँ, मैं मान लेता हूँ बहुत, फिर फिर बगावत का जज्बा फिर खड़ा होता, जब खड़ा होता तो मैं उसके अंतर्गत कुछ और करता हूँ। तो इस तरह की एक लगातार एक उधेड़बुन लगी हुई है। और मैं अपने जो हीरोज़ हैं मैं उनके जीवन की ओर देखता हूँ। जैसे दिल्ली, मैं दिल्ली से हूँ, तो दिल्ली मैं खुद को सबसे पहले, लोग मुझसे पंजाबी संगीत के बारे में बात करनी चाहते हैं, तो मुझे लगता है मैं पंजाबी संगीत से ज़्यादा मैं दिल्ली के बारे में बात करने का
दावा रखता हूँ, इच्छा रखता हूँ।
दावा रखता हूँ क्योंकि मैं दिल्ली वाला हूँ और जिस दिल्ली के अंदर मैं पला बड़ा वो एक पंजाबी दिल्ली थी।
हम्म।
मतलब इसमें अब आ, मेरे ख्याल से आज कहना मुश्किल होगा, सब लोगों की राय सबको साथ लेके चलना होगा। इस वक्त दिल्ली जो है एक यमुना पार की दिल्ली है। तो यमुना पार से यहाँ एक काफ़ी बड़ी तादाद के अंदर पलायन हुआ है।
हम्म।
तो अब इसकी जो अब इसका जो स्वभाव है, इसकी जो रंगत है, वो लगातार यमुना पार से मुतासर हो रही है। मेरे ज़माने में इसके ऊपर बंगाल का और पंजाब का प्रभाव था। और अगर आप दरियागंज चले जाते हैं और जामा मस्जिद चले जाते हैं तो उसके अंदर एक जो पुराना एक उसकी रंगत थी, एक मुगलई रंगत थी, तो वो थी।
हम्म।
तो ये तीन रंग देखने को मिलते थे ख़ास तौर से। तो अब ये बदल रहा है। तो दिल्ली जैसे जैसे बदल रही है वैसे वैसे दिल्ली जितनी तेज़ी से बदल रही है वो मेरे लिए कभी कभी परेशानी का सबब बन जाती है। मुझे लगता है कि मैं अपने घर के अंदर बैठा हूँ और मेरे घर के अंदर आ, लोग आ गए हैं और मेरे घर का ही ट्रैफिक पैटर्न बदल दिया गया है, मेरे ही सोफ़े उठा के कहीं और रख दिए गए हैं। इतनी तेज़ी से बदलाव हो रहा है। So the the fast rate of change वो आपको दिमागी तौर से तो उसका जो पहला प्रभाव होता है वो होता है कि आप डिस्कनेक्ट हो जाते हैं अपनी ही सराउंडिंग से। तो ये एक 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 पहली ईंट है। और इसके बाद जो एक टेक्निकल दौर चला हुआ है जिसके अंदर हम लोग लगातार खुद को मशीनों के साथ कंपेयर करना शुरू कर दिया और तकरीबन मतलब आप कोई भी आप स्कूल जाएं, कॉलेज जाएं, मेरे ख्याल से हम शायद पिछले चालीस पचास साल में ही हुआ होगा कि अपने हम उम्र के साथ ही आपको क्लास में भेजने का रुझान ऐसे बना हो।
हम्म।
ऐसे जैसे हम देखते हैं पुरातन गुरुकुल जो हैं इनके अंदर ऐसा नहीं है, उसके अंदर बड़ा भी है छोटा भी है सब कुछ। मेरे पिताजी जो थे अपने गांव के अंदर वो गुरुकुल में जाते थे, तो वहाँ तमाम तरह के उनकी जमात के अंदर तमाम तरह के बच्चे होते, तमाम उम्रों के बच्चे होते थे।
हम्म।
तो जिस तरह की स्टैंडर्डाइजेशन हम देख रहे हैं वो हमारे हम एक वाहिद ऐसी एक स्पीसी हैं जो अपने आप को इस तरह के अमल के अंदर डाल रही है, अपने आप को लगातार एक मशीनीकरण के एक अमल, एक प्रक्रिया के अंदर डाल रही है और बनना चाहती है। और आप कितने मशीन बन गए हैं इससे आपकी जीवन की सफलता या असफलता ये मापी जाती है। तो ये एक और इसका एक सीधा सीधा असर आप देख रहे हैं आर्ट्स के ऊपर हो रहा है।
हम्म।
जैसे सीधा सवाल होता है, आप आप गायब कहाँ हो जाते हैं? तो मैं आपको एक सिंपल इसका जवाब दे सकता हूँ। मैं गायब हुआ नहीं हूँ, मैं गायब किया गया हूँ और मैं मशीन के द्वारा, मैं एल्गोरिदम के द्वारा गायब किया गया हूँ।
हम्म।
आप मुझसे जो सवाल मेरे से बनता वो ये है कि क्या आप उठते हैं समय से, क्या आप गाते हैं समय से, क्या और आप अपने हुनर के ऊपर लगातार काम कर रहे हैं, क्या आप अपनी लकड़ी पर रंदा फेर रहे हैं?
हम्म।
तो एक आर्टिस्ट से आप यही एक सवाल कर सकते हैं। दूसरा सवाल जो बनता है वो बनता है उन अदारों से जो एक आपकी आर्ट का प्रदर्शन करते हैं। ये सवाल होना चाहिए टीवी से, ये सवाल होना चाहिए रेडियो से। हमारे रेडियो स्टेशन है, मेरे पूछना चाहिए लोगों से, आप ये बताइए 2007 के बाद मुझे, कैलाश खेर को, हमारे इंडिपेंडेंट म्यूज़िक को, फिल्म म्यूज़िक को नहीं, दलेर मेहंदी को, मिका को, यूफोरिया को, इंडियन ओशन को, कॉलोनियल कज़न्स को, इनको गायब क्यों किया गया
हम्म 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 हम्म।
2007 के बाद से? 2007 में मैंने फ़ोन किया एमटीवी को, पूछा, मैंने कहा यार मेरे गाने नहीं बजा रहे, मैंने पिछली पिछ, दो साल पहले आपको टेप भेजी थी, आप दिन के अंदर बीस बार बजाते थे, अब आप दो बार कहते हैं मेरे पास तीन स्लॉट है रब्बी, एक मैंने दिया है सुखबीर को, दो दे रहा हूँ तुझे, ठीक है, और अगले हफ्ते ये बदल जाएगा, तेरा एक हो जाएगा, दो उसके हो जाएंगे, यही है हमारे पास इतनी जगह। तो मैंने कहा आपने पहले बजाए थे, कहता पहले वाला ज़माना चला गया, अब तू छोड़ उसको, अब ये है। उसके बाद आपके पास आ गया यूट्यूब। यूट्यूब कहता है आपसे कि दो रुपए की एक हिट बेचूंगा मैं, चाहिए।
हम्म।
अब आप आर्टिस्ट से, आर्ट का मतलब ये है कि आर्ट कोई चीज़, कोई ऐसे हमारी सांझी किसी एक कंसर्न से, हमारी रूह से कोई एक पर्दा उठाती है, कोई एक एक खिड़की खोलती है जिससे कुछ समझ में आए कि हम यहाँ क्यों हैं। आप और मैं पैसा बनाने के लिए नहीं आए, आप और मैं अपना बैंक बैलेंस और टैक्स भरने और नाइन टू फाइव जॉब करने नहीं आए, कुछ और है ज़िंदगी।
हम्म।
I am so sorry to say that. वो ज़िंदगी क्या है इसको समझने के लिए आप उससे पर्दा उठाते हैं, आप कविता लिखते हैं, आप कहानी लिखते हैं, आप क्रिएटिव कुछ करते हैं। अब आप जो क्रिएटिव फील्ड है उसने कुछ भी आर्टिस्टिक प्रोड्यूस करने का दावा छोड़ दिया, अब वो सिर्फ और सिर्फ एंटरटेनमेंट और क्राफ्ट तक सीमित है।
बस।
क्राफ्ट और आर्ट के अंदर एक एक फ़र्क है।
हम्म।
जूते बनाने वाला जो है ये क्राफ्ट का काम करता है, किसी दिन हो सकता है वो ऐसा कोई खूबसूरत जूता बना दे कि वो आर्ट बन जाए, ठीक है।
आर्ट कुछ।
जब क्राफ्ट अपनी सीमा से आगे चले जाए तो वो आर्ट को छू लेती है, और आर्ट जब अपनी सीमा से नीचे गिर जाए तो वो क्राफ्ट बन जाती है।
हम्म।
तो अगर आपको क्राफ्ट ही चाहिए तो आप इसको आर्ट कहना छोड़िए, ठीक है। ये और तभी we all deserve to be replaced by the AI.
AI.
हमने छोड़ दिया, हमने आज से 20 साल पहले हम हम जिस तरह के स्कूल कॉलेजेस में गए, जिस तरह से हमारी परवरिश हुई है, जिस तरह तरबियत हुई है, वो हमें मशीन बनाने के लायक बनाती है। आप बता दीजिए कितने इंजीनियर हैं। मैंने तो तमाम तरह के इंजीनियर्स देखे हैं। मैंने किसी मैंने कहा तुमने तुम्हारे कोर्स के अंदर फिलॉसफी का एक सबक होता है, तुमने आर्ट का एक सबक पढ़ा है, आपको कोई शर्म नहीं आती है कि आप वो सड़क बनाते हो जो अमेरिका में बनी थी। वहाँ की सड़क वहाँ के सोचने के तरीके से उसके कोई हजार साल के सफ़र को तय करके उस एक डिज़ाइन तक पहुँची। तुम्हारी बिल्डिंग्स जो हैं, अब ये तिरतालीस डिग्री पैंतालीस डिग्री के अंदर बिल्डिंग का डिज़ाइन ये होना चाहिए, इस तरह के ग्लास फसाद होने चाहिए और इस तरह का एसी होना चाहिए उसके अंदर। मतलब ये तो इस तरह की गर्मी के अंदर के हम सबको जीन्स पहननी चाहिए। आप हमारी पुरानी कलाकृति देख लीजिए, आप खजुराहो देख लीजिए, आप मोहनजोदाड़ो देख लीजिए, आप कुछ देख लीजिए, वहाँ क्या पहनते थे लोग। और फिर अपने आप को पहनने उस कपड़े को उगाने के लिए फिर आपको उतना कॉटन चाहिए, फिर कॉटन उतना चाहिए उसके लिए फिर आपको एमएसपी देनी पड़ेगी कॉटन। मतलब we are living, we are creating problems upon problems which do not come from our own consciousness. So anyway, so that is where I stand. And ये सब जानने के लिए, ये सब सोचने के लिए um, मुझे uh, पढ़ाई करने का शौक है। मैं आपको बता दूं, मेरी जो माता जी हैं वो दिल, दिल्ली के ही एक कॉलेज की प्रिंसिपल थी, माता सुंदरी कॉलेज की।
हम्म। माता सुंदरी कॉलेज। हम्म हम्म हम्म।
मेरी बड़ी बहन जो हैं वो हिंदी की मेरे ख्याल से काफ़ी बड़ी कवित्री हैं, गगन गिल।
बड़ी कवित्री बिल्कुल गगन
उन उनके जो स्वर्गवासी पति हैं वो निर्मल वर्मा हैं, वो ज्ञानपीठ अवार्डी हैं। और हाँ चलिए,
मेरे फेवरेट लेखक हैं। हम्म।
मैं उस दिल्ली में पला बड़ा हूँ जहाँ ये सब लोग आपके इर्द गिर्द देखने को मिलते थे। जब आप निर्मल वर्मा से बात कर सकते थे, जब आप एम एफ हुसैन से बात कर सकते थे, जब आप राम कुमार राम कुमार जैसा मेरे ख्याल से कोई ऐसा एक्सप्रेशनिज्म के अंदर ऐसा दखल रखने वाला कोई पेंटर आया हो, उनकी आज भी एक एक पेंटिंग उनकी करोड़ों की बिकती है।
सच में बड़ा आराम सही। हम्म।
तो ये इस दिल्ली के लोग थे, मंजीत बावा, गुजराल साहब, ये सारे दिल्ली के लोग हैं।
गुजराल साहब थे यहीं पर। हाँ हाँ गुजराल साहब। हम्म।
तो मैं तो मैं उस दिल्ली की उपज हूँ जहाँ, और आर्ट के ऊपर जब आप पैसा कमाने का अंकुश रख देंगे ना, फिर वो आर्ट नहीं प्रोड्यूस कर पाएगी।
वो तो है। म्यूज़िक भी हुआ इस दिल्ली में? जैसे पंजाब को लेकर एक लेगेसी है, बंगाल में म्यूज़िक को लेकर एक लेगेसी है। आप जब दिल्ली की इतनी बात करते हैं तो आपसे अच्छा कोई नहीं बताने के लिए कि दिल्ली की लेगेसी म्यूज़िक में क्या है।
देखिए दिल्ली जो है, दिल्ली के अंदर अपनी जो हमारी, अगर आप बोलें कि यहाँ की आर्ट फॉर्म क्या है, तो यहाँ की आर्ट फॉर्म कव्वाली कहेंगे, ठीक है।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
और कव्वाल दिल्ली के अंदर एक से एक बढ़कर हुए हैं। दिल्ली के अंदर भजन सपोरी हुए हैं, जो संतूर वादक, संतूर माएस्त्रो हैं।
हम्म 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 हम्म।
दिल्ली के अंदर आपको मुद मुदगल जैसे ख्याल गायकी के ऐसे धुरंधर हैं, वो आज भी हैं। सो दिल्ली के अंदर आपको तमाम तरह के लोग मिल जाएंगे जो अगर आप क्लासिकल म्यूज़िक की बात करें, अब क्लासिक, हाँ, क्लासिकल म्यूज़िक के अलावा दूसरे म्यूज़िक हैं। सबसे पहले देखिए, ये आपको म्यूज़िक के अंदर जो मेरा pop music pop music essentially जो है, आप कविता का म्यूज़िक के अंदर रूपांतरण कर रहे हैं, ये मैं ऐसा मानता हूँ।
ठीक है।
तो आपको पॉप म्यूज़िक अच्छा बनाने के लिए, ऐसा पॉप म्यूज़िक जो आपको और हमारे हमारी हमारी हालात अच्छे करे, जो जिसके अंदर लड़की अगर सड़क पे चले तो वो उसके लिए चलना बेहतर हो बजाय इसके कि और बदहाल हो, ऐसा पॉप म्यूज़िक पैदा करने के लिए आपको पहले अच्छे कविता प्रोड्यूस करनी पड़ेगी। तो कविता करने का जो रुझान था वो तो हमने ख़त्म ही कर दिया। ये हम उस शहर में रहते हैं जहाँ गालिब की हवेली के अंदर केमिकल फैक्ट्री लगा देते हैं। हमें कोई हम जहाँ आप जो हमारा सबसे ही जो दिल्ली की एक रूह है, जिसको चांदनी चौक कहेंगे, जामा मस्जिद कहेंगे, दरियागंज कहेंगे, उसको हम चोर बाजारी और मैकेनिकी इनका गढ़ बनने देते हैं।
अब सब बाजार है, अब सब मार्केट है।
हाँ, तो तो भाईजान ऐसा है, ये दिल्ली सबसे बड़ी जो दिल्ली के साथ त्रासदी हुई है वो ये हुई है कि दिल्ली की अपनी ज़बान ख़त्म कर दी गई है। दिल्ली की ज़ुबान हिंदुस्तानी है, दिल्ली की ज़ुबान उर्दू है।
हम्म। हाँ।
जब से मैं पैदा हुआ हूँ मैं ये देख रहा हूँ कि आप किसी ना किसी ज़रिए के तहत, चाहे वो सरकारी ब्रॉडकास्ट मीडियम हो, चाहे वो अखबारें हों, चाहे वो आपके सरकारी दफ्तरों के अंदर लेन देन हो, उसके अंदर आपने दिल्ली की भाषा ख़त्म करने का एक बहुत बड़ा उपराला किया है। और पचास साल तो मुझे हो गए देखते हुए, आज भी हम, अब आप यूपी में बोलते होंगे तो अलग बात है, पर दिल्ली के अंदर हम आश्चर्यचकित नहीं कहते हैं।
दिल्ली के अंदर हम हैरान बोलते हैं, दिल्ली के अंदर शायद हम समस्या भी ना कहते हो, दिक्कत बोलते हैं, क्या दिक्कत है भाई, ठीक है।
हम्म।
इस तरह की कल मैं कहीं बैठा हुआ था तो मैं आ, उनका एक बोर्ड पढ़ा मैंने और मैं देख के हैरान रह गया। आ, एक शायद पता नहीं आ, किसी क्लर्क के लिए एक शब्द लिखा होता है लिपिक।
लिपिक, हाँ हाँ, हिंदी में है लिपिक।
लिपिक, मैंने कहा ये क्या है लिपिक? सवाल ये नहीं है कि वो लफ्ज़ सही या एक्यूरेट है या नहीं है, सवाल ये है क्या इसके अलावा कोई दूसरा लफ्ज़ नहीं था, और लफ्ज़ थे तो क्या वो होने चाहिए कि नहीं, उनको रिप्लेस करना बनता था।
हम्म।
मतलब जिस तरह की एक अजीबो गरीब इस इस देश का जो बोध मंडल है इसको बदलने की कवायद हुई है, वो मेरे लिए तो बड़ा हैरानी का सबब है। मैं पंजाब से हूँ, हमारे आ, मतलब मेरा पंजाब से पिछोकड़ है, पंजाबी में हम पिछोकड़ कहते हैं, शायद मेरी पृष्ठभूमि है पंजाब की। तो हमारी जो ज़बान है आज से तीस चालीस साल पहले फिफ्टी फिफ्टी है वो, उसके अंदर चालीस मतलब पचास परसेंट उसके अंदर उर्दू फारसी के लफ्ज़ होंगे और पचास हमारे पंजाबी के और संस्कृत के भी होंगे।
उर्दू फारसी, उर्दू पचास पंजाबी का है। हम्म हम्म। संस्कृत। आपके पिताजी बड़ी अच्छी संस्कृत बोलते हैं,
मे, मेरे पिताजी मेरे पिताजी संस्कृत के ज्ञाता थे, बोलते तो पंजाबी थे। आ, हाँ बोल सकते थे, धारा धारा प्रवाह बोल सकते थे, फारसी बोल सकते थे, उर्दू बोल सकते थे, अरबी बोल सकते थे।
मतलब बोल सकते थे धारा प्रवाह। <laughs>
तो वो अपने ओरिएंटल शैली के विद्वान थे। उन्होंने अपनी जो शिक्षा है वो जैसे आज हमारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, उस जो पुरातन सिख राज के काल के दौरान जो यूनिवर्सिटीज़ बनी थी, जो जिस तरह के आ, उनको जो विद्यापीठ बनी थी, उनके अंदर सबसे प्रमुख थी अमृतसर की सत्तो वाली गली की पीठ, जिस जो गुरु गोबिंद सिंह, जिसका शिजरा निसब हम गुरु गोबिंद सिंह सीधे जोड़ते हैं, जो भाई मनी सिंह और उसके बाद ये सिलसिला है उसका।
अच्छा। हम्म। हम्म हम्म।
तो वो उस उस पीठ में उन्होंने अपनी विद्या ग्रहण करी और वो सारे की सारी जो है उसके उसका जो क्षेत्र है इतना विशाल है, उसके अंदर आपकी बे वेद वेदांत भी है, उपनिषद भी है और आपका कुरान भी है, अंजील भी है, तौरेत भी है। तो ये इस किस्म का जो दीनी इल्म और दुनियावी इल्म ये दोनों दिया जाता था।
दोनों।
तो पॉइंट ये है कि आ, मेरी एक टांग उस उस भारत में है, एक टांग आज के भारत में है।
<laughs> हम्म हम्म।
तो जब तो मैं इन दोनों को जज कर पाता हूँ। और जो इस भारत की जो विडंबनाएं हैं, कितनी मतलब मतलब अजीबोगरीब विडंबना है इनकी, और और उसका मैं सीधा एक इलाज मैं ये ढूंढता हूँ कि अगर इनको सिर्फ दूसरे का थोड़ा बहुत ही अंदाज़ा हो तो ये यहाँ तक इतनी दिक्कतें, इतना अलगाव, इतना ये सब महसूस ही ना करें।
हम्म। नहीं तो मैं यही बात कह रहा था आपसे कि अभी जब हम आ रहे थे, ये बात कह रहे थे कि हम एक संक्रमण काल की पीढ़ी हैं। हम उस दौर में हुए जिसकी एक टांग उधर एक टांग इधर है। तो जो आप कह रहे हैं कि दोनों दौर की दोस्ती करानी है, दोनों दो दौर जो हैं उनकी जान पहचान करानी है, तो वो काम हमारा ही है, वो हम ही कराएंगे। हमने वो भी देखा, ये भी देखा।
क्योंकि दिल्ली वाले रहते ही नहीं है दिल्ली में। आ, आप दिल्ली के जो मिड, आप मिडिल क्लास की अगर आप देखेंगे, दिल्ली की जो पेरिफेरी पे रहता है, दिल्ली के बाहर बाहर रहता है, वो दिल्ली के बीचों बीच आएगा, जो बीचों बीच रहता है वो दिल्ली के बाहर जाएगा, गुड़गांव जाएगा, नोएडा जाएगा या फिर अमेरिका कनाडा जाएगा।
हम्म। हाँ। वही।
सो दिल्ली से जो स्टेक होल्डर जमात थी उसका तो पलायन हो चुका है, वो तो हिजरत कर चुके हैं।
हम्म।
तो आप जिन लोगों को आप मिलते हैं वो पिछले 10-20 शायद साल से आए होंगे, उनकी आप दिल्ली वाला अपने आप को वो कह सकते हैं जिसकी कम से कम दो पीढ़ियाँ यहाँ लगी हों किसी भी जगह का।
वही। हाँ।
आपके आप अपने गांव में भी जाएंगे, अपने भी अपने नेटिव किसी जगह से आप आते हो तो वहाँ दो पीढ़ियों वाला जो है वो वो वहाँ इन्वेस्टेड है, उसको मालूम है वहाँ के हालात, उसका वहाँ से प्रेम पड़ गया है।
गाढ़ा है उसके मुकाबले जो दस बीस साल में आया।
हाँ। जी जी।
ये जिक्र कल पलाश से मिले थे यूफोरिया वाले, तो मैंने बताया था कि आप आ रहे हो।
जी
उनमें आप में एक सिमिलैरिटी इस मामले में भी है, क्योंकि पलाश का भी जो भरण पोषण जीवन बहुत मतलब अलग अलग इलाकों में हुआ। तो मैंने जानबूझकर फंसाने वाला सवाल पूछा था एक पॉडकास्ट में, वो दसवां एपिसोड है हमारा। मैंने पूछा ये बताइए, आपने बनारस के बारे में इतने बढ़िया बढ़िया बात कही, दिल्ली के बारे में कही, इसके बारे में, और बंगाली भी हैं आप, कौन सा शहर आपके ज़्यादा करीब है? तो फंसे तो थोड़ा सा, लेकिन फिर बोले दिल्ली। तो वो और आप दोनों कम से कम ये बात कहते हैं कि भाई दिल्ली की चिंता है, दिल्ली से प्यार है। उन्होंने भी एक गाना दिल्ली पे लिखा था, आपने भी लिखा था, गाया था, उसमें ये सारे एक्सप्रेशन हैं।
जी जी जी। जागेगी रात भर, भागेगी साथ पर, कर डालेगी बेलगाम ख्यालों को, पूछेगी ये सवाल, मांगेगी ये हिसाब, न सुनेगी तेरे इन जवाबों को। यहाँ है एक नदी और वहाँ है एक लाल किला, कहाँ है इस शहर का फ़लसफ़ा, यहाँ आंसू और गीत, और जवानी थी मैंने तेरे नाम की, आवारा थी रात और सड़कें थी मेरे बाप की, और मैं था और तू थी और तू और थी दिल्ली बस।
लाल किला,
अब आप इसके अंदर आप हिसाब लगा लीजिए कि इसका कोई मतलब है कि नहीं।
हम्म।
दिल्ली, मुझसे लोग पूछते हैं कि तुम दिल्ली से प्यार करते हो, दिल्ली अच्छी। अरे भैया मैं क्या बोलूँ, मैं आप अपने घर के अंदर बैठे होते हैं, आपको अपने घर की एक एक खामी अखरती है, आप घर से प्यार करते हैं, आप क्या करते हैं, आप हैं, आप वही हैं, मैं दिल्ली हूँ।
आप यहाँ रहेंगे जितना समय मैं यहाँ रहा हूँ, आप भी खुद को कहेंगे, आप शायद ये कह सकते हैं कि मैं नोएडा हूँ, जो कि जायज़ है। मैं दिल्ली हूँ, मुझे यहाँ की हर कमी का अंदाज़ा है। मैं बाहर से कोई आता है, दस बीस साल रहा है, वो बोलेगा यार मेरे को ये चीज़ बहुत अच्छी लगती है दिल्ली की, एक चीज़ कमाल। मेरे को मेरे को दिल्ली की सिफ्तें नहीं, मुझे दिल्ली की कमियाँ ज़्यादा दिखती हैं। जैसे जैसे आप, मैं तो यमुना के अंदर नहा चुका हूँ। अब आप बताइए जो नहा चुका हो वो आज यमुना के ऊपर खड़ा होना उसके लिए मुश्किल है।
मुश्किल है।
तो उसको अखरेगी कि क्या होगा? मैं तो आम, आम, हम जाते थे पूसा इंस्टीट्यूट, वहाँ मोर आते थे।
हाँ हाँ हाँ।
आम, मैं नॉर्थ दिल्ली का रहा हूँ जहाँ दिल्ली बी स्टेशन है। दिल्ली बी स्टेशन के अंदर हमें नील गाय, गो, कभी कभी कोई आम, कोई हिरन दिख जाता था। जो मैं तो उस दिल्ली का बाशिंदा हूँ। अगर आप मुझे बोलोगे दिल्ली अच्छा है तो आप ये कहना चाह रहे हो कि आपको दिल्ली के अंदर जो कुछ हो गया है आपको ये मंजूर है। सवाल का जो जो इम्प्लीकेशन निकलती है वो ये निकलती है कि आप खुश हो ना, ये सब कुछ हो गया तब भी आप खुश हो।
हम्म। बिल्कुल।
मैं इसका इतना सीधा जवाब नहीं दे सकता। हाँ, दिल्ली मुझे बहुत अच्छी लगती है। दिल्ली के अंदर
लेकिन जो इतना सोचता रब्बी भाई, परेशान रहता है फिर वो बहुत। आप हैं?
उपा जी परेशान तो परे, परेशानी जिसको नहीं है वो आर्टिस्टिक फील्ड में ना आए, तो कुछ और कर ले, मतलब बहुत सी,
हम्म। हम्म। कह रहे दो तरह के लोगों को परेशानी नहीं होती, एक वो जो पैदा नहीं हुए, दूसरे जो लाश है।
हाँ बस तो तो वही बात है।
हम्म।
आम, क्या गालिब को परेशानी नहीं थी?
हम्म।
क्या मीर को परेशानी नहीं थी?
हम्म।
भैया हम तो उस दिल्ली के हैं जहाँ अंग्रेज़ मोरी गेट तक पहुँच गए हैं और आ, हमारा बादशाह जो है वो हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, वो गा वो जानता है, वो देख रहा है क्या हो रहा है, है?
मशगूल है अपना। हाँ।
तो हम तो ये तो सात बार आ, अब देख लेना कहाँ तुगलकाबाद देख लीजिए आप, आ, हमारा पुराना किला देख लो, कितना मतलब सात तो आपको निशानियाँ मिल जाती हैं इसके अंदर।
लुटी उजड़ी बसी। हम्म हम्म। हम्म।
तो मैं तो उस दिल्ली का हूँ। तो हम सब लोगों के अंदर एक दिल्ली के ए, एक अपने चरम पे होने का एक दृश्य है, वो मेरे हिसाब से एटीज़ नाइन्टीज़ था।
हम्म।
Nineties is pretty much it, क्योंकि मैं शायद मैं बड़ा ही नाइन्टीज़ में हुआ, तो नाइन्टीज़ के बाद जो दिल्ली का पतन, मैं दिल्ली का पतन जो है जब हमारे मोहल्लों में गेट्स लगने शुरू हो गए ना, जब आप देखते हैं कि जब जंगले लगने शुरू हो गए बड़े बड़े, वो दिल्ली का वहाँ से पतन शुरू हुआ।
हाँ। वही। हम्म। बाहर गार्ड बैठा दिया फिर रजिस्टर के साथ।
जब जहाँ जब आपको जंगलों की ज़रूरत पड़ गई तो उसके बाद से दिल्ली खत्म
जंगले लगा के सबसे पहले आप कैद होते हैं, कोई बाहर तो छोड़िए।
सबसे
अच्छा, समझ तो गया मैं, परेशान तो आप हो। विरह के गीत मतलब जो टोन है आपके गीतों में, जो विरह है इसलिए भी ज़्यादा है। हालांकि एक बात की तारीफ है कि वो फिर भी इतने शांत हैं।
देखिए शांति जो है ना, ये एक थिंक मैं मैं आ, मैं अपने बच्चों से भी ये कहता हूँ कि अगर आपको ज़िंदगी को समझना तो आपको आ, इन दो चुनाव हैं आपके सामने, इट्स आइदर स्क्रिप्चर और इट्स लिटरेचर, ठीक है।
हम्म।
सो इनमें से एक चुन लो। आपको एक्सटेंड करने के लिए आपके पास कोई ना कोई ज़रिया होना चाहिए, नहीं तो आप आपकी गाड़ी अभी नहीं रुकी है तो दस साल बाद रुक जाएगी, बीस साल बाद रुक जाएगी, और रुक जाती है। लोगों को मालूम ही नहीं चलता है, सारी उम्र निकल जाती है कि हम हमें करना क्या है। उनको आम, उनको कौन सी ऐसी कदर कीमत है जिसके ऊपर खड़े रहना है। देखिए ऐसा है कि मरना हम सबको है। The one thing that is certain, जो जो एक निश्चितता है वो है वो मौत।
हम्म।
और आप मौत को किस तरह से देखते हैं, उसके लिए किस तरह से अपनी प्रिपरेशन करते हैं। Life is only a preparation for death. आप उसकी तैयारी किस तरह से करते हैं, इस पे इससे आपकी ज़िंदगी का सार मालूम चल जाता है कि ज़िंदगी सफल है असफल है।
हम्म।
मैं ऐसा मानता हूँ।
हम्म।
तो आपको आइदर लिटरेचर और स्क्रिप्चर, इसको इनमें से किसी एक के अंदर दखल रखना चाहिए, ठीक है। स्क्रिप्चर हो सकता है लोगों को, आजकल दौर है ऐसा, लोग कहते हैं सौ तरह की चीज़ें सुनते हैं, कहते हैं भगवान है ही नहीं, ईश्वर है नहीं। आप सोशल मीडिया पढ़ेंगे तो थोड़ी देर बाद आपको ये लगेगा कि मैं हूँ कि नहीं हूँ, आप इसके ऊपर भी I am just a projection in somebody else's mind, इस तरह की बातें भी मैं सुनता हूँ आजकल।
ये तो आपका गाना भी है एक।
uh, कल से पता नहीं दो तीन चीज़ें पढ़ रहा था, उसके अंदर कोई आदमी आपको कन्विंस करने की कोशिश कर रहा कि <laughs> we are living in a matrix. एक फिल्म बन गई मैट्रिक्स, अब हम उसके हिसाब से अपने आप को देखना शुरू कर देते।
हाँ। हाँ।
तो आ, मुझे ये लगता है कि अगर हम अपने आप को थोड़ा सा गहरा करेंगे तो आपके अंदर शांति तो नहीं पर शांत भाव आ जाएगा। और और आप शायद जो उथल पुथल है, जो आपका कोई कोई मानसिक तनाव है, आप उसके अंदर भी शायद उसको एक किसी गंभीरता से, किसी धीर गंभीर भाव भाव के साथ उसको समझ सकते हैं। ऐसा आ, कोई ज़रूरी नहीं। मेरे अंदर आ, क्या मैं आ, शांत हूँ? मेरे ख्याल से मैं आ, बहुत गुस्से में भी आ जाता हूँ।
हम्म।
मुझे ये लगता है कि आक्रोश होना पर आक्रोश की व्यक्ति कैसी होनी चाहिए?
बिल्किस गाते हुए गुस्से में थे? ऐसे पूछ लूँ।
बिल्किस बनाते वक्त मैं बहुत गुस्से में था।
अच्छा।
आ, और कई बार जब मुझे कॉरपोरेट्स बुलाते हैं अपने यहाँ और कहते हैं बिल्किस की फरमाइश होती है तो फिर आ, तो फिर मैं उस वक्त भी गुस्से में आ जाता हूँ। लूटो दे हाथ खोलो तो लूटो दे हाथ खोलो बाज़ार नल्ला सुपारा और विराट।
मुझे और विरार।
तो जब मैं ये बोलता हूँ तो मैं उनको सुना के बोलता हूँ उनकी आंखों में आंखें डाल के बोलता हूँ पर मेरे ख्याल से उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता है। आ, मैं सिर्फ अपने लिए कर रहा हूँ ये। तो देखिए हमें एक ऐसे दौर में से निकलना पड़ रहा है जिसके अंदर जो हमारी जो धारणाएं हैं वो भारत की धारणाओं से बिल्कुल अलग हो गई। मैं क्योंकि आ, मैं एक देसी विद्वान का बेटा हूँ तो मैं ये आ, ये कहने का मेरा एक दावा बनता है कि जो भारत की जो मूलभूत धारणा है उसके अंदर सादगी, प्रकृति प्रेम और इकसारता, बराबरता, समता, ये उसके मूल भाव हैं।
हम्म। हाँ। हम्म। आइडिया ऑफ इंडिया. हम्म।
चाहे वो आपको लगे कि ये नहीं है, हो सकता है आप देखें आप बोले तो फिर कास्ट क्यों थी, पर अगर कास्ट थी तो आपको जो 700 साल का बुद्धिस्ट काल है आप उसको उसको भी देखना चाहिए, उसके अंदर आपको समता दिख जाएगी।
हम्म।
जब सिकंदर आया तो तक्षशिला के अंदर बुद्धिस्ट राजा था और आप बुद्धिस्ट जो मिलेनिया है अगर आप उसको समझने की कोशिश करेंगे भारत के अंदर तो आपको मालूम चलेगा किस तरह से उसकी उसकी पैठ थी। और आपको इस तरह के तमाम ऐसे दूसरे आपको दिख जाएंगे। आप लिंगायत समाज देख लीजिए, आप खजुराहो देख लीजिए, मतलब कि ये बाहर जो है ये जो भौतिक जीवन है ये सब उसकी जो भी बारीकियां आप बाहर देख सकते हो, अंदर कुछ नहीं देखेगा, ठीक है।
हाँ। ठीक, अंदर कुछ और।
तो जब आप इस तरह से हिंदुस्तान को समझना शुरू करते हैं, और जो मैं आज देखता हूँ, मतलब आपके ह्यूमन रिश्ते छिछले हो गए हैं, you know, love doesn't mean much. ये नहीं है कि हमारे ज़माने में हर चीज़ ठीक थी, but love meant something, you know.
हाँ, हाँ।
अब आपका left swipe, right swipe, left swipe ही आप करते करते आप um, मतलब it seems like people are on some experience collection mission. You know, people are not saying let me find out मैं कितना किसी से प्यार कर सकता हूँ ताकि मैं अपने आप को बदल सकूँ, मेरे अंदर की कोई, मेरे अंदर का देवता बाहर निकला है। वो वो न्यूज़पेपर आर्टिकल पढ़ते हैं, स्वीडन के अंदर तीस साल की उम्र तक उनके आम एक नॉर्मल मेल के पचास पार्टनर्स होते हैं और लड़की के तीस होते हैं। तो we say okay I need, so that is the standard, I need to follow that. तो अब उस तरह सो जो हमारा हम अपने आप को ब्रॉडकास्ट दुनिया पे नहीं कर रहे हैं, दुनिया का ब्रॉडकास्ट हम रिसीव कर रहे हैं।
रिसीव कर रहे हैं।
तो वो देख लीजिए हमारा खान पान बदल चुका है। हमारा एक कॉफ़ी यहाँ की ईजाद नहीं है, यहाँ की, it's not a native crop to India.
बिल्कुल नहीं।
चाय भी नहीं है यहाँ की नेटिव, तो ब्रिटिश ने लगा दी। तो अब हाँ, तो हमारा कुछ और था, हम अपने आप को किसी और तरीके से तरोताज़ा करते थे।
चीन वाले पीते थे, हमारे पास तो थी नहीं।
तो मतलब बहुत सारी चीज़ें, मतलब ये नहीं है कि आप
पर एक बात बताइए मुझे, कोई चेंज है जो अच्छा है, जो हो रहा है?
सड़कें बेहतर हो गई हैं।
हाँ।
सड़कें मैं ज़रूर मानूँगा कि जिस तरह के ज़माने में, जिस तरह की दिल्ली में मैं उसमें
चौड़ी हो रही है बेहतर। पर एक बात, उन सड़कों पे चलने के बाद हम क्या कर रहे हैं, क्या करने जा रहे हैं?
हाँ, तो ये अलग एक विषय है।
हम्म।
दिल्ली की जो अच्छी खासियत होती थी, दिल्ली के अंदर एक ह्यूमन टच मिलता था आपको, एक फेस टू फेस कम्युनिटी मिलती थी और यारियाँ होती थी, यारों के यार होते थे दिल्ली में।
हम्म। हम्म।
अब उस तरह की फेस टू फेस कम्युनिटी बड़ी कम हो गई पहली तो, और लोग काम कुछ ज़्यादा ही कर रहे हैं।
<laughs>
जो काम जो काम की टिरनी है, टिरनी का पता नहीं हिंदी शब्द क्या है, पर जो
हम्म। बताओ बताओ क्या होता है टायरनी? त्रासदी, ट्रेजेडी है, फंस गए हम लोग।
नहीं ट्रेजेडी होती है, ट्राजडी। सो
<laughs>
जो काम की, जो काम करने की टिरनी है, you have to work, you have to work, you have to work. मैं अपने बच्चे को कभी बार बोलता हूँ कि नहीं, I want you to be on your feet when you are eighteen. मैं कहता हूँ यार पागल हो गया मैं, तीस साल की उम्र तक मैं पंखा घूमते हुए देख रहा था अपने घर पर।
विडंबना है। हाँ।
मैं कहता हूँ यार okay, I out of all that came Bulla, right? It changed the world, it made somebody happy. You know, I wrote Tere Bin. मैं अपने आप को ये बोलता उसको बोलता हूँ इसको क्यों कर रहा हूँ, you know, I have no idea. मतलब अगर काम की टिरनी होती इस तरह से तो शायद हमारे पास गांधी ना होता।
हम्म।
बयालीस साल की उम्र में तो उनका जो मंजर आम के ऊपर उनका उदय हुआ यार, है?
बिल्कुल, हिंदुस्तान आए तो बयालीस तिरालीस कुछ थे।
तो सो दैट इज मतलब what are we talking about here? आपके लेट ब्लूमर्स हिंदुस्तान के अंदर कितने पैदा हुए हैं, तो what are we, सो जो
आपके लिए भी कहा गया कि थोड़ा देर से मिली वो कामयाबी ऐसे, मतलब
यार आ, मेरे को ना कामयाबी का कोई ख़ास फ़र्क ही नहीं पड़ा। कामयाबी आ, मतलब मैं मैं कामयाबी था। मेरे पास सौ हंड्रेड सीसी की कावासाकी बजाज थी, उसके अंदर पच्चीस रुपए का पेट्रोल डलवा लेता था मैं, किक मार के चाणक्य पहुंच जाता था।
हाँ हाँ हाँ।
जेम्स बॉन्ड की मूवी देखी, वापसी पे पेंट्री के अंदर दस रुपए का बर्गर खाया, मैं तो इसी में खुश था। और इससे ज़्यादा चाहिए क्या होता है? एक दोस्त था साथ में, दो दोस्त हो जाते थे और आ, हम किसी के घर जाते थे, हम म्यूज़िक सुनते। So basically to lead a successful life, a good life didn't cost this much. And when something starts costing this much, you basically killed whatever human enjoyment there was. मतलब आपने आपको, मतलब आपने आदमी कालीन अफोर्ड करने के अंदर ही एक साल लगा रहता है यार, वो कालीन आइकिया का वो कालीन लूँगा, वो घूमने वाली चेयर लूँगा यार मैं, हरमन मिलर, ओह हरमन मिलर पैंसठ हज़ार की हरमन मिलर। लड़कियां देखता हूँ वो हरमेस का बैग, दो लाख का हरमेस का बैग, ट्रिप कर रहे हैं। तो what is that going to do?
अच्छा, फिर ज़िंदगी में मतलब ड्राइव क्या होनी चाहिए कि इसलिए मेहनत करूं, मतलब काम कम करूं पर कुछ तो करूं।
यार आपकी ड्राइव, नहीं पर्सनल ड्राइव, अगर अगर आप मतलब ये सवाल ये बनता है कि ड्राइव किसकी, आ, आपकी या आपकी कलेक्टिवली की?
हम्म हम्म
तो इसका फिर इसका एक दूसरा जो इम्प्लीकेशन निकलती है, who are you, are you this guy, are you this person, are you, आप एक व्यक्ति हैं या आप एक समाज के पार्ट हैं?
अच्छा। हम्म।
आप आप ये अंगूठा हैं या, या आप ये हाथ हैं?
हम्म।
आप अपने आप को क्या मानते हैं?
हम्म।
तो फिर आपको मालूम चलेगा कि आपको तैयार ही है अब खुद को एक अंगूठा मानने के लिए किया गया।
हाँ हाँ।
आप अपने आप को एक जुड़ा हुआ हिस्सा ही नहीं देख रहे हैं। मैं जब बड़ा हो रहा था तो हम अपने आप को आ, किसी एक परिवार का एक पार्ट मानते थे।
हम्म।
एक न्यूक्लियर फैमिली नहीं थी, एक जॉइंट फैमिली होती थी। मामे, हम, मेरा मामा मेरे साथ, हमारे साथ बीस साल रहा है। आ, मेरी मासी की लड़कियां हमारे पास आके हमारे घर पे दस साल रहीं। आप अपने आप को, आप अपनी उन्नति को एक कलेक्टिव रूप के अंदर देखते थे। आप ये नहीं मानते थे कि so the moment all of that changed, I वो एक मूवमेंट भी है जब ये सब बदला, वो बदला मंडल एजिटेशन के बाद दिल्ली के अंदर, जब एनआईटी का फेज़ आया, जब जब पहली दफ़े मनमोहन सिंह जी आए और उन्होंने हिंदुस्तान के अंदर ग्लासनोस्त और पेरेस्ट्रोइका जो रिफॉर्म्स ये शुरू किए।
हम्म। रिफॉर्म्स शुरू किए।
तो उसके बाद से देखिए, उससे पहले का हिंदुस्तान भी कोई बहुत ऐसा कोई जन्नत नहीं था। उसके अंदर जो इशू थे वो ये थे कि सोशल बाउंड्रीज बहुत ज़्यादा थी, जेंडर बाउंड्रीज बहुत ज़्यादा थी। उसको लो करने के लिए हमने उसका एक जो ज़रिया ढूंढा वो हमने इंडस्ट्रियलाइजेशन ढूंढा।
हम्म।
इंडस्ट्रियलाइजेशन जो थी, मालूम चला कि इससे पहले जो हम भाँग पी रहे थे, अब इंडस्ट्रियलाइजेशन तो कोकेन है, ठीक है।
ओके।
उसके उस अमल के नतीजे हमें कुछ देर बाद मालूम चले, जब हमने देखा चिड़िया ही गायब हो गई यार, दिल्ली के अंदर चिड़िया नहीं है, आप देख लीजिए,
कबूतर है बस यहाँ,
कबूतर है और काम है, scavenger birds. Delhi doesn't have a normal bird. कबूतर थी, तोता था, पता नहीं कितने तरह के हम देखते थे, हमारे घरों पे आते थे यार, वो गायब हो गए और किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो पहले ये जाएंगे, बर्ड्स जाएंगी, ये तो एक्सटिंक्शन का एक अमल है। पहले ये अपना विंग्ड एनिमल्स जाते हैं, फिर दूसरे जाते हैं, फिर जब मैमल्स ड्रॉप करना शुरू होते हैं तो बेसिकली वो कहते हैं, <laughs> मैं कहीं पढ़ रहा था कि हाथी जब चला जाएगा तो फिर बीस साल है हमारे पास,
बस फिर हमारा ही नंबर है, फिर रोबोट विचरेंगे यहाँ।
ठीक है। तो आप हाथी देख लीजिए कितने रह गए हाथियों के, आप वो देखते रहिए। और दूसरा जो आपके पास बड़ा मैमल है, कार्निवोर है, आपका टाइगर की गिनती कर लीजिए कितना है। टाइगर जब जाता है ना, देखिए टाइगर जो है वो इस बात की निशानी है कि इस जंगल के अंदर हर चीज़ सही है, इसके अंदर पूरा जो प्राकृतिक संतुलन है वो ए वन है।
हाँ, पूरे वनस्पति का संतुलन, हाँ। हम्म।
जब वो चला जाता है तो सब खत्म हो जाता है।
सब
तो अब आप देख लीजिए कि टाइगर्स की गिनती कितनी रह गई है। मैं तो असम के अंदर होके आ गया, काजीरंगा हो गया, हर साल एक और सड़क बना देते हैं, हर साल। और, और फिर कहते हैं यार ये गेंडे यहाँ से क्यों जाते हैं, इनके लिए ये हाथी क्यों जाते हैं यार, ये बात है, सड़क चल रही है इसके बीच में, ऐसा कहीं होता है? तो ये शिकायतें, मैं हैरान हो जाता हूँ, मैं यार दिल्ली के अंदर यार यहाँ बंदर क्यों आते हैं? तो बंदर कोई आ, उसको कोई लेके आता है यहाँ, उसको एयर ड्रॉप किया जाता है, वो यहाँ रहता तो तूने उसके घर के अंदर अपना घर बना लिया।
अपना घर बना लिया।
So basically the point is कि एक एंटाइटलमेंट, एक डिफ़ॉल्ट एंटाइटलमेंट आ गई है हम सब में।
हम्म।
और जो आप दिल्ली वाले हैं, आ, अब जो नई दिल्ली वाले हैं, उन्होंने हम जैसे पुराने दिल्ली वालों से ये चीज़ उधारी ली है। हम भी एंटाइटल्ड थे, हम तो सुपर एंटाइटल्ड थे, हम तो आ, आ, बस आई है, हम नवाब थे यार।
तो जी हमने तो बसाई है। हम्म।
मतलब मैं आ, मैं और मेरे दोस्त हम नवाब थे। हमारे पास आ, हमें मालूम नहीं था, मतलब जेब के अंदर चाहे हमारे पास दस रुपए हों, हम तब भी नवाब थे, क्योंकि घर आए थे तो घर तो मिलता था ना खाना, घर पे एसी होता था। लोग मुझसे कहते हैं यार आपने बड़ी स्ट्रगल करी, क्योंकि किसी किता किसी अपना सहाफ़ी ने लिख दिया, अरे भैया एसी था मेरे घर पे, मेरे घर के अंदर मेरे पास डेस्कटॉप कंप्यूटर था, मेरे पास स्टूडियो लगा हुआ था, ड्रम्स होते थे, कोई मेरा दोस्त रात को एक वोदका की बॉटल भी ले आता था, मैं नीचे से
बस।
दस अंडों की भुजिया बना के अपने दोस्तों को खिला देता था। कि दिस इज़ नॉट स्ट्रगल यार, दिस इज़, अब ये सब मैं कैसे बोलूँ कि सो हमने स्ट्रगल को भी छोटा कर दिया, you know. सो अरे स्ट्रगल वो कर रहा है जो इस वक्त ये सामने चौक के ऊपर अंडे बेच रहा है या नींबू पानी बेच रहा है, वो कर रहा होगा शायद स्ट्रगल। मतलब मेरी मेरी क्या स्ट्रगल है? मेरे पास आ, मेरे टैंक के अंदर पेट्रोल नहीं है तो मेरे दोस्त के टैंक के अंदर पेट्रोल होगा। तो
वो सारे दोस्त हैं भी, सब बातचीत होती है।
आ, मेरे तकरीबन सारे दोस्त हैं अभी, बातचीत होती रहती है। आ, तो सबका एक लाइफ साइकिल है। <clears throat> मेरे बहुत सारे दोस्त तो बाहर चले गए,
हाँ।
जो कि हिंदुस्तान की एक बहुत बड़ी समस्या कह लीजिए। अब इसको समस्या भी नहीं कहते, लोग कहते बहुत अच्छा वहाँ जा रहा है, डॉलर कमा के यहाँ भेज रहा है, आ, बहुत बढ़िया। सो तो
सब तो इकोनॉमी वाइज सोच रहे हैं। आपका दिल नहीं वो बाहर जाओ?
आ, मेरा
जा ही सकते थे आप।
देखिए, मैं तो मेरे वीज़ा लगे हुए हैं कोई तीन चार। आ, मैं शायद आपको मैंने नहीं बताया हुआ, मेरी वाइफ बाहर से हैं, तो जी, तो मेरे पास वहाँ घर है, तो वहाँ जाके मैं बैठ ही सकता हूँ।
हम्म। इटली? जी।
तो मेरे पास, क्योंकि मेरे पास ऑप्शन थी, तो तो मुझे नहीं, वो मेरे पास क्योंकि ऑप्शन है, तुम जब जो चीज़ आपके पास होती है फिर आपका दिल ही नहीं करता है उसको करने का, है यार भाई।
हम्म। एक खिड़की है तो दरवाज़ा नहीं खोला ऐसा? हाँ कि है ठीक है।
और जब मैं वहाँ जाता हूँ, देखिए मैं सिर्फ अच्छी सड़कें, अच्छा घर और ये वो देख के मेरे को जो चीज़ तकलीफ़ देती है वो ये देती है, जब मैं वहाँ जाता हूँ तो मैं उन लोगों के नुक्स निकालता हूँ। मैं शायद कॉन्ट्रेरियन हूँ, अभी तक आपने इतनी बातचीत के दौरान शायद ये चीज़ समझ ली होगी कि जो चीज़ कि I am default contrarian, तो तो मेरे को उनकी खामियां नज़र आती हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे दिल्ली, इटली की और यूरोप की खामी सबसे बड़ी आपको बता दूं, वहाँ जो इंडिविजुअल है वो सेंटर है और बच्चे जो हैं वो पैदा ही नहीं करते हैं। तो उनका जो फर्टिलिटी रेट है वो रिप्लेसमेंट लेवल से नीचे हो गया। तो बच्चे वो पैदा नहीं कर रहे हैं और अपनी जो मूलभूत सेवाएं इनको चलाने के लिए उनको इमिग्रेंट्स की ज़रूरत है।
लोग चाहिए।
और जब वो इमिग्रेंट आए तो कहते तुम आए क्यों हो यहाँ?
फिर हाँ वो शरणार्थी वाला
तो आ, एक लव हेट रिश्ता बना लिया उनके साथ, उनको चाहिए भी और उनको नहीं भी चाहिए।
नहीं चाहिए भी।
तो ये पूरे वेस्ट की एक समस्या है। अमेरिका के अंदर अगर आप इमिग्रेंट्स निकाल देंगे, अमेरिका दो दिन नहीं चलेगा।
हम्म हम्म वही।
कनाडा उनके कनाडा के अंदर अब वो नए एरियाज, कनाडा का ज़मीन बहुत ज़्यादा, तो वो खोल रहे हैं और नए एरियाज।
हाँ हाँ।
मैं सास्केचुअन करके उनका एक सूबा है, उसकी मैंने एक एड देखी जब मैं वहाँ था, सास्केचुअन रेजाइना उनका उनकी कैपिटल है, उसके अंदर उसकी फ्रंट पेज उनके अखबार के अंदर थी, उसके अंदर ए, एक सरदार जी लंबी दाढ़ी और एक उनकी वाइफ और एक उनका सरदार छोटा सा बच्चा जूड़ी वाला, सास्केचुअन वेलकम्स यू.
हाँ। बहुत ठंडा। हम्म।
मैंने कहा हैं
हाँ।
सास्केचुअन की ये, ये इश्तिहार है, है?
पहचान हाँ ये पहचान भी।
तो मैंने देखा, मैंने कहा यार अब उनको चाहिए क्योंकि उनकी कंट्री नहीं चल सकती, it's an oil economy, oil pump करने के लिए बंदा चाहिए, कुछ ना कुछ काम करने के लिए चाहिए। कैनेडियंस बच्चे नहीं पैदा कर रहे हैं। आपको 2.3 फर्टिलिटी रेट चाहिए एक औरत का, मतलब every second woman should have three kids if a culture has to replace. हम हिंदुस्तान के अंदर खैर इसका हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता क्योंकि हमारा फर्टिलिटी रेट पता नहीं है। आ,
उसमें तो हम आत्मनिर्भर हैं।
तो हाँ बिल्कुल, तो जो दूसरा है इसके अंदर है ही नहीं, तो वहाँ मुझे फिर इस तरह की खामियां नज़र आती हैं। तो मैं जो है अब, अब कह सकते हैं कि मेरी शायद ना थोड़ी सी सिनिकल नज़र है, मैं शायद खामियां ज़्यादा ढूंढ रहा हूँ, पर मेरे ख्याल से जहाँ सारी दुनिया जो है वो गायब सिफतें ढूंढने में लगी हुई है, तो शायद मैं एक बंदा जो है इसको अगर बैलेंस कर रहा हूँ तो शायद ठीक है। तो
नहीं तो शुरू से ऐसी थे आप? यही नज़र नज़रिया था, बदला है आप दौर के साथ।
यार देखो, तीस बत्तीस साल तक तो मेरे को आ, मतलब मैं बताऊँ, मैं तो आवारागर्दी कर रहा था। मैं रात को दो बजे निकल जाता था अपनी मोटरसाइकिल के ऊपर।
हम्म।
मेरा एक दोस्त रहता था, पढ़ाई कर रहा था जेएनयू में, मैं जेएनयू जाता था, मैं रहता था मॉडल टाउन, कोई बीस पच्चीस किलोमीटर दूर था जेएनयू। सर्दियों के अंदर रात को वहाँ जाता था, सारी रात वहाँ रहते थे, सुबह सात बजे वापस आ जाता था। ठीक है, मैं तो करता था ऐश, ठीक है, मेरे को ये सब सोचने का समय ही नहीं था। और पर जैसे मेरी ज़िंदगी के अंदर मेरी मेरी वाइफ आई, उनके ज़रिए फिर बच्चे आए, तो जब बच्चे आए और मैं बॉम्बे में था और एक रोज़ मेरी वाइफ को गायनिकोलॉजिस्ट के पास जाना था ना, पीडी पीडियाट्रिशियन के पास जाना था, मेरी बेटी को साथ लेके जाना था। तो हमारी कार जो थी उस दिन मालूम चला वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे के ऊपर जाम लग गया। मैंने कहा ये जाम लग गया, कार नहीं जा पाएगी, ऐसा करो आ, तुम ऑटो से चली जाओ।
हम्म।
तो ऑटो से गई, तो हम बांद्रा में थे और उसको जाना था बांद्रा कुर्ला, तो मतलब आमतौर से आपको पाँच मिनट लगेंगे, तो उसको उस दिन ढाई घंटे लगे।
हम्म हम्म, बाप
छोटे बच्चे के साथ ऑटो के अंदर।
हम्म।
तो वो फ्यूम्स जो थे, जब जब वापस आई तो मेरे रोने छूट रहे थे। मैंने कहा यार मैं ये शहर नहीं, इस शहर में नहीं रहूँगा। उस वक्त मुझे दिल्ली बहुत फ्रेंच रिविएरा लगता था कि यार वहाँ तो ऐश ही बहुत है, वहाँ तो हवाई बहुत है और वहाँ तो पेड़ ही बहुत हैं और खुली सड़कें, आहा हा।
याद आई?
और ये 2005 की।
किस साल की बात है? तब तो थी भी हवा।
बहुत बढ़िया था दिल्ली यार।
हम्म।
दिल्ली शानदार शहर था यार, है पाँच हज़ार दो हज़ार पाँच छः तक बहुत कमाल का शहर था, हैं।
था। कोई ये, ये पॉडकास्ट सुनेगा तो सोचेगा आज दिल्ली।
हाँ तो जो था सो था यार, मैं बता रहा हूँ।
हम्म।
तो और उसके बाद मैंने डिसाइड किया कि मैं बॉम्बे नहीं रहूँगा। तो उसके बाद मैं तो मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि जब आप आ, एक उस पागल जवानी के दौर से निकल रहे होते हो तो आपकी अब चीज़ें और ही किसी की देख रहे होते हैं, है ना। पर जब आप अपने बच्चों की निगाह से दुनिया देखते हैं ना, तब आपको तब आपको दुनिया की जो खामियां हैं वो नज़र आती हैं, तो आनी चाहिए।
सही बात। फिर हाँ कुछ और तरह से दिखती है।
ये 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 उम्र का तकाजा है। तो आप अगर नहीं देखते हैं और उस वक्त भी आप उसके अंदर हर चीज़, आपकी बेटी है बाहर जाएगी और आपको मालूम चला कि यहाँ सड़कों के ऊपर तमाम तरह की असॉल्ट हो चुके हैं, मतलब एक अब दिल्ली बदल चुकी है, नोएडा भी बदल चुका है, पर आज से करीब सात आठ साल पहले तक बहुत अनसेफ थी औरतों के लिए।
हम्म। ज़्यादा ख़राब था हाँ अब तो फिर भी संभला है एक हद तक।
अब अब मैं देख रहा हूँ कि बहुत एक खुशगवार इसके अंदर बदलाव आया, पता नहीं आप लोग बता सकते हैं। आ, मैंने तो ये देखा कि अब आप मेट्रो के अंदर चलते हैं, लड़कियां लड़के अगर कोई कपल्स हैं एक दूसरे का हाथ भी पकड़े हुए हैं, कोई ऐसा कोई देखता नहीं।
हाँ।
जब मैं दिल्ली से बॉम्बे गया तो हैरान हुआ कि मैं लोगों को देखता था आपस में हाथ पकड़े हुए, तो मैं कहता था, मैं देखता था घूम के तो और कोई नहीं देख रहा है। वहाँ मॉडल जो थी रात को दो बजे बाहर आती, मिनी स्कर्ट के अंदर आती थी, ऑटो लेती थी।
मैं ही देख रहा हूँ। हाँ।
मैं हैरान, मैं कहा कैसे जाएगी यहाँ से वहाँ। अब दिल्ली भी तकरीबन उस हिसाब से काफ़ी आज़ाद ख्याल हो चुका है और
चलो एक अच्छी चीज़ हमने खोजी है पर मिलके।
बहुत ये बहुत बड़ा फ़र्क है और पिछले सात साल में आया है और इसके लिए सारा श्रेय ये दिल्ली की नोएडा की लड़कियों को जाता है।
हाँ। हाँ। हम्म।
और इसलिए जाता है क्योंकि दिल्ली और नोएडा की लड़कियां नहीं हैं, ये वो लड़कियां हैं जो गढ़शंकर से आई हैं, जो बिजनौर से आई हैं, जो कहती हैं वहाँ इतनी हम पे बुरी गुजरती थी कि अब हम यहाँ यहाँ हम सहेंगी नहीं ऐसी की तैसी, हम यहाँ आ गई हैं।
हाँ। यहाँ तो निकलेंगे हाँ।
तो उन लड़कियों ने because they simply go out and they don't and you know they wearing shorts, they wearing tees, कहती हैं ऐसी की तैसी। सो वो देख देख के हमारे जो जाट गुजर हैं वो भी थोड़ी देर बाद कहते हैं अच्छा ठीक है यार, हो गया, नॉर्मलाइज डिसेंसिटाइज हो गया।
नॉर्मलाइज हो गया।
नहीं नहीं सच्ची बात है, मैं ऐसा मुझे लगता है।
हाँ।
तो आ, ये मैंने एक बदलाव देखा। आप जैसे ग्रेटर नोएडा के जगत फार्म्स जाएंगे, आपको तमाम तरह के लोग दिखेंगे।
सही। हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
हो सकता है कुछ छेड़खानी की घटना भी हो जाती हो इक्का दुक्का, but by and large the place has become much better for women.
सही।
अच्छा, थोड़ा सा ट्रैक चेंज करूँ।
हाँ
अब कुछ साल पहले एक राजनीतिक दल का जन्म हुआ था, कुछ कलाकार उससे जुड़े थे और मैंने देखा कि ज़्यादातर वो लोग जुड़े थे जो कुछ वाकई कहना चाहते थे, जैसा आपने कहा बकौल आपके।
जी जी। जी जी।
उन्हें लगता था चेंज आना चाहिए, उन्हें लगता था कि उनके साथ होने से शायद कुछ होगा। आप भी उनमें एक थे।
जी जी मैं था।
फिर क्या हुआ?
फिर जो हुआ आपके सामने है, फिर फिर वो मीटिंग हुई मिस के जिसमें शांति भूषण, प्रशांत भूषण और योगेंद्र यादव को दूध से मक्खी की तरह बाहर निकाला गया।
क्या? हम्म। हम्म।
और फिर वो जो एक क्रांति का दावा था वो हमने देखा कैसे उसने दम तोड़ा।
हम्म।
और उसके बाद अब पंजाब के अंदर भी उनकी सरकार चल रही है, बिल्कुल वैसी चल रही है ढर्रे पे जैसी पहली तमाम सरकारें चला करती थी।
हम्म।
तो एक तुष्टिकरण की राजनीति आपके सामने आई, एक पर्सनैलिटी कल्ट
हम्म।
वो आपके सामने आया। तो जिस तरह की बातें हो रही थी वो तो सब ख़त्म हो गया। तो देखिए उस वक्त बात हो रही थी डायरेक्ट डेमोक्रेसी की।
हम्म, हम्म।
आप जानते होंगे हमारे जो मौजूदा मुख्यमंत्री हैं दिल्ली के, उन्होंने कहा था कि हम आ, उनकी राजनीतिक जीवन की शुरुआत ही इससे हुई थी कि वो अपनी बिल्डिंग का टैक्स जो बिल्डिंग वाले देते थे, हाउस टैक्स, वो बिल्डिंग की बेहतरी के लिए इस्तेमाल करना चाहते थे।
मैंने उनकी किताब पढ़ी है स्वराज्य, वो बेसिक आइडिया था।
ठीक है, तो तो वो बेसिक आइडिया था स्वराज्य। तब आप बताइए स्वराज्य के कितना करीब पहुंचे। तो अब आपके सामने है कि उसका क्या हशर हुआ।
हम्म, हम्म।
और ले दे के सरकार जो है उनको जब वो गए हैं तो उनको मालूम चल गया है कि गए से मेरा मेरी मुराद कि जब कोई भी ऐसा बड़ा नेता किसी राजनीतिक जीवन में आता है तो उसके बाद उसको इतना दिखना शुरू हो जाता है कि आ, पैसा चाहिए, वी नीड रिसोर्सेज. क्यों? टू फाइट इलेक्शंस। और बहुत आसान है कि क्योंकि हम अच्छे हैं और हम अच्छी चीज़ें कर रहे हैं और हम क्रांति ला रहे हैं, सो क्रांति लगातार होती रहे, इसके लिए हमें इलेक्शन जीतना चाहिए और इलेक्शन जीतना है तो उसके लिए हमें पैसे चाहिए।
हम्म।
तो वो वो फिर हर चीज़ बदल जाती है। तो
पंजाब में सरकार आई, आपके इस कहने से याद आया कि पंजाबी गानों में भी बहुत परिवर्तन आया और ख़ासकर मुझे लगता है कि आपको इसकी चिंता होती होगी।
देखिए पंजाब के अंदर ना परिवर्तन कुछ ज़्यादा ही आया है।
हम्म।
आम, पर मैं थोड़ा सा अब इसके ऊपर ज़्यादा कोई ज्ञान देने से संकोच करता हूँ। क्यों?
हम्म।
क्योंकि पिछली बार मैंने दिया था <laughs> तो डेढ़ महीना मुझे अंडरग्राउंड रहना पड़ा था, डेथ थ्रेट्स आ गई थी। और तो पंजाब एक कृषि प्रधान सूबा है और उसकी उसका जो उसकी कृषि है वो क्रैश कर गई।
बिल्कुल। हम्म।
पंजाब का पानी चला गया है और पंजाब के अंदर हम उन इलाकों के अंदर चावल उगा रहे हैं जो चावल के लिए नहीं बने।
हम्म। है नहीं।
बेसिकली सिर्फ आपके दो ज़िले हैं जिनके अंदर चावल लग सकता है, अमृतसर है शायद और गुरदासपुर है, जो तरन तारण या गुरदासपुर, जो जिनको दरियाई पानी मिलता है तो आप वहाँ कर सकते हैं।
हम्म।
पंजाब के अंदर नहरी पानी का विस्तार नहीं हुआ, अब इसके ऊपर बात चल रही है, पर अब विस्तार करेंगे तो पानी के पानी तो वैसे ही ख़त्म हो गया हमारा, ठीक है। देखिए, हम प्रकृति को किस तरह से देखते हैं, और ये अकेला पंजाब का सवाल नहीं है, ये पूरे हिंदुस्तान का सवाल है। आप, मैं हिमाचल के अंदर बहुत समय बिताता हूँ, पूरा हिमाचल एक जनरेटर है,
हम्म।
एक बिजली का जनरेटर है, जनरेट कर रहा है इधर उधर बेच। पंजाब के अंदर आप हाइडल प्रोजेक्ट्स और ये प्रोजेक्ट यही देख लीजिए, गिन लीजिए कितने को, छब्बीस सत्ताईस हैं उसके अंदर। एक अब एक दरिया जो है उसको हिंदुस्तान एक आ, एक रूह मानता है। फरीद फरीद कहते हैं कंधी वैण नटाए ताऊ भी दे, लेखा देवना, ए ए नदी तू अपना किनारा मत ढाना, कंधी वैण न टाए ताऊ भी लेखा देवना, तुझे भी लेखा देना पड़ेगा अपने कर्मों का।
हम्म।
ये बाबा फरीद कहते हैं। और इस ये वाणी हमारे आ, आ, हमारी मुकद्दस पुस्तक के अंदर दर्ज है, हम इसके ऊपर रोज़ माथा टेकते हैं। आप देख लीजिए, हम गंगा मैया कहते हैं, यमुना माँ कहते हैं, सरस्वती माँ कहते हैं, भागीरथी कहते हैं। तो हम इनका, हम हमारे मन में इनका संकल्प, इनकी कल्पना अपने से अलग नहीं है। हम इनको भी आ, किसी हस्ती की तरह देखते हैं,
हाँ, अपने परिवार का हिस्सा है, माँ है तो।
ठीक है। तो अब अब उस माँ के आ, उसके ऊपर आपने आ, कितने हाइडल डैम्स लगा दिए हैं। और पंजाब जो है, जो मैं फिर उसी बात पे आ गया कि पंजाब का जो प्राकृतिक मंडल है वो इतना बदल गया है कि उससे हमारा जो हमारा अंदरूनी बौद्ध मंडल है ये भी बदल गया है। तो वो ख़त्म हो गया। जिस जो जो पंजाब हम समझते थे आ, वो पंजाब नहीं है अब। और उससे क्या हुआ है, आ, मैं आपको एक बिल्कुल शॉर्ट वर्जन दे रहा हूँ कि उसके अंदर जो चौधरी जमातें थी, जैसे मैं आ, उस जमात से आता हूँ,
हम्म।
उस उस चौधराहट को वो जाते हुए देख रहे हैं और उससे वो उनकी उनके उनकी ज़मीन खिसक गई है। अब क्योंकि उनकी ज़मीन खिसकती हुई देख रहे हैं, पंजाब के अंदर हर जवान लड़का बाहर जाना चाहता है। आईएल्ट्स आपकी बीस हज़ार करोड़ की इंडस्ट्री है।
मोनसांटो अब आपको पैकेज के अंदर बीज, खाद, रेस स्प्रे बेचता है। मतलब आपको अगर खेती करनी है तो ऐसा नहीं कि पुराने ज़माने में जैसे आपने दानों का छट्टा दे दिया और उसी से फसल उग जाएगी।
हम्म।
मेरे पिताजी के ज़माने में इस तरह की कृषि हुआ करती थी। आज आपको मोनसांटो से पैकेज लेना पड़ेगा और वो लगातार पहले ब्रेक इवन था आज से तीन चार साल पहले, अब वो ब्रेक इवन पॉइंट के विपरीत जा चुका। तो आज आपकी लागत और आपकी कमाई, इन दोनों के अंदर कोई रिश्ता ही नहीं है।
हम्म।
तो आज जो कृषि हो रही है वो आपके बच्चे बाहर गए वहाँ से आपको पैसा भेजते हैं, उसी के वही आप लागत लगा रहे हैं, you know, क्योंकि आपको एक नॉस्टैल्जिया है कि मेरे को ये होना चाहिए।
हम्म।
फिर दूसरे आपने उन इलाकों के अंदर चावल उगा लिए हैं जहाँ नहीं उग सकते हैं। फिर आपको एमएसपी चाहिए, आप एमएसपी आपको सिर्फ दो फसलों पे मिलती है। तो इन तमाम कारणों के कारण एक एक किस्म का उन्माद है पंजाब में, और उस उन्माद के कारण एक संगीत पैदा हुआ जिसके अंदर जैसे आपके घर के अंदर अगर आग लगी होगी तो आप पंडित जसराज का गायन नहीं सुनेंगे, तब आपको कुछ और ही चाहिए, आपको डेथ मेटल, हेवी मेटल कुछ ऐसे ही चाहिए होता होगा।
नहीं सुन सकते। हम्म।
तो अब अब आपके आसपास इतनी उथल पुथल हो रही है, इस सब को अभिव्यक्ति देने के लिए मुझे लगता है एक खास किस्म का म्यूज़िक उग रहा है। उसके अंदर जो सबसे बड़ी जो दिक्कत है, मुझे ये लगता है कि वो म्यूज़िक जो है वो अमेरिका के सबऑल्टर्न, अमेरिका के पिछड़े वर्ग, दबे कुचले लोगों का म्यूज़िक है। और क्योंकि अमेरिका के दबे कुचले लोग अपनी सामाजिक बराबरी के लिए संघर्ष कर रहे थे, उसके अंदर कुछ आक्रामक बातें कहने का रुझान है।
हम्म।
और अब आ, उसकी विडंबना ये है कि वो म्यूज़िक, उसकी धारणाएं, उसकी कदर कीमत अब पंजाब के अंदर जो यहाँ की चौधरी जमाते हैं वो इस्तेमाल कर रहे हैं। अब चौधरी जमाते हैं, हम जाट सिखों को क्या ज़रूरत है, हम किसके साथ लड़ाई लड़ रहे हैं, पर क्योंकि वो म्यूज़िक आपने वहाँ से लिया है तो उसके अंदर जो कहा जाता है वो आप यहाँ कहने की कोशिश कर रहे हैं, उससे चीज़ें हिल जाती हैं। पहले आपका म्यूज़िक, आप म्यूज़िक प्रोडक्शन करते थे, जैसे चरणजीत आहूजा जो हैं पंजाब के सबसे बड़े दिग्गज प्रोड्यूसर हुआ करते थे, वो उनके सामने आप अपना संगीत, अपने लिरिक्स लेके जाते हुए थर थर कांपते थे कि ये, क्योंकि वो कविता की भी समझ रखते थे। तो अब आ, आपको कुछ स्टेजेस के अंदर गुजरना पड़ता था, तब जाके आपका म्यूज़िक बाहर आता था। अब आपने तीन चार किले ज़मीन बेची है, आप ज़मीन बेच के आपने खुद ही पब्लिश किया है, उसके अंदर आपने जितना मसाला लगाना था लगा सकते हो।
हाँ। सब लगाया,
तो अब आप देख लो, आप
कोई फिल्टर नहीं बचा।
तो आप उसके ऊपर फिल्टर ही नहीं है, कोई गेट कीपर नहीं है, कोई देखिए, आपको अपने घर के अंदर भी पिताजी चाहिए। आपने सुना होगा कहावत चाहिए होती है कि बुज़ुर्ग चाहिए, घर पे बुज़ुर्ग चाहिए।
चाहिए बुज़ुर्ग, हाँ।
सिर्फ बुज़ुर्गों की छाया ही बहुत होती है, आपको एक अंकुश होता है, एक
हाँ, हमने तो सुना सुना कि बारात भी जाए तो एक बुज़ुर्ग साथ होना चाहिए।
हाँ होना चाहिए। तो आ, एक ना नज़र आने वाला अंकुश होना चाहिए आपके ऊपर। मेरी आ, मम्मी जब तक थी मैं आ, बहुत ज़्यादा अवा तवा नहीं हरकतें कर सकता था, चाहे मेरे पास जितना मर्जी सक्सेस आया हो। आ, मैं अगर रात को तैयार होके भी बाहर निकलता था तो मम्मी मेरे को बाहर मिलती थी कि तो कहाँ जा रहा था। ये तब की बात है जब पूरी दुनिया मेरे लिए आ, खुली हुई थी।
हम्म।
तो उस वक्त भी मेरे ऊपर एक मर्यादा का अंकुश था। तो मैं आ, कोई गलत हरकत मैंने करी होंगी पर छुप के करी होंगी, और जित अगर इतनी कर सकता तो शायद इतनी करी होंगी, अपनी मम्मी से डरते हुए। मैं कभी अपनी मम्मी के सामने आ, मैं एक ड्रिंक का ग्लास भी नहीं मैंने लिया होगा, स्टील के ग्लास के अंदर। उनका जो लास्ट न्यू ईयर था तो उसके अंदर हमारा सारा जॉइंट परिवार इकट्ठा हो गया, सब लोग आए। उसके अंदर भी मैं, क्योंकि मम्मी थी, मैं एक घूंट वाइन का भी नहीं ले पाया। तो ये ये आपको चाहिए होता। और पंजाब के अंदर, पंजाब की म्यूज़िक के अंदर अब आपके ऊपर किसी किस्म का मॉरल अंकुश रखने वाला कोई प्रोड्यूसर नहीं बैठा हुआ।
कोई है नहीं। अच्छा, हमारे पास प्रॉब्लम्स भी हैं, चैलेंजेस भी हैं, म्यूज़िक भी है, सब है, लोग भी हैं, लेकिन जिस सोशियो पॉलिटिकल अवेयरनेस के साथ जिसकी आप बात कर रहे थे, यूएस में गाया गया, या फिर मैं पाकिस्तान में भी बहुत देखता हूँ, हिंदुस्तान में वो कम क्यों है?
जी।
आप जैसे इक्का दुक्का लोग ही क्यों दिखते हैं उस राह में?
क्योंकि आ, मैं खुद को किसी आ, अपनी विद्या की प्रक्रिया की उपज नहीं समझता हूँ। मैं खुद को ज्ञानी जागीर सिंह, महिंदर कौर, इनके परिवार का सदस्य होने के नाते मेरे अंदर जो भी चेतना आई है, मैं समझता हूँ उसका सबसे ज़्यादा उसकी भूमिका है।
हम्म।
मेरे स्कूल ने मुझे बहुत कम सिखाया, मेरे स्कूल ने मुझे दोस्त दिए हैं। मेरे
बार बार दोस्त बोल रहे हैं, टोक के कहूँगा वो गाना गा दो, आप अब बात कर लो।
मैं मैं ज़रूर से आपको सुनाऊंगा।
<laughs>
तो कहने का मतलब ये है कि आपको I am despite the system, not because of the system.
hmm. हम्म।
और हिंदुस्तान के अंदर आम तौर पे जितनी भी सफलता आप देखते हैं, चाहे किसी क्षेत्र में देखते हो, वो it is despite the system.
हाँ, बावजूद है, उसकी वजह से नहीं है।
Dhirubhai Ambani जो हैं, धीरूभाई अंबानी, उनके लिए कोई माइक्रो लोन किसी बैंक ने नहीं दिया, ठीक है।
हम्म, हम्म।
आप जितनी आ, मैं तो आज देख रहा था, मैं आज देख रहा था मोहम्मद सिराज का इंटरव्यू, तो कह रहा था मैं तो, मेरे पास तो जूते क्या, मेरे चप्पल नहीं थी, तो मैंने अपने बेटे को भेजा, मैंने कहा तू स्पाइक मांग रहा था, मेरे को स्पाइक्स चाहिए, मेरे होल्ड नहीं होता है मेरे से ग्राउंड।
स्ट्रीट स्मार्ट थे आप खुद। हाँ। हाँ। हम्म, वो इंटरव्यू। <laughs>
मैंने कहा उसका चप्पल नहीं थी, वो वहाँ से बना।
हम्म।
सो कहने का मतलब कि हमारे पास जो, और इसके अंदर मैं सबसे बड़ा जो रोल समझता हूँ वो कॉलोनाइजेशन का समझता हूँ। उसने काफ़ी कुछ जितना अच्छा किया उससे ज़्यादा ख़राब किया। एक सबसे बड़ी चीज़ जो है कि हमारी एजुकेशनल जो है वो अब उसके अंदर हिंदुस्तानी रोल बहुत कम दिखता है, उसके अंदर हिंदुस्तान बहुत कम दिखता है। अगर आप स्कूल में, जैसे आपके जो बेस्ट स्कूल्स हैं,
हम्म,
चाहे आपका वो वर्ल्ड स्कूल्स हों और जितने भी स्कूल, आप अपने नोएडा में रहते हैं, यहाँ तो लाइन लगी हुई है, सत्तर हज़ार की फ़ीस है महीने की, सत्तर हज़ार की फ़ीस वाले स्कूल हैं यहाँ।
हाँ, एक बच्चे
सत्तर हज़ार की फ़ीस वाला स्कूल आपको मालूम क्या देता है? आपको सीमलेसली यूएस के अंदर इंटीग्रेट होने की काबिलियत देता है। उनका सबसे बड़ा यूएसपी है कि यहाँ बच्चा पढ़ेगा ना तो बाहर आईवी लीग कॉलेज में जाएगा। आपके स्कूल्स वीज़ा फैसिलिटेशन सेंटर्स बने हुए हैं। आप किसी की अगर उनकी सबसे बड़ी एम्बिशन पूछ लीजिए तो अमेरिका जाने की है। आपका best and the brightest America जाता है। आईटी का प्रोफेसर्स का मैं दो दिन पहले देख रहा था कि it is a real problem कि हमारे आईटी इंजीनियर जो हैं they are chasing non core jobs. It's another way of saying कि सारे बाहर भाग रहे हैं। तो ये तो आपका, आपके अंदर हिंदुस्तानी कोई कदर कीमत नहीं पहुंचती है, पहुंचती तो बहुत ही बेहुदा बाजारी ज़रिए के द्वारा पहुंचती है। जो पहुंच गई आपकी माता जी जो दिन में अगर पांच पूजा पूजा पाठ कुछ कर लिया तो उसके ज़रिए पहुंचती है, आस्था चैनल सुन लिया उसके ज़रिए पहुंच जाती है, कोई मोहल्ले में कोई कीर्तन चल रहा तो उसके ज़रिए पहुंच जाती है। हिंदुस्तान नहीं पहुंच रहा है। और हिंदुस्तान बहुत कमाल की चीज़ है। ये इस हिंदुस्तान के अंदर आम, ये रामानुजन की कहानी मेरे ख्याल से लोगों तक पहुंचती नहीं। रामानुजन के जो थियरम्स हैं वो आज तक एक लैंडमार्क माने जाते हैं। वो सारे थियरम्स उनको अपने गांव की देवी की मूर्ति के सामने बैठ के ध्यान लगाने से आए।
हम्म, हमने उस पर पॉडकास्ट किया, चमत्कार था वो,
आप है तो अब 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 नहीं
डिकोड नहीं हो पा रही अभी तक, और जो हुए हैं उस पर कह रहे हैं हाँ सही कह रहा था वो।
नहीं जो ये मैं बिल्कुल फैक्ट में आपको कोई ऐसा आ,
अच्छा, एक मैं ऐसे टोक के बता रहा हूँ, मतलब उसमें भी यही बात थी जो आप कह रहे हैं कि वो अपने देसी तरीके से कर रहे थे और जब उन्हें उन्हीं तरीकों को पश्चिम ने अप्लाई किया तो उन्होंने कहा नहीं भैया हमारे तरीके से नहीं हो रहा तो हम मानते नहीं है, लेकिन कालांतर में जब निकला और लगा कि ये सही है तो माना। तो ये
कितनी सारी चीज़ें हमारे साथ गलत हुई हैं। आप देखिए कि जो अगर आप फिलोसफी की बात करें तो उसके अंदर जो उनकी सेकंड रेनेसां है, जो सेकंड उनकी बिग वेव है, जिसके अंदर हेगल और कांत और इस तरह के तमाम जो विभूतियाँ पैदा हुई हैं, वो सारी की सारी जो है आपकी आफ्टर कॉलोनाइजेशन पैदा हुई हैं।
हाँ। हाँ, हाँ।
वो जब यहाँ का मटेरियल वहाँ गया है, उसको जब उसका उन्होंने उलत्था किया तो उसके अंदर उनका अच्छा, उससे the second wave started, the second renaissance of Europe started with the colonisation of India.
हाँ। अरे बस वही कह रहे हैं शंकराचार्य मध्वाचार्य जो कह गए वैसा ही।
यार माधवाचार्य की जो किताब है, आपने इसका जिक्र किया, उसके अंदर
हम्म हम्म।
चौदहवीं सदी के अंदर यहाँ कोई पंद्रह रिलीजन थे यार, ठीक है।
हम्म अद्वैतवाद, हाँ हाँ, वो जब खुलता है उसमें
अभी तो अब हम एक ही जानते हैं, वेदांत जानते हैं।
बस।
तो खटशास्त्र हैं यार आपके पास, न्याय है, दर्शन है, मीमांसा है, ये तो जो है वो हैं जो वेदांत के आसपास के हैं।
आसपास षट दर्शन जिसे कहते हैं।
उसके षट, ये हो गया षट दर्शन।
हम्म हम्म।
उसके बाद जैनिज्म बिल्कुल अलग, ठीक है, बुद्धिज़्म बिल्कुल अलग है, लिंगायत जो हैं वो अपने आप को बिल्कुल अलग मानते हैं, हैं, हैं।
अलग लाइन है, बिल्कुल ही अलग। वो तो धर्म के लिए अभी लड़ ही रहे थे कि हमें अलग कर दीजिए।
तो आप और तो कुछ नहीं, मैं तो मुझे ये शौक है, मैं थोड़ा थोड़ा ये पढ़ने की कोशिश करता हूँ।
हम्म।
आप वैशेषिका पढ़ लीजिए तो आप कहेंगे यार इसके अंदर जो एटॉमिक फिलोसफी है वो तो तकरीबन वही है जो आज हम, चलो मैं ये नहीं कहता हूँ कि जैसे व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के ऊपर मीम्स चलते हैं कि नहीं हमने किया था, और न्यूटन का जो, न्यूटन के सारे लॉज हैं हालांकि मौजूद हैं उनके अंदर उस तरह की भाषा मौजूद है, मैं ये भी नहीं कहता हूँ, पर उसको उसको एक आधार बना के उसको कोई उसको उघेड़ने का, उसको आगे बनाने का कोई कोई ऐसा अमल हमने किया है हिंदुस्तान में?
हम्म। कोई कोशिश नहीं।
ऐसा ऐसा आ, मतलब जो चीज़ आपको आ, सबसे ज़्यादा आपके जीवन के अंदर आ, मदद देगी, मदद आपको आपके अपने व्यक्तित्व की गहराई देगी, और वो गहराई अगर आप आप मास एजुकेशन इसलिए करते हैं क्योंकि आपके घर के ऊपर आपको हर चीज़ नहीं समझाई जा सकती। क्या आपको स्कूल के अंदर वो सब समझाया जा रहा है? स्कूल के अंदर तो आपको मशीन बनाने की वोकेशनल ट्रेनिंग दी जा रही है। आर्ट्स और म्यूज़िक, इसकी आप इसके अंदर हमारी सोशल इन्वेस्टमेंट देख लीजिए उठा के।
हाँ।
कौन सा स्कूल का ऐसा म्यूजिकल प्रोग्राम है यार? कौन सा स्कूल आपको फिलोसफी सिखाता है? कौन सा आपको आर्ट सिखाता है? आपके पास जब किसी को बताते हो कि मोहनजोदाड़ो, हड़प्पा, जब इनकी जो टाउन प्लानिंग की बातें अगर हम लोगों से करते हैं तो हैरानी हो जाती है यार। मैंने पढ़ा, मैं हैरान रह गया। अभी पीटर ग्रीन करके एक बहुत बड़े
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
रिसर्चर हैं, उन्होंने हड़प्पा मोहनजोदाड़ो की सिफ्तें बतानी शुरू करी। यार ग्रिड के ऊपर कटी हुई 90 डिग्रीज के शहर हैं, उसके अंदर कोई आपको कब्र नहीं दिखती है, आ, कोई एलिट्स नहीं दिखते हैं, कोई पुजारी नहीं दिखता है, कोई धर्म नहीं दिखता है, एक समता दिखती है आपको, एक बड़ा और कितना सोशल कंस्ट्रक्शन दिखती है। मतलब वो सारी चीज़ें जो हम सब लोगों के साझे इस्तेमाल के लिए हैं, बजाय इसके। और उसी वक्त उसके समानांतर अगर आप देखते हैं इजिप्ट की, उसके अंदर आपको आपको मास वॉरफेयर दिखता है, आपको पीडोफिलिया दिखता है, आपको मिसोजिनी दिखती है, उसके अंदर आपको मतलब जितना कुछ इंसान की रूह को जितना तोड़ा मरोड़ा जा सकता है वो आपको सब इजिप्ट में दिखता है।
सब है। सब है।
और उसके उलट आपको हड़प्पा मोहनजोदाड़ो के अंदर कुछ नहीं दिखता है। और उसकी आप देखें एक एक सीधी एक एक लकीर से आप उसकी मूलभूत धारणाएं और पंजाबी धारणाएं इनको जोड़ सकते हैं। जिस तरह का कॉमन बात आपको हड़प्पा में पाँच हज़ार साल पहले बना, जिन सिद्धांतों के अंतर्गत बना, वही आपको दरबार साहब में दिखते हैं।
हम्म हम्म।
जिस तरह का मतलब आ, अब आप ये चीज़ें आपको समझाई नहीं जाती हैं, ना बताई जाती हैं। मैं कहता हूँ जो कोई भारत को समझना चाहता है ना, एक बार चित्तौड़ देखा हो यार, एक बार कुंभलगढ़ देखा हो, मैंने देखा है, देख के हैरान रह गया। चित्तौड़ के अंदर आपको 20 किलोमीटर का घेरा दिखता है और टू वे थॉरोफेयर दिखता है। उसकी अगर आप मतलब पानी नहीं है और उसके बावजूद आपने एक शहर बनाया, और शहर सिर्फ बना नहीं, शहर क्या जबे के साथ ऐसे
फला फूला ज़बरदस्त है। हम्म।
शान शौकत के साथ वहाँ रहा।
हम्म।
कोई ऐसे मुगलों ने नहीं बनाया, किसी और ने नहीं बनाया, वो बना। मतलब उसके अंदर तो इस तरह की जो चीज़ें हैं ये आपको दिखती हैं। और क्योंकि हम हमें बताया ही नहीं जाता है, और तो एक गुर्बत जो है, एक जो ज़हनी गुर्बत है, वो आपके और मेरे और हमारे बच्चों के अंदर एक घर कर गई है और एक डीप हमारी डीएनए में चली गई है।
हम्म।
अब हम अपनी सारी उधेड़ बुन का हल जो है वो वेस्ट की तरफ देखते हैं। और जो हमारी कई सो कॉल्ड रिवाइवलिस्ट टेंडेंसीज हैं जो भारत को भा, जो भारत की कोई पुरानी शान शौकत उसका जोड़ना चाहती हैं, उनकी भी जो सोच है वो ले दे के वेस्टर्न निकलती है। जब आप उसको समझने की कोशिश करते हैं, भारत को भारतीय नज़र से देखने का अमल अभी आने में कुछ समय अभी है ही नहीं।
तो यही सब बातें हैं, यही सब मतलब जूझना है आपका जो आप कहना चाहते हैं गानों में और कई बार निकलता है। और मुझे लगता है जितना आप कह रहे हैं उतने तो अभी आपने गानों में कहा नहीं है, बा, बाकी बचा है।
<laughs> देखिए, ये तो मेरी रिसर्च है।
हाँ।
मैं आ, मैं पार्ट टाइम सिंगर हूँ और फुल टाइम रिसर्चर हूँ।
हम्म।
मैं यही करता हूँ, मैं सारा दिन बैठ के यही चीज़ जो है मुझे खुशी देती है।
अच्छा। थोड़ा सा आइडिया दीजिए कैसे किताबों का चुनाव करते हैं, कहाँ जाके खरीदते हैं, कैसे, क्या है मतलब आजकल रुझान किस तरफ?
देखिए एक वेबसाइट है जे स्टोर डॉट ऑर्ग ये बेसिकली इसके ऊपर पीयर रिव्यूड जर्नल्स डाले जाते हैं पूरी दुनिया के।
हम्म। हम्म।
आपने शायद रेडिट जिसने इन्वेंट करी थी आपको याद होगा।
हम्म
आ, या कोई लोग एडम समथिंग तो वो बच्चा था उसने इसकी सारी जानकारी पूरी दुनिया को रिवील करने की कोशिश करी थी। उसको एफबीआई ने पकड़ लिया था उसने बाद में खुदकुशी कर ली थी। तो वो उसके बाद ये जे स्टोर वालों ने अपनी लाइब्रेरीज खोल दी थोड़ी सी। तो उसके उसका जो कोई बेनिफिशरी है वो मैं हूँ। तो मेरे पास अब पीयर रिव्यूड जर्नल्स मुझे महीने में सौ पढ़ने को मिल जाते हैं। जर्नल्स नहीं पीयर रिव्यूड रिसर्च तो उसके अंदर तमाम तरह का मसौदा मिलता है। तमाम तरह का मजमून है उसमें। आप कुछ भी दुनिया की किसी चीज़ के बारे में खोज करनी चाहें आपको दूसरा मेरी बहन है वो लेक्चरर है तो उसके पास कुछ इंस्टीट्यूशनल एक्सेस है तो मैं उसका इंस्टीट्यूशनल एक्सेस ले लेता <laughs> तो वो पढ़ता हूँ।
लाभ लेता हूँ।
तो यार जवाब ढूंढता हूँ। सपना लेता हूँ। कभी ऐसे शहर में रह पाऊँगा जो अभी मालूम ही नहीं है कि वो शहर होना कैसे चाहिए। उसका अपने दिमाग के अंदर संकल्प बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। जब वहाँ तक पहुँचता हूँ तो उसकी खामी नज़र आनी शुरू हो जाती है। बट द पॉइंट इज़ कि एक एक जहनी उधेड़बुन है और आगे बढ़ो ये एक जज्बा है। मैं जैसे आर्नल्ड श्वार्ज़नेगर का वो नेटफ्लिक्स के ऊपर वो देख रहा था ये कुछ कुछ लोग हैं जो स्पोर्ट्स आपको बहुत सारी चीज़ें सिखाता। मैं ज़िंदगी में जो कुछ भी बनाऊँ तकरीबन ये स्पोर्ट्स साइकोलॉजी को समझ के बनाऊँ। सारा कुछ आ, मैंने राहुल द्रविड़ के इंटरव्यू से सचिन के इंटरव्यू से ऑस्ट्रेलियन मैथ्यू हेडन के इंटरव्यू से सीखा होगा।
हम्म।
तो मुझे इनको ज़िंदगी जीने के लिए क्या सोच रखनी चाहिए इन लोगों से बहुत इमरान खान इमरान खान की राजनीति से आपको सौ परेशानियाँ हों पर उस आदमी ने जिस चीज़ को हाथ डाला है उसने किया।
कैंसर हॉस्पिटल खोलो, कुछ भी करो, वर्ल्ड कप के पीछे लग जाओ, तो वज़ीर आज़म बनना है अब तो पार्टी खड़ी।
कैंसर हॉस्पिटल वो यार पाकिस्तान अब पाकिस्तान बन सकता था वर्ल्ड कप चैंपियन। उनके पास स्ट्रक्चर ही नहीं है। इंडिया तो रणजी ट्रॉफी चार चार दिन के मैच पता नहीं सौ साल से खेल रहा है उनके पास तो स्ट्रक्चर ही नहीं था।
हाँ तो
उसके अंदर उन्होंने 92 का वर्ल्ड कप जितवा दिया।
और अगर इधर बात करूँ तो यहाँ किन की तरफ देखते हैं आध्यात्मिक राह में, जैसे आपने इधर स्पोर्ट्स के कुछ नाम लिए।
बहुत है यार यहाँ तो हिंदुस्तान के अंदर तो
हम्म, खजाना है एकदम।
यार देखो एक तो सबसे बड़ी बात है हिंदुस्तान के अंदर हरिद्वार ऋषिकेश है ठीक है? हरिद्वार ऋषिकेश जो है ना ये ए, मुझे लगता है हिंदुस्तान का कोई ऐसा रूह है। तो मुझे बहुत अच्छा लगता है वहाँ जाना पता नहीं यहाँ शायद कोई है शायद वहाँ से।
अच्छा।
तो एक तो ये है। दूसरा विवेकानंद।
हम्म।
विवेकानंद मेरे हीरो हैं।
अच्छा।
उनका जो राजयोग के ऊपर जो उनका टीका है वो जब मैं छोटा था तो अपनी जेब में डाल के घूमता था।
हाँ हाँ। अरे वाह।
उनकी उनकी एक वॉल्यूम्स हैं जो आपको रामाकृष्ण आश्रम सोसाइटी जो है नहीं यहाँ मिलती है दिल्ली में अपना
बेलूर मठ से मिलती है, प्रकाशक वहाँ है। हाँ आप तो हर जगह हैं।
झांसी रानी झांसी रोड इनका आश्रम है बड़ा तो वहाँ से आपको सौ रुपए में मिल जाती थी उस वक्त।
हाँ हाँ हाँ। वही।
तो वो है तो वो एक बहुत बड़ा मेरे ऊपर उसका असर है।
इन्फ्लुएंस है।
बाकी आध्यात्म से यार यहाँ तो आप किसी एक के ऊपर अपना पूरा जीवन बिता सकते हैं।
और कविताओं में बुल्ले शाह, शिव कुमार बटालवी।
कविताओं में मेरे जो बड़े हीरोज़ हैं क्योंकि मैं पंजाबी मेरी इजहार की ज़ुबान है तो उसके अंदर बाबा फरीद नंबर एक फिर सुल्तान बाहू, फिर बुल्ले शाह।
हम्म। हम्म।
पर जो मेरे सबसे करीब है बाबा फरीद और सुल्तान बाहू हैं। उसके बाद जो आधुनिक कवि हैं उनके अंदर हरभजन सिंह जो दिल्ली के हैं, मैं नाम लेना भूल गया, दिल्ली के अंदर एक दिग्गज टैगोर नुमा कवि हुआ है, शायद हम नहीं जानते हैं, उनका नाम है डॉक्टर हरभजन सिंह।
हम्म। वाह।
मतलब अगर आप पंजाबी लिटरेचर को अगर किसी ने you know पकड़ के, गर्दन से पकड़ के अगर 21वीं सदी के अंदर घसीटा है तो वो हरभजन सिंह है।
अच्छा।
शिव बटालवी हैं, हज़ारा सिंह गुरदासपुरी हैं, लाल सिंह दिल, लाल सिंह दिल मतलब लाल सिंह दिल एक बहुत बड़ी शख्सियत है, तो उनका बहुत प्रभाव है मेरे पर।
हम्म।
तो इस तरह के कई नाम हैं। अब बाकी क्या है कि हमारे जो जैसे गुरु नानक है, गुरु नानक एक बहुत बड़े कवि हैं, पर उनके बारे में अगर हम सिर्फ आप उनकी एक कवि के तौर पर चर्चा करते हैं तो लोग नाराज़ हो जाते हैं।
नाराज़ हो गए।
जैसे गुरु गोबिंद सिंह हैं, गुरु गोबिंद सिंह की जो आपको मैं यहाँ कुछ तथ्य बता देता हूँ कि पचानवे परसेंट उनकी साहित्यिक ज़बान जो है वो ब्रिज है,
हम्म।
और उसके अंदर उनकी जो सबसे बड़ी कोशिश थी वो कोशिश थी कि किसी तरह से जो भारत का जो संस्कृत के अंदर साहित्य है इसका देसी ज़बानों के अंदर इसका रूपांतरण हो जाए,
हम्म।
क्योंकि संस्कृत जो है ये एक बहुत कमाल का कोड है, पर ये है कोड।
है कोड।
जैसे अब आपकी सारी इंफॉर्मेशन जो है ये आपकी मशीन लैंग्वेजेस के अंदर इनकोडेड है, संस्कृत उस वक्त का कोड है।
हम्म, हम्म।
अब कई लोग आर्ग्यू करते हैं कि भाषा है तो होगी शायद, पता नहीं लोग जानते हैं कहीं बोले जा <laughs> बोलते होंगे। कर्नाटक के अंदर एक गांव है जहां पिछले कुछ सालों में लोगों ने ज़बरदस्ती बनाने का ये एक उबराला किया।
संस्कृत बोलते हैं। वही नहीं, उस पर भी एक लंबा पॉडकास्ट है हमारा, और हमारे एक मित्र हैं जो स्कॉलर हैं बड़े संस्कृत के, जर्मनी भी गए, वहाँ पढ़े लिखे, अब बहुत जगह पढ़ाते हैं। उन एग्जैक्टली यही कह रहे हैं जो आप कहते हैं, वो भी यही बोलते हैं कि एक तो ये दम्भ छोड़ना होगा संस्कृत को लेकर कि सबसे पुराने हम नहीं हैं बिल्कुल भी।
हाँ। हाँ।
व्याकरण ज़रूर संस्कृत में बनाने की कोशिश हुई थी और एलीट क्लास थी जो थोड़ा सा संस्कृत में बात करती थी।
जो करते थे, अरे कान में तांबा डाल देते थे, आ, अपना लिक्विड ग्लास डाल देते थे आपकी कोई इतना यार।
हाँ हाँ,
अब महाभारत पढ़ लीजिए, महाभारत के अंदर आ, कर्ण के साथ क्या हुआ है, सूत पुत्र द्रौपदी ने छोड़ा कि नहीं उसको? हमारे अंदर जाति अभिमान तो कूट कूट के भरा हुआ था, ये नहीं था, ये कैसे कह सकते हैं नहीं था। आ, आ, विदुर को दासी पुत्र, दासी पुत्र, दासी पुत्र, ये श्री कृष्ण श्री कृष्ण के लिए गवाला का कितने उनके लिए आ, आ, इस तरह के वाक्य नहीं कहे गए।
एकलव्य और वो सब, हाँ सब।
तो ये हमारे अंदर देखिए, और इसके अंदर आप जब रिसर्च पढ़ते हैं तो इसके अंदर आपका जो है, मतलब कम से कम मैं एक हिंदुस्तानी नाते होने के नाते मेरी छाती फूल जाती कि जाति जो है ये इतनी पुरानी नहीं है जितनी हम समझते हैं। जाति से पहले भी कोई भारत था, उसकी निशानियां मिलती हैं। आप मोहनजोदाड़ो देख लीजिए, आप तक्षशिला देख लीजिए, आप हड़प्पा देख लीजिए।
हर दौर की अपनी सामाजिक समस्याएं होती हैं। एक दौर में ये भी आई होगी, बड़ी हो गई और अब तक जा नहीं रही, लेकिन आप कुल मिलाकर ये कह रहे हैं इसके पहले भी कुछ और रहा होगा, इसके बाद भी कुछ और होगा, और उन कमियों के साथ हमें एक्सेप्ट करना चाहिए कि भाई ऐसा भी नहीं सब खराब रहा, ऐसा भी नहीं सब अच्छा रहा।
हाँ, तो इस तो तो आप देखिए कि कितना रिफॉर्म होने की क्या इस मतलब देश ने अपने आप को कभी रिफॉर्म करने की कोशिश नहीं करी।
हम्म
अलवारी जो हैं ग्यारहवीं सदी के अंदर तमिलनाडु के, उन्होंने शुरू कर दिया था।
हम्म
बाबा फरीद ने ऊपर पाकपटन में शुरू कर दिया था।
अलवारी समुदाय था। हम्म
निज़ामुद्दीन बैठे हुए हैं यार, आप देखिए निज़ामुद्दीन को किसी जो सूफ़ी सिलसिला है ना, वो सूफियाना जो है वो इस्लाम को भारत की जो भावना है, भारत की जो धारणा है, इसके घेरे के बीच में लाने का नाम है। आप खोजा मुसलमानों को देख लीजिए, वो तो आपको लगेंगे बिल्कुल ये हमारे जैसी हैं यार, वो तो संतों को पूछते हैं।
हम्म हम्म
कबीर देख लीजिए, आप नामदेव देख लीजिए, आप जयदेव दे, देख लीजिए, आप धन्ना देख लीजिए। तो इस देश के अंदर खुद को रिफॉर्म करने का बहुत बड़ा एक उद्यम हुआ है, ऐसा नहीं है कि नहीं हुआ। और वो आपको कम से कम मुझे एक आ, मेरे लिए बहुत बड़ा प्रेरणा का स्रोत है। तो ये चल रहा है, ये प्रोजेक्ट ख़त्म नहीं हुआ है, तो हमें इसकी ओर ध्यान देना चाहिए। इस तरह की चीज़ें हमसे पहले बहुत हुई हैं, हमारे पास प्रेरणा के लिए बहुत मजमून है।
हम्म। तो मेरा ख्याल है कि इस पॉडकास्ट के अब अंतिम चरण में मैं एक ज़रूरत करते हुए आपसे guitar उठवा लूँ क्या?
चलिए, guitar है तो बता दीजिए।
ठीक पीछे आपके।
अच्छा मेरे
<laughs> हमने इंतज़ाम करके रखा था। सवाल भी अभी होंगे। <coughs> मैं सोच रहा हूँ पहले अपनी फरमाइश पूरी करा लूँ, फिर सवाल ले लूँगा दो चार।
चलेगी।
तो इतनी दोस्ती की बात हुई और इतने सारे दोस्त आपके साथ थे जिनके साथ आपने इतने दिन गुजारे, अभी भी बातचीत होती होंगी।
मेरे आ, जी हाँ, मेरे पर नाराज़गियाँ भी हो जाती हैं तो आ, हमारा जो है ना आ, हाँ तो दोस्तों देखिए दोस्त हैं, दोस्त जो है आपको, मैं अपने दोस्तों, मैं यहाँ नए बच्चे हैं, मैं उनको ये बताना चाहूँगा कि अगर आप रात को दस बजे किसी के घर जाके उसकी घंटी मार सकते हैं और उसके बाद अपने लोकल पार्क में घूम सकते हैं, अगर आप इस तरह कर सकने वाले आपके पास तीन लोग मौजूद हैं, then your life is successful.
हम्म। पीछे करूँ मैं से? हाँ। बढ़िया, आराम से बैठिए एकदम। हाँ। हम्म। Hmm.
If you can go to somebody's house after dinner, ring the bell और आप आइसक्रीम खाने के लिए जा सकते हैं, तो आम, तो आपने कुछ ठीक किया, आपके ऊपर कोई कृपा है। ये चाणक्य जैसे कहते थे ना कि <laughs> उन उन्होंने सिद्धांत बना रखे थे, तो मेरे हिसाब से ये एक सिद्धांत है।
हम्म।
सो, दोस्तियाँ जो हैं इनको नर्चर करना बहुत ज़रूरी है। हम लोग दोस्तों को सबसे फॉर ग्रांटेड लेते हैं, और पर है भी ऐसा कि दोस्त को अगर आप
ज़्यादा
विशेष नज़र से देखते हो तो वो भाप की तरह उड़ भी जाती है दोस्ती।
हम्म।
तो इसके लिए मतलब यही है कि आपको पेरिफेरल विजन के साथ उसको पलोसते रहना है, उसको उसकी नर्चरिंग करनी। क्योंकि मैं यही समझा हूँ कि ज़िंदगी के अंदर मैंने बहुत सी दोस्तियाँ गंवाई हैं, है ना, it's just not worth. और आपको कुछ बातें उनकी नागवारा होंगी, आपको कुछ बातें उनकी, मतलब you will have to look the other way, है ना।
आपके सबसे अच्छे दो तीन दोस्तों के नाम बता दीजिए।
इसी गाने में
है ना? अच्छा, ये सही नाम लिया आपने इसमें। वाह, ये गाना कब लिखा था?
ये उन दिनों मेरे सारे, देखिए
बैंड था आपका एक?
नहीं मेरे बैंड के दोस्त नहीं है, मेरे स्कूल के दोस्त हैं, सांगा, आ, बल्ला, एरू, ये मेरे सबसे करीबी दोस्त होते थे।
अच्छा। एरो।
सारे के सारे बाहर चले गए।
बल्ला इस वक्त कनाडा है, एरू यूएस है, सांगा फ्रांस वगैरह घूम घाम के वापस जयपुर सेटल हो गया। तो पर उन दिनों जो था आ, मैं बहुत अकेला महसूस करता था।
हम्म।
तो ये this was just it came out of that.
हमें आवाज़ सही आ रही है इससे? बढ़िया। तो असली कहानी सुनाई जाए। गिलते guitar.
मैं याद कर रहा हूँ गाना।
<laughs> मैं लिरिक्स खोल देता हूँ।
नहीं नहीं नहीं, मैं एक कॉर्ड्स याद कर रहा हूँ।
अच्छा फिर ठीक। हमारे पास बहुत समय, खूब आराम से याद कीजिए आप।
ਵੇ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਕਦੇ ਸੀਗੇ ਤਿੰਨ ਚਾਰ, ਇਕੱਠੇ ਛੇੜਦੇ ਸੀ ਕੁੜੀਆਂ, ਇਕੱਠੇ ਖਾਧੀ ਅਸਾਂ ਮਾਰ। ਪਹਿਲਾਂ ਬੱਲਾ ਗਿਆ ਫਿਰ ਰੂ ਗਿਆ ਬਾਹਰ, ਹੁਣ ਸਾਂਗਾ ਵੀ ਦੁਬਈ, ਬਚੇ ਗਿੱਲ ਤੇ guitar. ਬੱਲੇ ਤੇ ਮੇਰੀ ਕਿਸਮਤ ਸੀ ਬੁਰੀ, ਅਸੀਂ ਫਿਰਦੇ ਰਹੇ ਪਰ ਨਾ ਮੰਨੀ ਕੁਕੜੀ। ਭਾਵੇਂ ਦੁੱਖ ਸੀ ਭਾਵੇਂ ਕੁਝ ਸੀ, ਸਾਨੂੰ ਸੀ ਨਸ਼ਾ, ਕਦੇ ਹੋਵਾਂਗੇ ਕੱਲੇ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ। ਵੇ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਕਦੇ ਸੀਗੇ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਇਕੱਠੇ, ਛੇੜਦੇ ਸੀ ਕੁੜੀਆਂ, ਇਕੱਠੇ ਖਾਧੀ ਅਸਾਂ ਮਾਰ। ਬੱਲਾ ਗਿਆ ਫਿਰ ਰੂ ਗਿਆ ਬਾਹਰ, ਹੁਣ ਸਾਂਗਾ ਵੀ ਦੁਬਈ, ਬਚੇ ਗਿੱਲ ਤੇ guitar.
वाह वाह, गिल साहब guitar के साथ हमारे साथ रह गए। <laughs> मैं अक्सर जब दोस्तों के साथ बैठता हूँ, पता नहीं कैसे मिस हुआ उनसे, लेकिन हमें तो याद है हमेशा जो आपने कहा, काफ़ी गुस्से में लिखा, बिल्किस।
बिल्कुल।
आ, थोड़ा बता भी दें जिन्हें नहीं पता, चार घटनाएं।
देखिए, I tell you मतलब um, अब इन चीज़ों की ना आदत हो गई। मैं आ, मैं चौरासी का बच्चा हूँ। मेरे पिताजी के सर के ऊपर लठ मार के उन्हें मरा जान के छोड़ दिया गया था कौड़िया पुल पे। आ, मेरे घर के सामने सरदारों घर छोड़ो या दुनिया छोड़ो बड़े बड़े अक्षरों में लिख के गए थे। आ, मेरी चार बड़ी बहनें थीं, उनको जिस किस्म की धमकियां दी जा सकती थी दी गई। जो कुछ किया जा सकता था उस वक्त किया। तो हम जो है ना सरदार लक्कड़ हजम पत्थर हजम कौम है, ठीक है। तो हमने अब लोग बोलते हैं कि सरदारों ने न्याय क्यों नहीं मांगा, हमने क्योंकि आपको एक सरदार मानसिकता बता देता हूँ, उसका उसका सबसे बड़ा जो रिवेंज है सरदार सरदार का, that is to lead a good life. He doesn't think more than revenge, he feels if he leads a good life, that is his biggest revenge. तो हम लोगों ने अपनी ज़िंदगी दोबारा से खड़ी करने की सोची। मेरे स्कूल के अंदर कश्मीरी गेट के बहुत से, हम उनको बोलते थे कश्मीरी गेट दे पापे। तो हमारे कश्मीरी गेट दे पापे, इनकी बहुत सारी दुकानें थी, पूरा कश्मीरी गेट जला दिया गया था, सब के सब खड़े हो गए दोबारा, पूरा मॉडल टाउन खड़ा हो गया, पूरा जितना भी आ, मैं किसी को नहीं जानता जो चौरासी के बाद जिनका भरपूर नुकसान हुआ और उसके बाद खड़े नहीं हुए। तो ये एक आ, मेरी जो चमड़ी है बहुत मोटी, और क्या मैं अपने गाने के ज़रिए मैं सोच रहा था कि कोई ऐसी क्रांति आ जाएगी? नहीं। जब आप अकेले होते हैं ना, अकेले में आप आपकी संवेदना बहुत बढ़ जाती है, क्योंकि आप वैसे ही अकेले हो और सब कुछ, ये जो ह्यूमन लोनलीनेस है दैट समटाइम्स एम्पलीफाइज जो आपके आसपास का तनाव।
हम्म।
तो मैं बॉम्बे में अकेला था जब मैंने सारा गाना लिखा। ऐसा नहीं है कि इस इसके अंदर जो चीज़ें लिखी हैं इनकी कोई इनका जवाज़ कम हो जाता है, पर इतना है कि आम, मुझे बहुत देश के अंदर इतनी विडंबना है, इतनी त्रासदी है, वो तो छोड़िए यार, वो तो वो जो हुआ सो हुआ। She must be also thinking about moving on if I know how victims think. यहाँ जो लॉकडाउन के हुआ, लॉकडाउन के अंदर कितने हज़ारों सड़कों पे चल के गए, मर गए, खप गए, उनकी कोई कहानी आई बाहर? ऐसी कहानियाँ आपको हिंदुस्तान के अंदर चप्पे चप्पे पे सुनने को मिलती हैं। तो किसी मैं आ, मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाता हूँ, शायद मुझे लिखना ही चाहिए उसके बारे में।
हम्म।
मेरा ड्राइवर है रमेश तिवारी। आ, मेरा दिल्ली में घर ईस्ट पटेल नगर में था। ईस्ट पटेल नगर के पीछे एक अनऑथराइज्ड बस्ती है, पंजाबी बस्ती। उस पंजाबी बस्ती के अंदर कोई पानी नहीं, उसके अंदर कोई प्लॉट्स की डिमार्केशन नहीं है, उसके अंदर जिसका जैसे दिल किया उसने घर बना लिए। बारिश होती है, कीचड़ जमा हो जाता है, गंदगी हो जाती है, पानी किसी के घर के सामने पानी आता नहीं। टैंकर के लिए वहाँ जो दिल्ली जल बोर्ड है उनके जो उनका कोई लोकल दफ्तर है उसके पास जाके टैंकर की लिस्ट के अंदर अपनी फैमिली का नाम लगवाना पड़ता है, सौ रुपये रिश्वत देनी पड़ती है। और उस लिस्ट के अंदर एक का नाम काटने के लिए और अपना लगवाने के लिए होड़ लगी रहती है। तो मैं मेरा ये जो ड्राइवर है इसकी कहानी बताता हूँ। ये हमारे इसकी ज़िंदगी का आ, को इसकी शादी हुई, इसकी जो पत्नी थी प्रेग्नेंट हुई, प्रेगनेंसी के अंदर प्रॉब्लम्स डेवलप हुई, उसको सरकारी अस्पताल लेके गया, पहले एक अस्पताल में इसको जूते पड़े वहाँ निकाला, दूसरे में गया, लेडी हार्डिंग में गया, यहाँ गया, वहाँ गया, तो उसको सेप्टिसीमिया या कुछ इस तरह की तकलीफ हुई, वो मर गई, वाइफ मर गई। उसकी बच्ची थी दस बारह दिन की, उसकी बच्ची मर गई। उसके दो बच्चे थे। उसके अंदर एक दिन आ, इसका मकान ढाने के लिए बुलडोज़र आया, इन्होंने रोक कोशिश करी है कैसे, उस बुल वो उन, रुके नहीं, उस उसकी कोई एक ईंट या पत्थर इसके एक छोटे बेटे की आंख में लगा, वो बच्चा काना हो गया। इसने दोबारा शादी करी, उस औरत की पहली दो बच्चियां थीं। उसके बाद एक रात को इसका फ़ोन आया कि मुझे मार मार के अधमरा करके छोड़ गए हैं, मेरी हड्डियां टूट गई हैं, मेरे को लेके चलो। मैं गया उसको लेने के लिए, मैं उसके वहाँ गया, उसको उठा के गाड़ी में, उसकी हड्डियाँ वड्डियाँ टूटी हुई। वो मैंने फेसबुक के ऊपर भी पोस्ट डाली होगी आज से कोई दस साल पहले, लेडी हार्डिंग लेके गया। अब आम, किसी तरह से उसकी ज़िंदगी थोड़ी सी सही चल रही थी। अब एक हफ्ते पहले उसका फ़ोन आया, मैं कहा मेरा बड़ा बेटा जो बड़ा हो चुका था वो ट्रक के नीचे आके कट गया है। मैंने बोला आ, उसने बोला ट्रक के नीचे आया। मैंने कहा ट्रक के नीचे आया, आ, क्या हुआ, कोई चोट लगी? कहता भैया उसकी खोपड़ी गायब है। ये दिल्ली की एक आम घटना है, ये उसकी एक लाइफ स्टोरी है। आप बताइए इसके लिए सिस्टम कहाँ खड़ा था, इसके लिए कौन से स्टेप के ऊपर सिस्टम इसके साथ खड़ा था?
So basically this is what I see. मेरी जो हमारे घर पे काम करने आती है गायत्री, उसका हस्बैंड, उसको शैटिका हो चुकी है, उसको जॉब छोड़नी पड़ी है। जॉब छोड़ के वो अब एक टांग के ऊपर चलता है। उसको धीरे धीरे उसके घर वाले भी उसकी देख रेख नहीं करना चाहते हैं। उसकी बहू उसको कहती है बप्पा पगला गए हैं, इनको तो जाना ही चाहिए अब। उस बंदे के पास अब उसकी जो वाइफ है, उसके आसपास के बच्चे हैं, वो भी कहते हैं किसी तरह से इसका कोई या तो इलाज हो जाए या इसको घर से बाहर निकाल दें या कैसे हो। उस आदमी को मैं ऐसे सिकुड़ते हुए देख रहा हूँ रोज़। लॉकडाउन के अंदर वो मार्केट में खड़ा हुआ सब्ज़ी लेके भी, आज लॉकडाउन हो रहा है, मैं सब कुछ सामान वामान रसद पानी लेके घर चला जाऊँ, मार मार के पुलिस ने उसको अधमरा कर दिया। एक हफ्ता वो उठ नहीं सका। ये तो आम हो रहा है यहाँ, एवरी डे एवरी सेकंड में आपको ऐसी हज़ार कहानियाँ। दिल्ली हमारे ग्रेटर नोएडा के अंदर अक्टूबर ऑनवर्ड्स आप सांस नहीं ले सकते हैं। नोएडा में भी नहीं ले सकते, और मेरे ख्याल से लोगों को फ़र्क ही नहीं पड़ता, कहते हैं चलो। ये कितने लोग हैं जो सड़क पे आपको ऐसे राह चलते हुए मिलते थे, आ, जब आप एक महीने बाद दोबारा जाते हो, क्या कहाँ गए वो, मर गए, क्या हुआ? कुछ नहीं भैया, बताना एक दिन रात को खांसी बहुत आ रही थी और ये वो, और सांस नहीं आई तो चले गए। मतलब मर जाओ, कट जाओ, कुछ नहीं। आम, हमारी दूसरी मेड अभी कुछ दिन पहले she is lost her child, miscarriage just now. मतलब ऐसी um, एक और हमारे पास मेड थी who was forced to prostitute herself. मतलब एक दिन आई हमारे सामने, हमने पूछा क्या कहानी, उसकी कहानियाँ सुनी तो she wanted job, and I felt so, I was alarmed. I have a daughter at home. I said, look, listen, I I find something fishy. मैंने अपनी वाइफ को कहा, I don't like this story. Then a few days later you learn that वो रहती नहीं है वहाँ, वो गायब हो गई। Then you समझ नहीं आती कि you should feel sorry for yourself, you should feel sorry for her, what should you do? The world is full of this. What इसके अंदर अगर एक पब्लिसाइज्ड केस है जिसके अंदर न्याय नहीं हो, उसके लिए लड़ने के लिए हजार लोग खड़े हुए हैं यार। You know, सो माई मैं थोड़ा सा, मेरी मोटी चमड़ी हो चुकी है और मेरे ख्याल से हम सबकी मोटी चमड़ी हो चुकी है।
हम्म।
सर सर्वाइव करने के लिए ये थोड़ी मोटी चमड़ी हो जाती है यार, क्या करोगे अब।
वक्त के साथ सबकी।
कितनी यहाँ तो ऐसी कहानी आपको हर वक्त हर रोज एक, यार पानी चाहिए मुझे,
पानी।
तो what do you do? Thank you.
So so the thing is कि हमारे वहाँ आसपास आपको um, आपको याद होगा आज से सात आठ साल पहले जब एक दिल्ली के अंदर sorry there women here but there was a sexual assault epidemic ठीक है? You would find there were मतलब ऐसी हज़ार स्टोरीज थी जो आपके पास बाहर नहीं आती थी और हमारे आसपास के, मैं रहता हूँ हाई राइज सोसाइटी में, हमारे आसपास वो दूसरे बड़े मकान हैं जिसके लोगों ने बनाए नहीं हैं और कच्चे बना के दूसरों को केयर टेकर्स वगैरह रखे हुए हैं। किसी की दीवार है, किसी की नहीं है, कुछ इस तरह। तो उसके अंदर बड़े सारे लोगों ने ऐसे किराए पे दे रखे हैं, फ्री में लोगों को रखा हुआ। तो उसके अंदर कई लोग रह रहे हैं, वो लोग रह रहे हैं, उनके सात आठ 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 बच्चे हैं, किसी के एक दिन दो बच्चे गायब हो गए, किसी के किसी और का गायब हो गया। भैया ये तो मार के वहाँ इन्होंने लड़की को वहाँ नहर के पास फेंक दिया था। इस तरह की कहानियाँ आपको हज़ार गिनो, आप ग्रेटर नोएडा के ऊपर सड़क के ऊपर जाएंगे, आप अचानक देखेंगे एक कार आपको जली हुई मिलेगी, आप कहेंगे ये जली हुई कार कब हुआ ये ऐसा वाक्य।
आम है।
फिर आपको कोई दूसरा बताएगा जब आप चार पांच देख लेंगे कि यार ये चोरी होती है, अलीगढ़ से यहाँ आए थे, यहाँ आके इन्होंने कार को आग लगा दी और भाग गए, just to destroy all DNA proof. आम है ये। तो फिर क्या होता है, the need for justice when it is denied by normal process becomes so acute. Then when along comes some cowboy chief minister, he starts shooting up people and he say, yeah, I want that. But he's got a gun and he can train it on anyone. You don't know कब आपकी बारी आ जाएगी, you know. So the point is, um, इतनी यहाँ ट्रेजेडीज है यार। <laughs> I'm sorry, uh, you've called a musician and is giving you, मतलब वो सारी स्टोरी जो आप पहले ही आपको मालूम है, पर I don't have a good story here. I mean, I wish I had a good story to say. I mean, I, I so desperately want a good story. You know, सबसे बड़ी number one bad story, you can't breathe. Where, where's the, is the elephant in the room? We can't breathe. सांस तो आ नहीं रहा है यार, क्या चाहते हो और? 800 AQI, 500 AQI, 200 से नीचे जिस दिन होता है कि आप कहते हैं it's a good day. मैं भागता हूँ, मैं तीन दिन पहले भागा हूँ, मेरे को डस्ट एलर्जी की शिकायत हो गई है पिछले कुछ सालों से। मैं भागने की कोशिश करता हूँ, मैं अपने एक राउंड लगा के आया हूँ, उसके बाद मैंने कहा नहीं भाग नहीं सकता। उसके बाद मैं तीन दिन पड़ा रहा, सांस नहीं आ रही थी।
सो, सांस तो आपके पास आ नहीं रही, आप क्या चाहते हो? अब सरकार जो है आपकी रिसीड कर गई, सरकार ने बोल दिया, हमारे वहाँ तो बोल दिया हमारी कि कूड़ा आपका आपकी प्रॉब्लम है, आप उसको प्रोसेस करो, आप करो, all these. So you see government receding. सरकार अभी तक तो पुलिस कर रही है, मुझे लगता है थोड़ी देर बाद ये भी किसी एक प्राइवेट कंपनी को दे देगी, यार ये अब आप करोगे। आपकी एजुकेशन, आपकी रोड्स, मैं रोड टैक्स देता हूँ यार, मैं कार खरीदता हूँ तो रोड टैक्स दिया हुआ है, फिर क्यों दे रहा हूँ रोड टैक्स? आप मेरे को पार्किंग तो दे नहीं रहे हो कहीं खड़े करने के लिए, जहाँ जाता हूँ वहाँ पार्किंग देनी पड़ती है, पचास रुपये की पार्किंग दे रहा हूँ, क्यों दे रहा हूँ? कार के अंदर रोड टैक्स नहीं लिया आपने। तो द पॉइंट, आपकी एजुकेशन, आपको मतलब आप टैक्स दे रहे हो बोरियां भर भर के यार, उसके बदले में आपको क्या दे रहे हैं? आपके बच्चों को स्कूल मिलता है? Has can anyone afford to send or would like to send their kids to government school? That's like condemning your kids to become a slave. गुलामी अगर आपको चाहिए अपने बच्चों की तो सरकारी स्कूलों में भेज दो। दस लाख का यार एमबीए होगा इस मुल्क में। इस मुल्क में जहाँ आपकी इनकम जो है हज़ारों में है, वहाँ दस लाख का एमबीए रखोगे। आईएसबी गया मैं पिछले कोई सात आठ साल पहले, तीस लाख का एमबीए था वहाँ, एक साल में करवा देंगे आईएसबी। अरे यहाँ तो राजन साहब आए थे जो ओबामा के वो थे एडवाइज़र थे, उन्होंने बनाई। व्हाट द हेक यार, मैं खालसा कॉलेज दिल्ली यूनिवर्सिटी की उपज हूँ, कहीं खड़ा कर दो मुझे किसी के साथ, I I I don't think I will be second to none. मैं सौ रुपये महीने के स्कूल में गया हूँ यार मैं। I went to Guru Krishan public school, it's good school, इतनी फीस होती थी। मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के कॉलेज में गया हूँ, पचहत्तर रुपये फीस थी यार। इंग्लिश ऑनर्स एकदम बढ़िया आपको टीचर पढ़ाते थे। कहाँ गया वो? वो अगर हिंदुस्तान नेहरू का हिंदुस्तान था तो भैया फिर नेहरू ठीक था। हम सब, मेरी सबसे मेरी चार बहनें हैं यार, दे आर ऑल पूरी दुनिया के अंदर कहीं उनको खड़ा कर दो, वो सारे वहाँ गए हुए हैं। और कोई पेट्रोल पंप पर पेट्रोल नहीं पंप कर रहा है। मेरी माँ प्रिंसिपल बनी, वो आ, उसने स्कूल नहीं देखा था। The first time she saw an education institution वो जब वो एमए करने गई दिल्ली यूनिवर्सिटी में। यार आ, उसने इस इस मुल्क को बदला। आपको इस वक्त गूगल का प्रेसिडेंट और ये वो बहुत अच्छे लगते हैं, ये सब उस प्रोसेस का नतीजा है। अब आप बोलते हो नहीं यार, ये आईएसबी के अंदर जो, खैर वो तीस लाख तो उस वक्त था, इस वक्त चालीस पचास लाख होगा, जो चालीस पचास लाख करके यहाँ बैठा हुआ है, वो आपको लगता है कि आप और मेरे बच्चों की भलाई के लिए यहाँ कुछ सरकारी जॉब करेगा?
वो मिनट नहीं लगाएगा उसको। वो तो पहले ही पूछ रहा मेरी जॉब ऑफर कहाँ से आ रही है, कहाँ अमेरिका जाऊँ कि कनाडा जाऊँ, वो तो सोच ही ये रहा है। आपके जितने बस आपके साथ आप बोलते हो कि फलां गद्दार है, फलां गद्दार, आपके तो ये गद्दार हैं यार, आपकी इलीट गद्दार नहीं है क्या? सबके बच्चे जो हैं इनमें से किसका बच्चा यहाँ रुकेगा यार, आप बताओ। ये वर्ल्ड स्कूल, शर्ट स्कूल जो यहाँ खुले हुए हैं, कौन रुकेगा यहाँ? और उनका उनकी फीस जो है वो कौन से पैसे से दी जा रही है? वो हिंदुस्तानी पैसा के बाहर का पैसा? So India is investing so much into the best and the brightest, and they are leaving, and they are leaving, and those, and they are leaving क्योंकि वो जो इंस्टीट्यूशन वो पहले दिन से बोल रहे हैं कि हम तेरे को तैयारी इसलिए कर रहे हैं कि तू भाग जा बाहर। You know every single one. तो मेरे बच्चे जाते हैं नॉर्मल स्कूल में, मतलब नॉर्मल भी क्या, उनकी भी फीस अब तो सबकी फीस जो है महीने की बारह हज़ार से कम वाला स्कूल ही नहीं है कोई यहाँ आप नोएडा। और यही बात होती है जब लोग बैठते हैं कि यार वर्ल्ड स्कूल में नहीं जा रहे, इसमें नहीं जा रहे, उसमें नहीं जा रहे, तो यार do you have your head in your asses यार? ये मुल्क देखो तो सही है क्या, इसकी असलियत है क्या? आज दोबारा लॉकडाउन लग गया तो अपने आसपास की चार पांच इनको गुड बाय टाटा कर दो, ये गए by starvation, death by starvation हो गई है। नथिंग। मतलब यहाँ आपका गरीब अगर उसको कोई तकलीफ हो गई, कोई बीमारी लग गई, he is done, he is gone. आपका ग्रेटर नोएडा से पहला जो डिसेंट हॉस्पिटल आपको मिलता है वो जेपी मिलता है पच्चीस किलोमीटर पर, जाएगा ही कैसे वहाँ? जिम्स वाले तो भगा देते हैं। So so this is the reality you are living in, and we are thinking about GDP, we are thinking about all of this, we are thinking और लगना चाहिए। मैं तो ग्रेटर नोएडा के आसपास, अरे यार यहाँ पैसे लगाओ यार, ये नया इंडस्ट्रियल पार्क आ रहा है, मेरे को सुनते ही मेरी तो मतलब रूह कुरलाने लगती है यार। मैंने कहा जमुना का भी बेड़ा गर्क नहीं हुआ कि अभी एक और लगाना है या नहीं यार, बिल्कुल सारा एफ्लुएंट बिल्कुल पीछे डलेगा उसमें। मैंने पूरा जाके पूछा, मैंने कहा क्या कोई ट्रीटमेंट प्लांट है? पूरे यहाँ कोई ट्रीटमेंट प्लांट नहीं है। लगा हाँ सौ करोड़ का बजट एलोकेशन होगी, पर कोई चलता नहीं है। आप दिल्ली के जमुना के अंदर जाके पूछ लो कितने इन्फ्लुएंट प्लांट्स वर्किंग है, sewage plants working, there is nothing working, nothing. और कुछ ज़्यादा नहीं है। पूरे दिल्ली का अगर आपको सीवेज ट्रीटमेंट करना हो सौ करोड़ का खर्चा, सौ करोड़ के खर्चे के अंदर आपका सीवेज दिल्ली का टनाटन हो जाएगा, कुछ नहीं। आप इसका आप यमुना के अंदर एक दिन नौकायान करें जरा, आपको नाक सड़ के गल जाएगी, गिर जाएगी। ये तो हाल है यार यहाँ। So and then we are suppose to think about मतलब and and then people ask me तुम गायब क्यों हो जाना इसके अंदर एक ये भी कारण I can't man और ये वाले गाने गाऊंगा तो कौन सुनेगा, कौन पैसे देगा, कौन बुलाएगा कॉन्सर्ट करवाने के लिए? और दूसरे गाने गाने की रूह करती है। आप गाने गाते हो जब आपकी रूह किसी सुकून में हो। वो अच्छा गाना तो मैं तब गाऊंगा जिसके आप पैसे दोगे मुझे, जो हिट होगा वो तब होगा जब मेरी रूह सुकून में जो रूह सुकून है यार इसमें, सांस तो वहां नहीं रहा। I can't ignore it. मेरी प्रॉब्लम ये है, I cannot ignore it and I refuse to ignore it. तो ठीक है, फिर नहीं है तो नहीं। भुल्ला की जाना मैं कौन, बुल्ला की जाना मैं कौन, बुल्ला की जाना मैं कौन, बुल्ला की जाना मैं कौन। ना मैं मोमन विच मसीतां, ना मैं विच कुफर दियां रीतां, ना मैं पाकां विच पलीतां, ना मैं अंदर भेद किताबां, ना मैं रहंदा भंग शराबां, ना मैं रहंदा मस्त खराबां, ना मैं शादी ना गम ना की, ना मैं विच पलीती पाकी, ना मैं आबी ना मैं खाकी, ना मैं आतश ना मैं पान, बुल्ला की जाना मैं कौन, बुल्ला की जाना मैं कौन, बुल्ला की जाना मैं कौन, बुल्ला की जाना मैं कौन।
वाह।
हो गया भाईजान।
हाँ, वैसे तो ये लोग बिल किसके लिए मार रहे हैं? हाँ, दो चार पांच सवाल ले लें।
हाँ
तो दो चार गाने हमने सुने, एक आध का मूड होगा तो सुनाएंगे, लेकिन सवाल शुरू कर देते हैं। और ये पॉडकास्ट का इसका आखिरी हिस्सा है।
चलिए चलिए।
तो कुलदीप हैं, कुलदीप से शुरू करते हैं।
अब बहुत सारे सवाल हो सकते हैं तो मैं प्रायोरिटी के हिसाब से सबसे पहले पूछ लेता हूँ। इतनी हमने इतने लंबे मतलब एक डाइवर्स टॉपिक्स पे बात की है।
आ, पहले ये कि आपने बहुत सारी चीज़ों पे बात की, उसमें कुछ कुछ रिलीजियस कॉनोटेशंस भी आए, और जब हम एक बेहतर समाज की कल्पना करते हैं, जैसे आप कह रहे थे मैं सोचता हूँ कि एक शहर बसाऊंगा या दुनिया बसाऊंगा तो उसमें ये होगा और ये नहीं होगा, ये समझ में आया कि एनवायरनमेंट आपका नंबर वन कंसर्न है। ये समझ में आया कि बच्चों की एजुकेशन, किस तरह की एजुकेशन उनको दी जा रही है, वो एक कंसर्न है, हेल्थ कंसर्न है, समाज के सबसे आखिरी हाशिए पर जो व्यक्ति खड़ा है उसके लिए स्टेट क्या कर सकता है, ये कंसर्न है। पर एक और बड़ा कंसर्न जिसकी चर्चा बाद में ख़ासतौर से 2014 में सरकार बदलने के बाद ज़्यादा शुरू हुई, और वो है रिलीजियस एक्सट्रीमिज़म का। और मुझे मालूम है आपने गाने भी लिखे हैं और इस बारे में आप बोलते रहे हैं, लेकिन क्या रिलीजन का कोई ऐसा स्वरूप अब तक की आपकी रिसर्च जिसे आप कहते हैं, कोई ऐसा स्वरूप संभव है जिसमें हमारे यहाँ लोग निजी स्तर पर रिलीजन को बचा कर रखें आ, क्या, और वो एक कलेक्टिव भीड़ में, भीड़ के ख़तरे में तब्दील ना हो जाए? क्या रिलीजन का कोई सेफ रूप संभव है, या फिर बेहतर समाज के लिए आज से 20-50 साल बाद अगर क्लाइमेट चेंज उस तरह से नहीं हुआ और हमारी अगली पीढ़ी ठीक ठाक रही तो उसको ईश्वर को ही खारिज करना पड़ेगा या करना चाहिए? तो इस पे कुछ समझ बनी आपकी?
देखिए, ईश्वर को खारिज करने से भी ईश्वर खारिज नहीं होता। मतलब ईश्वर कोई एक हस्ती नहीं है, ईश्वर आप हैं, मैं हैं। आप तमाम जो दुनिया के सबसे जितने भी रिलीजन है, आप सबको समझने की कोशिश करेंगे तो उसके अंदर बात हम आप छोड़िए, सबसे बड़ा जो रिलीजन है इस वक्त वो साइंस है। और साइंस आपको कई ऐसी चीज़ें मंजूर करने के ऊपर बज़िद है कि जो रोज़ बदलती हैं। उसका जो सृष्टि का तसव्वुर है वो रोज़ बदल रहा है, उसके अंदर रोज़ नए बदलाव आ रहे हैं। आपका जो आइंस्टाइन की रिलेटिविटी की थियोरी है वो बदल रही है। आप कहते हैं जो लॉज आपके फिजिकल लॉज हैं, जो आपके और मेरे स्तर के ऊपर जो हम देखते हैं काम करते हैं, जैसे आपका न्यूटन का लॉ है और ये सब, पर जब आप क्वांटम लेवल के ऊपर जाते हैं आप देखते हैं कि ये काम करने बदल देते हैं और वो डिसाइडेडली एक वियर्ड, एक अजीबो गरीब किसी जगह पे पहुंच जाते हैं। इन जो साइंस कहती है जो सबसे छोटा इलेक्ट्रॉन है, जो सबसे छोटा इनका कण है वो इलेक्ट्रॉन है, और इलेक्ट्रॉन जो है वो कलैप्स, वो वेव वेव है, और वो कलैप्स तब करता है जब आप उसको देखते हैं। और इसके अंदर जो सबसे बड़ी इम्प्लीकेशन निकलती है, it is an interactive universe. ये इस और इसका एक बिंब आप भारतीय अध्यात्म में देखते हैं, दृश्य और दृष्टा।
तो ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये जो कटिंग एज जो खोज है वो कह रही है कि ये कप और आप और मैं, हम सब उन्हीं एटम से बने हैं, उसी स्टारडस्ट से बने हैं और आखिर में ये इलेक्ट्रॉन से बने हैं और वो इलेक्ट्रॉन तब जाहिर होता है जब आप उसको देखते हैं। सो वी कास्ट, सो ये we we can never be sure whether I am thinking it, ये हमारे दिमाग की उपज है या कैसे, क्यों हम कैसे देख रहे हैं, मैंने इसको टच किया, मैंने इसे उठाया है, पर आप सपने में भी ये देखते हैं, आपको सपने में भी ऐसा महसूस होता है। So how could it be that I am in some sort of state where I am indeed doing, not doing it, but it feels like I am doing it. Maybe I am thinking everything, I am I am dreaming all of you up. So the point I am making is कि एक कड़ी है, एक, एक भाव है जो हमारे रिलीजन्स में और हमारे आज के सबसे बड़े रिलीजन साइंस के अंदर समान है। वो है कि हम सब के अंदर कुछ एक ऐसी एक सत्ता है जो हम सबको जोड़ती है, जोड़ती ही नहीं है, हम शायद उस सत्ता की अलग अलग अभिव्यक्तियाँ हैं। तो ये एक, एक बहुत कमाल की चीज़ निकलती है। और आप वैशेषिक देख लें, आप वेदांत देख लें, आप न्याय देख लें, आप बुद्धिज़्म देख लें, आप जैनिज़्म देख लें, आप किसी के अंदर देख, बुद्धिज़्म का भी जो तसव्वुर है, मैंने क्योंकि एम ए फिलोसफी करी है उसके अंदर, उसके अंदर भी वो एक वेव की बात करते हैं।
सांख्य, हम्म, हम्म,
बुद्धिज़्म ईश्वर की जो उन परिकल्पना, एक तो Buddhism is not an atheist religion जैसा हम आम मानते, इट्स एन एग्नोस्टिक रिलीजन। तो फ़र्क ये है कि एथिज्म कहता है कि ईश्वर नहीं है, एग्नोस्टिक कहता है मुझे पता नहीं है,
संशय।
वो चुप रहता है, कहता है मुझे पता नहीं यार। सो बुद्धिज़्म जो है ये एक एग्नोस्टिक रिलीजन है। तो सवाल ये निकलता है कि क्या हम ईश्वर को खारिज कर सकते हैं या एक ईश्वरीय सत्ता को खारिज कर सकते हैं? कहीं भी नहीं हो सकता, वो साइंस भी नहीं कर पाती है कि because every single scientific discovery is working on those principles and the at the heart of those principles is this dichotomy between the electron appearing or not appearing. तो जो ईश्वर है ये हमारी तमाम आपसी इंटरेक्शंस के अंदर मौजूद है।
आपको ईश्वर को किसी मुकुट पहने हुए, किसी, अगर आप इसको इस तरह से देखना चाहते हैं तो शायद आपको आ, कोई भ्रांति हो। बट अगर आप वेदांत को भी अच्छे से समझेंगे, अगर आप गायत्री में ओम भूर्भव स्वाहा, ओम भूर्भव स्वाहा, ओम भी नहीं बताया जाता हमें अच्छे से। ओम जब आप बोलते हैं तब आपकी, तब और म बोलते वक्त आपकी जीभ आपके तालू के साथ नहीं लगती। जब आप ओ बोलेंगे, कोई भी बोल के देख लीजिए, तब आपकी जीभ आपके तालू के साथ नहीं, और जब आप म बोलेंगे तब नहीं लगेगी। So it is when the internal cosmos is complete, it completes a circle. Om, ये इस चीज का एक सूचक है। भू भव स्वाहा, the three realms. Sikhism takes it a step further, एक ओंकार। जब उसको ये कहना पड़ा कि ओम भूर्भव स्वाहा के अंदर एक समात्रिक भाव है, उसको अमात्रिक भाव करने के लिए हमें ये लगा गुरु, गुरु नानक ने उसके अंदर एक ओंकार लगा दी। पॉइंट ये है, ये सब एक फिलोसॉफिकल सिद्धांत हैं, एक्सियम्स हैं। इनसे आपको you had to build your reality based on this intangible treasure. आपको इस खजाने को इस्तेमाल करना था। आपने किस खजाने को इस्तेमाल किया है? आपने न्यूटन को इस्तेमाल किया है, आपने आइंस्टाइन को इस्तेमाल किया है। न्यूटन के अंदर तो आप वो इन, जो आपकी फ्री एजेंसी है इसको रिकग्नाइज ही नहीं करता, इतना एक प्रिमिटिव एक तसव्वुर है उसका। पर क्योंकि आप you can create an internal combustion engine, you can create go from here to the moon, then you say कि हाँ वो ठीक ही है, वो सुपीरियर है हमसे। बट द पॉइंट इज, आपने वेस्ट को 300 साल दिए हैं। वेस्ट का जो कॉन्शियसनेस है वो इस ग्रह के ऊपर 300 साल से हावी है। इस 300 साल के बाद आप इस ग्रह का हाल देख लीजिए। आपके immediate space to outer space to the deepest trench in the Pacific Ocean, Mariana Trench, everything is polluted. हर चीज आपकी प्रदूषित है। आप खत्म होने के कगार पे आ गए। 1936 के बाद जितनी स्पीशीज थी पैंसठ हट चुकी हैं। आपने एक AI का सफ़र, एक ऐसा शगुफा छोड़ दिया जो ख़त्म कर देगा हम सबको।
आप you are looking at George Hinton बोल रहा है यार, जिसने AI बनाई है, तो ये क्या कर रहे हो यार? ये मशीन लर्निंग के अंदर एक दिन के अंदर सारी चीज़ समझ लेता है और दस हज़ार यूनिट इसके आसपास हैं, वो जो चीज़ एक को मालूम चलेगी वो सबको मालूम चलेगी। अब जैसे मैंने ये सब, अगर मैंने रिसर्च करी है और मैं चाहूँ आप सबके अंदर भी वो रिसर्च आ जाए, कितना समय लगेगा? कोई सौ साल लग जाएंगे हर किसी को। अगर मैं एग्जैक्ट अपना रेप्लिका, और मैं तो छोड़िए, अगर आइंस्टाइन आ जाए, हम सबको समझाना शुरू करें कि मेरे किस्म का, मेरी किस्म की सोच तुम सबकी हो जाए, हज़ार साल लग जाएंगे यार। ये AI एक सेकंड में कर सकता है। एक को एक चीज़ मालूम चलेगी, बाकी सबको मालूम चलेगी। So just imagine, it is only a matter of time when it sees us as useless fools sucking up resources.
हम्म।
कितनी देर तक ये, ये प्लेनेट क्यों ख़राब हो रहा? क्योंकि हम सबको अपनी ज़रूरत से ज़्यादा चीज़ें चाहिए। सो, और आपको सरकार कहती है, पाँच साल की सरकार है, पाँच साल की सरकार अगले पाँच साल देखना चाहती है, उसका उसका विंडो ही ये है, इसके आगे देखना ही नहीं चाहती। It doesn't see Armageddon, वो प्रलय नहीं देख रही है, वो री इलेक्शन देख रही है, इसी के लिए ट्रेन हुई है। और ये आ, लोगों की सरकार है, लोगों की सरकार, लोगों का हित और लोगों का भी, शहरी लोगों का हित, अर्बनाइज्ड वेस्टर्नाइज्ड लोगों का हित और प्रकृति का हित एक चीज़ नहीं है।
अलग।
और अगर प्रकृति का हित नहीं होगा तो हम सब लोग ख़त्म हो जाएंगे, हम प्रकृति से निकलें। तो उन्होंने इसको सॉल्व इस तरह से किया है कि हम एक नया एक बीइंग क्रिएट कर रहे हैं जिसको ज़रूरत ही नहीं है नेचर की। ऐसे तेजी कराओ। So the point I am making is कि जो एक तसव्वुर बनाना पड़ेगा, वो तसव्वुर वो क्या है, पहले तो इसके ऊपर बातचीत शुरू होगी हमारी। वो पहले एक फ़लसफ़े के स्तर पे आएगा, फ़लसफ़े से वो किसी सियासी एक संकल्प के अंदर तब्दील होगा, उस सियासी से तब्दील होके वो हकीकत में तब्दील होगा। अभी तो हमने फ़लसफ़े के स्तर के ऊपर ही बात करनी शुरू नहीं करी है।
सही। दूसरा सवाल संक्षेप में, सवाल संक्षेप में जवाब हो।
ओके। हाँ तो सर, कलाकारों की मतलब अभिव्यक्ति पर बहुत बात होती है हमारे यहाँ, मतलब पिछले कुछ सालों में सोशल मीडिया पे भी ढेरों बात होती है। अ, एक बात ये होती है कि अमिताभ बच्चन चुप क्यों रहते हैं, एक बात होती है कि अ, फला कलाकार बहुत ज़्यादा मुखर क्यों है, एक पाला पकड़ के क्यों बोल रहा है। और एक ऐसा भी वर्ग है जो मानता है कि भारत अभी कलाकारों की अभिव्यक्ति पचा पाने को तैयार नहीं है। मतलब एक वर्ग ये भी कहता है कि हम मौन रहें या हम बोलें, आलोचना होनी ही है। rabbi shergil के अनुसार आदर्श स्थिति क्या होनी चाहिए कलाकारों के लिए?
इनका नाम रोहित है।
तो रोहित भाई, ऐसा है कि आ, मैं अमिताभ बच्चन जी के साथ सहानुभूति रखता हूँ। उन्होंने आ, जब इससे पिछली सरकार थी जब इन दोनों के आपस में नहीं बनती तो इनके साथ जो हुआ हम सबने देखा है। तो जिस जो आदमी अपनी उम्र के इस पड़ाव पे है, अस्सी के आसपास हैं शायद वो, तो शायद उस तरह के पंजाबी में हम कहते हैं पंगे लेने की जो शायद ज़रूरत है वो शायद कम हो जाती हो। बाकी आइडियल आदर्श स्थिति जो है वो यही है कि हम एक ऐसे माहौल में रहें जहाँ की हम आ, अपने से मुख्तलिफ राय इसको पचा पाने की हमें क्षमता हो। और वो कैसा समाज बनेगा? वो समाज थोड़ा आज़ाद ख्याल होगा, आज़ाद मगज़ होगा। क्या हम उसकी तरफ जा रहे हैं? वो कैसे बन सकता है? वो बन सकता है हमारी हमारी एजुकेशन अगर आ, किसी एक दम्भ की बात ना करे पर आ, अपनी अपनी एक अच्छाई की बात करे, अपनी एक परंपरा की बात करे। हर किसी को हक है यार अपनी आ, आप आ, जैसे बेसिकली जो वेस्टर्न सोसाइटी है, जिस जो इस वक्त हम वेस्टर्न एक निज़ाम देख रहे हैं, इसके अंदर कहते हैं कि एंग्लो सैक्सन कबीलों की जो सोच है वो सबसे मुखर है। तो एक दो कबीलों की सोच जो है पूरे इस ग्रह के ऊपर छाई हुई है। तो ऐसा नहीं है कि हम किसी कबीलाई सोच से, अपने किसी रवायती सोच से हमें मुंह मोड़ना चाहिए, पर उसके ऊपर काम करना चाहिए, उसके ऊपर एक खोज लिख होनी चाहिए। वो खोज हमारी यूनिवर्सिटियाँ करेंगी। वो खोज कहाँ हो रही है अब आपको और यूनिवर्सिटी के अंदर सबसे पहले आपको विपरीत राय इजहार करने का हक होना चाहिए। और आपकी यूनिवर्सिटीज़ देख ली, आपकी एक यूनिवर्सिटी है जो वर्ल्ड की बेस्ट यूनिवर्सिटी मानी जाती है, उसके ऊपर क्या सितम ढाए जा रहे हैं। दिल्ली के अंदर ही बैठे हुए हैं आपके सामने, वो कुछ मुंह से बाद में बोलते हैं, गला उनका पहले पकड़ लिया जाता है। उसको किस तरह से हम उसकी प्रताड़ना देख रहे हैं, किस तरह से हम देख रहे हैं, कोई उसके ऊपर अलग से वीसी बिठाया जाता है, कोई कुछ। मैं ये नहीं कहता, और कोई एक यूनिवर्सिटी आपको पूरी तरह से नहीं बदल सकती है। हमें ये देखिए, आपकी और मेरी आँख की जो डेप्थ ऑफ फील्ड है ना, ये भी अलग अलग है। एक आँख की और दूसरी आँख की अगर बराबर होगी डेप्थ ऑफ फील्ड तो हमें गहराई नहीं दिखेगी हकीकत की, थ्री डी नहीं दिखेगा हमें तब भी।
थ्री डी दिखेगा।
ये एक बीमारी होती है जिनको, जिनकी एग्जैक्टली एक, एक बराबर होती है, उनको ये कप जो है एक पिक्चर की तरह दिखाई देता है। तो ये मुख्तलिफ राय जो हैं, ये हमारी, ये हमें एक गहराई मापने का हमारे लिए साधन है। तो सबसे पहले ये आर्टिस्ट जो है ना, मैं आपको बता दूं, आर्टिस्ट इज़ सिंपली ये आपके समाज की उपज है। जैसा समाज होगा वैसा आर्टिस्ट होगा।
वही।
तो अगर आपका समाज आज़ाद ख्याल है, आज़ाद मग्ज़ है, आदर्श हालत में है, तो आर्टिस्ट वैसा।
सही।
तो आप अपना जैसा आप आर्टिस्ट चाहते हैं ना, उससे पहले आप वैसा समाज बनाइए।
वही। नेता हो, आर्टिस्ट हो, समाज सही।
एक हाँ, एक जो इसी से जुड़ता है और <laughs> संक्षेप में बता दीजिएगा कि जैसे मतलब मेरा कोई वेस्ट से कोई ख़ास लगाव नहीं है, मुझे पसंद नहीं है, मैं बट एक डेविल्स एडवोकेट के तौर पर मेरे इस सवाल को लीजिएगा कि कुछ एक चीज़ें वेस्ट से निकली हैं जो शायद हमारे डिस्कोर्स में नहीं आ पाती, जैसे कि फेमिनिज्म का विचार है, औरतों को उतनी ही आज़ादी और उतने ही अधिकार होने चाहिए।
तुम फिर पूछोगे? अच्छा।
जैसे कि रेस के आधार पर किसी से भेदभाव नहीं होना चाहिए, नस्ल के आधार पर उसकी चमड़ी का रंग कैसा है। ये बात सही है कि इंडस्ट्रियलाइजेशन वहाँ से शुरू हुआ और उसने पूरी दुनिया के एनवायरनमेंट का बंटाधार कर दिया, पर वेस्ट से विचार के स्तर पर, डिस्कोर्सेज के स्तर पर कुछ एक चीज़ें निकली जिन्होंने दुनिया में कुछ लोगों की ज़िंदगी में थोड़ी बेहतरी की। L G B T Q community जो है वो अपने एक्सप्रेशन लेकर के आई। तो उस तरह के छोटे ही सही, मतलब आपकी नज़र में जो योगदान है वेस्ट से जो निकले हैं उसको आप एक्नॉलेज करते हैं, उनके बारे में क्या सोचते हैं?
देखिए,
हम्म।
मैं एक पंजाबी हूँ और आप मुझे बताया गया कि मैं जब इटली जाता हूँ और या ग्रीस जाता हूँ तो मुझे बताया जाता है कि ये मेरी जो नाक है, जैसे कि मैं देख रहा हूँ यहाँ भी बहुत सारे लोगों की, इनकी भी वैसी और इनकी भी वैसी, हमारी जो नाक है ये एक ग्रीक नाक है।
हम्म।
तो मेरे में वेस्ट है और एक जीन कहा जाता है R one A one gene, और जो कि पूरे उत्तर भारत के अंदर हर व्यक्ति के अंदर पाया जाता है। वो R one A one gene है ही यूरेशियन जीन। तो हमारी भाषाओं की जो जड़ है वो संस्कृत है, इसीलिए हम कहते हैं इंडो यूरोपियन लैंग्वेजेस। हम और हम वो एक हम ख्याल बनाते हैं कि शायद एक ज़बान बोली जाती थी proto Indo European language, P I E L हम जब कहते हैं। तो जो जिनकी ज़बान इतनी, ज़बान जो है आपका एक ज़रिया है इजहार का, ठीक है। जिनकी ज़बान इतनी मिलती है, क्या उनका दिमाग नहीं मिलता होगा?
हम्म।
स्वाहिली अगर कोई बोले या कोई जापानीज़ या चाइनीज़, उनके अंदर आपका, हमारे दिमागी सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर के अंदर एक फ़र्क होगा, ये मैं मानता हूँ। उनका दुनिया को देखने का तसव्वुर बिल्कुल अलग होगा। पर इंडिया और वेस्ट इनके अंदर एक इतना बड़ा फ़र्क तो हो ही नहीं सकता है। पहली बात तो फ़र्क जो है कल्चरल है, अम, मतलब बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो ऑब्वियसली बहुत अ, अलग हैं, पर अगर आप थोड़ा सा इसको स्टडी करें, आर वन ए वन जीन की मौजूदगी और हमारी भाषाओं का इनकी इनकी जड़ एक होना, तो वेस्ट और हम एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्स हैं। तभी वो हमें ढूँढने निकल पड़ते हैं, कभी कभी हम उन्हें ढूँढने। आप देखें जो आर्यन थियरी है कि वो वहाँ से आए, यूरो आए ही होंगे। मैं जिस समूह से आता हूँ, जैसा उसकी एक मैं रिसर्च पेपर पढ़ रहा था, हमारे अंदर आठ परसेंट तो साइबेरिया से आता है। हम जो जाट सिख हैं, हमारे जा, जाट जाट सिख भी नहीं, जाटों के अंदर आठ परसेंट डीएनए जो है वो तो साइबेरिया से आ रहा है। साइबेरिया कहाँ और सहारनपुर कहाँ, you know. तो एक तो हम एक दूसरे का कॉम्प्लीमेंट है। उत्तर भारत की जड़ के अंदर, इसके इसकी होंद के रेशे के अंदर कहीं ना कहीं वेस्ट है, उत्तर भारत के अंदर। ये इससे हम मुनकर नहीं हो सकते हैं, ठीक है। तो एक वेस्ट को इतना डीमनाइज भी नहीं करना चाहिए कि वेस्ट कोई सी अजीबोगरीब चीज़ है। अगर वेस्ट इतना ख़राब होता तो इस वक्त बांग्लादेश, हिंदुस्तान और पाकिस्तान के लोग शार्क इन्फेस्टेड वाटर्स के अंदर भी तैर के वहाँ जाने की कोशिश ना कर रहे होते हैं।
हम्म, वहाँ जा रहे
डूबना मंजूर है, मर जाएँगे, पर वेस्ट पहुँचना किसी तरह से, हाय इसकी ज़मीन छूनी है। तो ये जज्बा जो है ये बगैर किसी कनेक्शन के नहीं हो सकता है। और यही जज्बा उनमें था जब वो यहाँ आए, तो कभी वो हमें ढूँढने पहुँच जाते हैं, कभी हम उन्हें ढूँढने पहुँच जाते हैं। तो पहले तो ये है, और दूसरा जो कुछ इच्छाएँ आपने गिनवाई हैं, मतलब आपने उदाहरण ही दिए हैं, और मेरे ख्याल से जो आपके सवाल की स्पिरिट है उसके अंदर है कि उसके अंदर बहुत सारी अच्छी चीज़ें आई हैं, एक साइंटिफिक टेम्परामेंट आया है। मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि अगर आप भारत भारत क्योंकि एक कोई ये उत्तर भारत नहीं है, ये लखनऊ या दिल्ली नहीं है, भारत बहुत विशाल चीज़ है। अगर आप नेहरू के एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट एडवाइसर थे, वर्नन, जूलियस वर्नन या कुछ ऐसा उनका नाम है, जो बहुत ज़बरदस्त उन्होंने इसके ऊपर रिसर्च करी है। उसके अंदर उन्होंने बताया कि हिंदुस्तान के अंदर मैट्रीलीनियल, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, इस एरिया के अंदर मैट्रीलीनियल सोसाइटीज़ ही पता नहीं कितनी थी।
शिलोंग की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, ब्रह्मपुत्रा क्रॉस करने की बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ की बातें कर रहा हूँ। यहाँ ही मेट्रिलीनियल सोसाइटीज ही इतनी तादाद में थी। एक फ़ोटो उसके अंदर मैंने देखी जिसके अंदर रानी ये मध्य प्रदेश की और गहनों से लदी हुई और कपड़े नदारद और ऐसे जाहो जलाल के अंदर एक अपनी एक सिंहासन के ऊपर बैठी हुई है। मतलब हिंदुस्तान सोच ही नहीं सकता है। आज का हिंदुस्तान ये सोच नहीं सकता है कि कोई औरत आ, सिर्फ आभूषण पहने और निर्वस्त्र होके ऐसी जाहो जलाल के साथ बैठी हुई है लोगों के सामने। हमें, हम क्या थे पहले इसको सोचना पड़ेगा। हम ये नहीं है। हमें यह मानना पड़ेगा कि ये बॉडी पॉजिटिविटी हमारे अंदर वैसी नहीं है जैसी हमारे पुरखों के अंदर थी। हमें मानना पड़ेगा जेंडर रिलेशंस वैसे नहीं है जैसे हमारे पुरखों के थे। तो उस ये ये जो हैं सज्जन, इन्होंने शादी करी एक भील लड़की से किसी से, और उसके ऊपर उन्होंने पूरा एक ट्रीटीज थीसिस लिखा और बड़ा कमाल का वो, आप इनका इनका दुनिया को देखने का क्या नज़रिया है आपको मालूम चलेगा। बाय एंड लार्ज जो आपकी इंडिजिनस सोसाइटीज़ हैं इसके अंदर जेंडर रिलेशंस इनसे खूबसूरत आपको स्वीडन, आइसलैंड, नॉर्वे में भी नहीं मिल सकता है, है ही नहीं। जितनी और औरत वहाँ जितनी ऑटोनमस है ये आपको कहीं नहीं मिल सकता। आप आज भी डोंगरी कोंड, जाड़वा और नीलगिरी के चेंचू, ये मेरे को याद आए। अगर आप चेंचू लोगों को ही देख लीजिए, इनका जनजीवन कैसा है, क्या उनसे कुछ सीख नहीं मिलती हमें? वो हिंदुस्तान, और ये एक कबीला नहीं, ऐसे लाखों कबीले हैं। ये भारत का डीएनए है। आपको मालूम है 1950 के अंदर नेहरू की जो सबसे गलत बात है, उन्होंने जो फॉरेस्ट एक्ट लाए उसके अंदर उन्होंने बोल दिया कि ये फॉरेस्ट के अंदर जो भी बैठा वो स्क्वाटर है, हटाओ इसको। तो उन लोगों को छोड़ के वापस आना। केरला के अंदर छोटू नायकन एक ट्राइब है, छोटू नायकन। वो जो नायकन ट्राइब्स है, वो अगर आप उनकी सिर्फ उनका वर्ल्ड व्यू देखें तो आप कहोगे यार ये ये देवता हैं, ये कौन है? वो जानवरों को समझते हैं कैसे बोल रहा है। मैं आ, वो शेर देखता है, वो समझ रहा है कि शेर क्या कहना चाह रहा है। ये पढ़ा है मैंने, मैं आपको उसके लिंक्स भेज दूंगा।
वो उसको बोला गया कि तुम्हें भालू नहीं खा जाता है, तुम्हें हाथी नहीं रौंद देता है, तुम्हें शेर नहीं खाता। कहते क्यों? वन देवी बताती है मुझे वहाँ ना जाओ। सो दूसरा कहता है यार ये वन देवी, हम जब सुनते हैं हम कहते हैं यार कैसा अंधविश्वास है, ये सोचते हैं कोई वन देवी, पर वो ये कहने की कोशिश कर रहा है कि there is a consciousness between us. वो कॉन्शियसनेस मुझे बता रही है यहाँ ये है। मेरी सेंसेस इतनी अक्यूट हो गई हैं। भीलों के बारे में आम आपको बताया जाएगा, वो कहेगा मध्य प्रदेश के अंदर भीलों की कहानी है, कोई गया उसकी गाड़ी पंक्चर हो गई, बीच सड़क के वो कहता यार यहाँ मैं कहाँ फंस गया, कैसे, कोई भीलन आई, वो उसको बोलता है कि यहाँ कोई आसपास कोई है, कहीं जा सकता हूँ? तो वो कहती है घबरा क्यों रहा, अभी आ तो जाएगी आधे घंटे में, ये जीप आ तो रही है। कहते तेरे को कैसे मालूम आधे घंटे में? कहती आवाज़ नहीं सुनाई दे रही तेरे को? तो कहता है अच्छा, कहती आधे घंटे में आ जाएगी तो चला जाइए उस पर, और हाँ पर आ, ऐसा करना कि गाड़ी के अंदर बैठ जाना। क्यों? क्योंकि बारिश आ रही है अभी। कहता बारिश कहाँ? कहती बारिश भी आ रही तेरे को दिख नहीं रहा। उनकी सेंसेस इतनी एक्यूट हैं।
हम्म।
मेरे पिताजी गांव जाते थे, ऐसे करते थे, पंजाबी में कहते थे परसों मींह पै जाना। क्यों परसों क्यों पै जाना? मैं क्या धूप निकली हुई, पूरा वगदा पूरा पुरवई बह रही है। हमारे यहाँ भी पुरवई चलती है, हम मालूम चल जाता है साउथ ईस्ट से आ रही। हम तो भूल ही गए हैं ना कि डायरेक्शंस कहाँ होती हैं, क्या है। सो द पॉइंट इज़ कि जो आप और मैं यहाँ अपना बैंक बैलेंस इकट्ठा करने आए हैं, हम मार्स है वहाँ और मार्स पे जाना चाहिए, और आम, मतलब देखिए मैं चाहे आ, वो कौन है अपना बीजे के बड़े सुधांशु सुधांशु त्रिवेदी, मैं उनसे चाहे मेरी कितनी भी सियासी इख्तलाफ हों, पर वो इतनी बात तो सही कहते हैं ना कि हज़ारों साल से चल रहा है हमारा आ, ये कुंभ का मेला है।
फ्लैट्स में पता नहीं चलता।
कुंभ के मेले की तारीख आप किसी पंचांग के अंदर देख लो, उनको पहले मालूम होती है इस दिन फलां ये आएगी, ये बृहस्पति हमारे सबसे, मतलब दोनों के एलिप्टिकल ऑर्बिट्स हैं और दोनों देर तक at the closest point, and that is the point we should have it. तो उनको उसका ऑर्बिट मालूम है और आज से नहीं कब से मालूम है। आप महाभारत के अंदर पढ़ते हैं तो किसी ने वो जिस तरह से कृष्ण के जन्म के वक्त ऊपर कॉन्स्टलेशन है, नक्षत्र हैं उनके अंदर, रोहिणी नक्षत्र कहते हैं, रोहिणी नक्षत्र ढूंढा गया तो मालूम चला ये ये करते ये डेट थी, वो बिल्कुल मैच होती है। सो, कहने का मतलब है कि हम और वेस्ट, अगर आप इनकी बाय इनकी बाइनरीज ना बनाएं और सिर्फ इनके जो गलत अमल हैं अगर इनको अपने से निकालने की कोशिश करें, वो गलत अमल क्या हैं जिनके हम सारे नतीजे देख रहे हैं जो हमारे सामने आ रहे हैं, वो उनमें से मेन नतीजा क्या है?
हम्म।
इनका एक रॉन्ग तसव्वुर दुनिया को डिटर्मिनिस्टिक रिडक्शनिस्ट नज़र फ़लसफ़े के अंदर देखना, जो ये कहता है ये कप नहीं है, ये एटम्स हैं, तू तू नहीं है, तू आ, ये एटम्स का जोड़ है और तेरे अंदर जो कॉन्शियसनेस है वो तेरे ब्रेन का फंक्शन है, ब्रेन मरेगा तू मर जाएगा, you know. सो एक रिडक्शनिस्ट डिटर्मिनिस्टिक निगाह से हर चीज़ को देखना, ये इनका एक गलत दिमागी प्रक्रिया है जिसके नतीजे हम आसपास देख रहे हैं। ये हमारे यहाँ सिस्टम जब बनता था तो सिस्टम का अमल सबसे, उसका गंदमंद कहाँ जाएगा ये सबसे पहले देखा जाता था।
वही अब नहीं देखता कोई।
अब ये कहाँ देखा जाता है? अब बिल्डिंग बना दो, लैंडफिल तो है नहीं, तो क्या करें, बस सड़क पे डाल देना।
देखेंगे बाद में।
अब ये एनीवे,
कोई और सवाल? आखिरी दो सवाल कर लीजिए।
पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि आपके गाने सारे ही हमने सुने हैं।
अच्छा।
ये जानना चाहूँगा क्योंकि बहुत सीरियस हो चुका है मामला, आप कैसे गाने सुनते हैं?
देखिए, मैं सुनता हूँ, मैं तरह तरह के गाने सुनता हूँ।
इनका नाम केशव है।
केशव भाई, मैं तरह तरह के गाने सुनता हूँ, अजीबो गरीब गाने सुनता हूँ। मैं किसी किसी दिन मेरा दिल करता है तो मैं बेगम अख्तर सुनता हूँ, अगले दिन आ, पंजाबी के फोक सिंगर कुलदीप माणक सुनता हूँ, किस दिन मेरा जैज़ सुनने का दिल करता है, किसी दिन मेरा राखमानिनॉफ के you know सोनाटा सुनने का दिल करता है। तो मैं अजीबो गरीब चीज़ें सुनता हूँ। मेरे को ये लग, क्योंकि मुझे ये लगता है कि जिस वक्त आप उस म्यूज़िक को सुनते हैं जो आपने पहले नहीं सुना है, जब आप उसके अंदर उसकी कोई खूबी खोजने की कोशिश करते हैं, उस दिन आपका दिमाग ग्रो करता है। उस दिन आपके दिमाग के अंदर कुछ न्यूरॉन पाथवेज और बनते हैं, और जब तक ये बनते रहेंगे आप बढ़ते रहेंगे। जब आपने बढ़ना छोड़ दिया उस दिन से आप सिकुड़ना शुरू कर देंगे। सो, मेरी मुझे जो फिफ्टीज़ और सिक्सटीज़ का म्यूज़िक बहुत पसंद है हिंदुस्तान का। इसके मदन मोहन के गाने बड़े पसंद है, मजरूह सुल्तानपुरी के गाने बहुत पसंद है, ये सुनता हूँ। और फिर जो मेरा डिफ़ॉल्ट म्यूज़िक, मैं सच बता दूँ, मैं रॉक एंड रोलर हूँ, मैं रॉक म्यूज़िक सुनता हूँ।
हम्म।
U2, Bono, Bob Dylan, Led Zepp, Hendrix, Beatles, ऐसे दर्जनों नाम मैं ले सकता हूँ। तो मैं ये सब सुनता हूँ। और इंडियन म्यूज़िक के अंदर मुझे फिफ्टीज़ और सिक्सटीज़ का फिल्म म्यूज़िक पसंद है।
नई पीढ़ी के कोई कलाकार, कोई म्यूजिशियन जिसमें थोड़ा आपको अपना अक्स, थोड़ी बेचैनी उसी तरह की दिखती हो?
मुझे सतिंदर सरताज अच्छे लगते हैं पंजाबी के। बाकी जो दूसरे हैं इसके अंदर मुझे अरिजीत की आवाज़ के अंदर एक, हम पंजाबी में कहते हैं हुक, एक मतलब एक अपने को किसी बड़ी चीज़ के साथ जोड़ने की एक जद्दोजहद सुनाई देती है मुझे उसकी आवाज़ में। तो उनके तमाम सुनता हूँ मैं। ए आर रहमान के कई गाने अच्छे रहे। शंकर एहसान लॉय के कई कई गाने बहुत पसंद है मुझे। और अमित त्रिवेदी अमित त्रिवेदी भी इंटरेस्टिंग है। एक दो बार मुलाकात हुई मेरी। तो देखिए मुझे ये लगता है कि पॉप म्यूज़िक के अंदर, और मैं अपने ज़रिए आप सबसे यही गुजारिश करूँगा कि एक ही आप ना, एक अगर यहाँ से आप एक ही सूत्र लेके जाएँ ना, तो ये होना चाहिए कि आप अच्छी कविता पहचानने के लायक हो जाएं। आप खुद को कविता पहचानने के बराबर करिए। कविता से हर चीज़ निकलती, कविता से फ़लसफ़ा निकलेगा, फ़लसफ़े से सियासत निकलेगी, सियासत से कविता निकलेगी, सियासत से हकीकत निकलेगी। तो आपको मैं सब मतलब क्या है कि हमारे यहाँ बच्चों को भी ना ये समझाते नहीं हैं। Poetry is the base of civilization. सबसे पहले पोइट्री निकलती है। आप चाहे वेद ले लीजिए, वेद के सूत्र जो हैं वो पोइट्री है। चाहे आप कुरान ले लीजिए, कुरान पोइट्री है, बाइबल पोइट्री है, गुरु ग्रंथ साहब पोइट्री है। एवरीथिंग स्टार्ट्स विद पोइट्री. तो सिर्फ और सिर्फ एक ही गुजारिश कि और कुछ नहीं, यहाँ से आ, आज हम जब अगली बार मिलें तो आप ये कहें कि हाँ मेरा एक फेवरेट पोइट है, इस पोइट को सुन के मेरा दिल करता है मैं छत के ऊपर चढ़ के नाचूं। You know that is that is all I ask.
आखिरी सवाल एक आपके भी छोटे छोटे जल्दी जल्दी। हाँ,
एक सर सवाल भी है और एक दरख्वास्त भी। सर अभी आप कविता और सियासत और हकीकत की बात कर रहे थे, तो एक पहले सियासत के हवाले से आपने सुधांशु त्रिवेदी का जिक्र किया और इख्तलाफात की बात की। आ, सर आ, सवाल ये कि एक राजनीति, एक पॉलिटिकल पार्टी जो कि कहीं जिसमें हमने उम्मीद ढूंढी उन कुछ एक लोगों में जिनमें आप भी शामिल रहे, वो राजनीतिक पार्टी या फिर वो विचार, वो क्रांति कहीं सूख गई। अभी कुछ दिनों पहले जब राहुल गांधी एक यात्रा पर निकले तो शेरगिल साहब वहाँ दिखे, तो क्या उन्हें उस यात्रा में उस क्रांति की या फिर किसी भी चीज़ की कोई रोशनी नज़र आई? तो एक तो ये एक सवाल था। एक दरख्वास्त भी आपसे, मेरी खुशकिस्मती रही कि साल भर पहले आज से सात जून को आपसे एक बात हुई थी जब आपने एक अंग्रेज़ी अखबार में एक लेख लिखा था rhythm of an ominous beat जिस आपने ज़िक्र भी किया कि डेथ थ्रेट्स एंड ऑल बहुत सारी चीज़ें हुई।
ज़िक्र भी किया। हाँ जी जी।
तो सर वो सवाल ये था कि उसमें पंजाबी समाज, संगीत और समय किस तरीके से उसमें क्या भाव पनप रहे हैं और किस किस तरह क्या चीज़ें हैं उनका ज़िक्र था। एक जब वो आखिर में उसमें आपने एक सियासत की बात हुई, कविता में आपने बाबा फरीद का ज़िक्र किया फरीदा गलिए चिक्कड़ दूर घर नाल प्यारे ने हूँ, आपने उसका ज़िक्र किया था उसमें।
जी।
मैं चाहता हूँ कि आखिर में एक दरख्वास्त ये रहेगी, तो ये सवाल था मेरा और दूसरा ये कि आप इसे गुनगुना के और कैसे भी सुना दें और उसका मतलब बता दें तो।
इनका नाम इनका नाम शुभम है।
शुभम।
पीछे दे दीजिए, संक्षेप में जवाब ले लेंगे फिर
क्या बात है यार बहुत आर्टिकुलेट जवाब सवाल है इसका आर्टिकुलेट जवाब ही देना पड़ेगा। प्रेशर। राहुल गांधी के अंदर मुझे आ, कुछ सच्चाई नज़र आई सच्ची बात। और जिस तरह से वो मुझसे मिले मुझे लगता है मैं ऐसा मान सकता हूँ कि शायद वो मुझसे ऐसे मिले। पर मुझे लगता है कि कोई आदमी पैंतीस सौ किलोमीटर अगर चल रहा है तो वो देखिए भारत के अंदर जो भी बदलाव आए हैं वो यात्रा के ज़रिए आए हैं। यात्रा जो है जो बाहरी यात्रा है वो अंदरूनी यात्रा का एक माध्यम हम ऐसा मानते हैं। महात्मा बुद्ध ने ऐसा किया, गुरु नानक ने ऐसा किया, श्री रामचंद्र ने ऐसा किया और श्री कृष्ण की तो सारी जीवन के अंदर यात्रा ही है। तो यात्रा विवेकानंद ने ऐसा किया, पूरा भारत घूमा। तो यात्रा जो है उसका भारतीय आध्यात्मिक और सामाजिक जीवन के अंदर एक बहुत बड़ा महत्व है। और ऐसा माना जाता है, ऐसा मेरा भी मानना है कि वो आपकी अंदरूनी तरक्की के अंदर बहुत मददगार साबित होती है। उन्होंने पैंतीस किलोमीटर, पैंतीस सौ किलोमीटर की यात्रा करी और दूसरी यात्रा के लिए तैयार है। गुजरात से शायद पता नहीं आंध्रा जा अरुणाचल जा रहे हैं, उसके लिए तैयार खड़े हैं। तो ये एक बहुत मुबारक एक सोच है। एक देश की किसी भी मतलब अब मैं कहता हूँ हमारे बीजेपी के मित्र भी अगर इसके अंदर कोई यात्रा करना चाहते हैं, ये भी बहुत एक मुबारक एक कदम होगा। आप देश की जो परिस्थितियाँ इनसे दो चार होते हैं, बिल्कुल राहुल ने मुझे मिलते ही ये कहा और मतलब मुझे लगता है कि काफ़ी एक अपनी रूह को बेपर्दा करने के बराबर बात है कि मुझे डर लगता है, मुझे डर लगता है, मुझे डर लगता है कि कोई कहीं से आ सकता है, मुझे मार सकता है। मेरी दादी को मारा, मेरे पिता को मारा।
मुझे आ, मुझे डर लगता है, पर मैं इस डर पे काबू पाना चाहता हूँ। मैं इसको, मेरी यात्रा इस डर के ऊपर काबू पाने का एक ज़रिया है, क्योंकि मैं देख रहा हूँ, मैं मैं अपने डर में जब दूसरे लोगों को देखता हूँ तो उनके डर भी मेरे सामने ज़ाहिर हो जाते हैं, और मैं देख रहा हूँ कि मैं लोगों के अंदर कितना डर है, ये मैं महसूस कर रहा हूँ। और इसके चलते मेरी कोशिश ये है कि मैं ऐसा क्या कर सकता हूँ जिसके अंदर हमारे सबका डर जो है ये कम हो सके। तो ये एक बहुत एक सिंपल उन्होंने एक गणित के किसी हल की तरह इसको मेरे सामने पेश, मुझे लगा कि इसके अंदर एक काफ़ी गहन गंभीर इसके अंदर कुछ सूत्र पड़े हुए हैं। दूसरा, उनके अंदर एक, उन्होंने ऑक्सफोर्ड में पढ़ाई करी है। लोग उसके ऊपर बहुत किंतु परंतु करते हैं, इन्होंने अपना थीसिस खुद ने लिखा है डॉक्टर। देखिए, जो एक यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी के अंदर आपको सबसे पहले किताबें मिलती हैं पढ़ने के लिए। सबसे पहले आपको वो टीचर मिलते हैं जो आपका दिमाग खोल सकते हैं। आपको ऐसा माहौल मिलता है, चाहे राहुल ने वहाँ किया या नहीं किया, वो एक ऐसी वर्ल्ड की बेस्ट यूनिवर्सिटी के अंदर गए। और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये, ये, ये प्रिविलेज भी है, पर ये इसमें कुछ हमारे सबके लिए कोई लाभदायी बातें भी जुड़ी हैं। उन्होंने किया, उन्होंने एमबीए किया, उन्होंने ये सब पढ़ाई करी। उससे जब आप उनके पास रहते हैं, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं, तो उसके अंदर जो आपकी जैसे जैसे यहाँ मैंने सारी बातें करी, यही बातें उन, उनसे भी करी। तो कुछ बातें उनको भी बहुत, उन्होंने उनको भी अचंभित किया। जैसे मैंने उनको बोला कि हमारे अंदर पंजाब के अंदर आप एक देख देख लीजिए, एक मुसलसल कड़ी है जो मोहनजोदाड़ो से दरबार साहब को जोड़ती है। उन्होंने कहा हाँ, ऐसा मैंने नहीं सोचा था। तो उन्होंने इसको एक्नॉलेज किया। तो ये भी एक एक अच्छे व्यक्तित्व का मेरे ख्याल से एक गुण है। बहुत बड़ा गुण ना भी हो पर एक छोटा सा गुण है, और उसमें एक उम्मीद दिखाई पड़ती है कि ये ये व्यक्ति लगातार सीखना चाहता है। ऐसी बहुत सारी बातें हैं। ऐसी मैंने उनको वहाँ ऐसे कुछ सुझाव दिए जो शायद उन्होंने नहीं माने, पर मुझे बजाय इसके कि मैं इसका गिला करूँ, मैं मैं अच्छा ही देखना चाहता हूँ। और देखिए, मैं उनको कोई क्लीन चिट नहीं दे रहा हूँ। ये जो चौरासी है, ये इन्हीं की पार्टी के तहत हुआ। इनकी पार्टी थी इस वक्त सत्ता में। उसके ऊपर जगदीश टाइटलर को तो अभी अभी पीछे तक इन्होंने कोई कार्यभार सौंप रखा था। सज्जन कुमार से पार्टी ने कोई नाता नहीं तोड़ा है। ऐसी ऐसी तमाम चीज़ें कोई ऐसा कोई वाइट पेपर इसने इशू नहीं किया कि ये ये लोग थे ये शा, शामिल थे। कमलनाथ को तो ये अभी मध्य प्रदेश का सीएम बना रहे थे कमलनाथ को।
सीएम।
मतलब जो सबसे ही आगे थे। अब इस तरह की तमाम बातें ये इस तरह की तमाम तजादात इनके अंदर मौजूद है पर राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी का किसी न किसी रूप में बचा रहना हमारे देश के लोकतंत्र के लिए बहुत ज़रूरी है।
ठीक।
और अकेला उनका नहीं और दूसरियों का भी। कांग्रेस की जो सोच है वो एक इंटरमीडिएट सोच है भारत की तरक्की के पड़ाव में। सेक्युलरिज्म और धर्मनिरपेक्षता और जो कुछ हुआ इस मुल्क के अंदर बीजेपी का ये तनकीद मुझे कुछ तर्कसंगत लगती है कि इसके अंदर कुछ वेस्टर्न बायसेस हैं उस न्यूटोनियन सोच के बायसेस। ये मैं मुझे ऐसा महसूस होता है हो सकता है मैं गलत हूँ कोई पर वो हमें एक सांस लेने का मौका देती
हम्म।
अब उस माहौल में आप सोच सकते हैं आगे कैसे लेके जाना है। आप किस तरह से जो भारत के भारत की सोच के तमाम नगीने हैं उनको हम मंजर आम पे कैसे लेके आएँ, अपने बच्चों तक कैसे पहुंचाएं, ये कैसे हमारे इंजीनियर जो हैं उनको भारत की शिल्पकला के बारे में मालूम हो, कैसे आर्ट्स एंड क्राफ्ट जो है, पोइट्री जो है, ये हमारे गणितज्ञ को भी मालूम हो, होना चाहिए ऐसा मुझे ऐसा मानता है because then it makes us, क्योंकि यही सब एक सोच है जो जिसके कारण मैं आज आपके सामने बैठ सकता हूँ, आपके साथ बात कर सकता हूँ, आपको अपनी बात समझा सकता हूँ। हो सकता है आप सबके जो दिलचस्पी हैं वो बिल्कुल ही अलग हों, और जिस तरह से आप मुझे आ, समय दे रहे हैं इस तरह से इंजीनियर्स ने भी दिया है, डॉक्टर्स ने भी दिया है, चार्टेड अकाउंटेंट्स ने भी दिया है, क्योंकि मुझे लगता है कि जो एक आर्टिस्टिक कॉन्शियसनेस है उसकी उस उससे तमाम किरणें निकलती हैं जो आपको दूसरों के साथ जोड़ सकती हैं। और ये अकेले मेरे तक नहीं, हमारे जितने भी और तमाम डिसिप्लिन्स हैं इनके अंदर भी यह एक आशीर्वाद पहुंचना चाहिए।
ठीक है। और ये गुजारिश की थी एक।
हाँ जी, हाँ जी, वो उनका सवाल हो जाए, पहले सवाल कर लें।
ऐना, ठीक है, ऐना है, ऐना आखिरी सवाल पूछ रही हैं आज का।
है ना?
सवाल नहीं है एक्चुअली, ये एक सॉर्ट ऑफ ऑब्जर्वेशन है। आप you can agree और डिसएग्री, आप डिसाइड कर सकते हो। बट हम जब आपने शुरुआत में जब दिल्ली की बात की और फिर आपने अपने ज़माने के टाइम में बताया कि अम, जब हम लोग ऐसे जाते थे या फिर किसी ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं और एक कपल को देख रहे हैं, you know, जो कि अभी बोला जाता है PDA, that's the term, या फिर even PDA for that matter, जैसे कोई यू नो न्यूज़ आता है कि uh, कोई लड़की माइक्रो मिनी स्कर्ट पहन कर जा रही है तो that becomes the news, right? तो आपने बताया, आपने बोला कि उस टाइम पे शायद आपने देखा, आपने थोड़ा जज किया, मे बी यू नो अपने दो तीन दोस्तों से वो बात की और फिर वो ख़त्म हो गया। मे बी वो आपके लाइक uh, वो आपका जो थॉट है वो इनग्रेन्ड रहा आपके अंदर। बट आई थिंक, लेकिन आपने ये बोला कि uh, uh, जो दिल्ली को इतना ज़्यादा यू नो एक सेफ जो यू नो पहले से ज़्यादा सेफ uh, जो एक परसेप्शन बनाया है वो मेरे हिसाब से, मेरा ये मानना है कि सॉर्ट ऑफ मिथ है, it's a facade. Why? Because जो एक एक सॉर्ट ऑफ एक एक दूसरा एक एक्सट्रीमिज्म भी यू नो पैदा हुआ है थ्रू सोशल मीडिया। जैसे अगर मैं अभी जाती हूँ और if I am wearing something which is sort of revealing and दूसरे लोगों को यू नो वो uh, उत्तेजित कर रही है, तो uh, तो उनके हाथ में एक फ़ोन है, वो rather than discussing among their friends वो उसी चीज़ को कैप्चर करके विदाउट माई कॉन्सेंट वो yes they will amplify and बहुत सारे और लोग आ जाएंगे ट्विटर पे, फेसबुक पे, Instagram पे, अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे, एंड वो अपना एक यू नो और ये सोचेंगे कि हाँ this is what I mean वो राइट है।
Amplify it.
सो आई फील कि जो women are more safe in Delhi और जो छोटे शहरों से, जैसे मैं बिहार से हूँ, छोटे शहरों से जो लोग आए हैं उन्होंने ही दिल्ली को और सेफ बनाया है। To some extent yes, because we are you know able to express ourselves, but जो दूसरा जो उसका पहलू है वो हम uh, ये जो लार्जर नैरेटिव बना दिया है कि हम ज़्यादा सेफ हैं, वुमेन आर सेफर, उससे क्या होता है कि ये जो छोटी छोटी चीज़ें हैं जो कि एक्चुअली बहुत बड़ी चीज़ें हैं, वो एक बहुत यू नो कंफर्टेबल आपको एक नैरेटिव मिल गया है बोलने का।
एक फॉल्स नैरेटिव, फॉल्स एक कंफर्ट जोन आपका क्रिएट कर देती हैं।
Exactly, to yes, to brush brush it under the carpet. So that's what I feel.
Well, uh, uh, I, I agree with it. Um, and also it has some uh, dangerous aspects to it. It may not be that safe, and we Might assume it's that simply because people are not looking, it, it doesn't mean कि वो उनकी नज़र भी साफ हो गई है. You know, uh, it could well be. Um, I'm scared. I'll be I'll be very honest. Um, we live quite far from the center of Delhi, and my daughter has just turned uh, 17. She'll turn 18, I think, um, this year. And uh, every time she asks me whether she can go out with her friends in the metro, I, I, I'm jittery. So, but at the same time, I know it's not as bad as seven, eight years ago. So, um, I think, um, see, this thing that we have, it is the single biggest manipulator of behavior that the human um, species has encountered. You know, there have been big ones like electricity, you might say is a big one. It changed something. Uh, I was reading uh, something and he said, uh, this guy, Jordan Peterson, and he was saying that contraceptive pill changed the world.
hmm.
And now there was no responsibility, no accountability. <laughs> That this is the first time um, in human history that uh, you could indulge in physical relations without uh, any uh, accountability. Or so what it did to us.
Accountability. Hmm.
Similarly, what is this thing doing to us? That is a question.
Mobile.
So, and um, what do we do then? And then uh, the next question is, this is nothing. What about the new stuff that they are creating? This is the bottom shelf of the newer in- innovations that are pouring out. There are bigger things. There are um, holographic uh, communications being able to cast your mind into another and all of that nonsense, neural AI being able to, um, you know, uh, just hook your own self to mainframe. Uh, all of those things are happening. So the first question, the, so the, your question has um, a few separate uh, categories. One is definitely the, the social one, and I agree with everything that you're saying. Um, but change never happens smoothly. There is always friction. So the first time change is happening, it is going to be a little, be a little awkward. And I think that first awkwardness has already happened, where there was a spate of crime against women. And slowly and slowly, slowly, there is some Desensitization. Now the other thing is there are other crazy things that are coming out of it. One is hypergamy. Like women now have all the power. You and I and everyone else. I, I tell everyone how I, मैं अपनी असली फोटोग्राफ डाल के भेज दूँ, and I really need, I'm, if I'm, uh, uh, if I'm single and I really need a woman for psychological reasons, for, for reasons of genuine intimacy, and I'm, yeah, I'll be hard pressed to find a single swipe on my profile. Whereas you or a young girl would get 10,000. So, so the men who really need women, so the, those men are single men, those men may be coming from disadvantaged backgrounds, uh, they don't have them. And a good-looking guy has all the women. You go on any one of these profiles. So the women have all the power. Women have all the, uh, anonymous power. Two guys have all the power. So all of that, um, quarreling of, um, gender affection is happening. So this is just one of the pathology I can think of. There are so many. So the thing is that a real conversation about the effect of technology, how it changes us totally. I mean, you're, you're in this, uh, white light for, I don't know, uh, 10 hours in a day. It must be, uh, stopping the production of melatonin, which makes you, and then at some point you say, I have brain cancer, you know, because you're in white light, for God's sake. I go to, um, these supermarkets in US and they're just white light. I mean, I have to wear shades to go there to a Walmart. अब यूएस की सुपर मार्केट में मैं अगर जब भी जाता हूँ, I wear shades, dark ones. I can't take that light यार. दो घंटे नींद नहीं आती है. So the point is, we are all being changed. So you have to, and we are, we are closely, very seriously forgetting how it was. And that is a s-, dreadful thing. So that is something that we need to, um, I think we need to, um, figure this out. You need to talk amongst yourself and say, do we want to remain biological or do we want to become bionic? And it's a conversation that has to happen right now. So all of the things that you find crazy about this, this thing are all part of that. And this is simply the tip of the iceberg. Crazy stuff is going to happen. So, um, free and genuine conversation about the effects of technology and reining it in right, right now while we can must happen, but I agree with almost everything. And you're a woman, you're an expert on being women.
चलिए भाई, फरमाइशें जल्दी जल्दी पूरी कीजिए। एक छोड़िए, मेरे दो एपिसोड का मसाला हो गया। <laughs> हाँ, कौन सा था? अच्छा, तन।
ਫਰੀਦਾ ਗਲੀਏ ਚਿੱਕੜ ਦੂਰ ਕਰ ਨਾਲ ਪਿਆਰੇ ਨੇ। ਫਰੀਦਾ ਗਲੀਏ ਚਿੱਕੜ ਦੂਰ ਕਰ ਨਾਲ ਪਿਆਰੇ ਨੇ। ਚੱਲਾ ਤੂੰ ਭਿੱਜੈ ਕੰਬਲੀ ਰਹਾਂ ਤੁਟਨੇ ਬਿਰਹਾ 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 ਤੂੰ ਸੁਲਤਾਨ। ਜਿਤ ਤਨ ਬਿਰਹ ਨ ਉਪਜੈ ਸੋ ਤਨ ਜਾਣ ਮਸਾਂ। ਬਿਰਹਾ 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 ਤੂੰ ਸੁਲਤਾਨ। ਫਰੀਦਾ ਮੈਂ ਜਾਣਿਆ ਦੁੱਖ ਮੁਝਕੂ ਦੁੱਖ ਸਬਾਈਐ ਜਗ। ਫਰੀਦਾ ਮੈਂ ਜਾਣਿਆ ਦੁੱਖ ਮੁਝਕੂ ਦੁੱਖ ਸਬਾਈਐ ਜਗ। ਉੱਚਾ ਚੜ ਕੇ ਦੇਖਿਆ ਤਾ ਕਰ ਕਰ ਇਹ ਹਾਂ ਅਗ। ਬਿਰਹਾ ਓ ਬਿਰਹਾ ਬਿਰਹਾ ਤੂੰ ਸੁਲਤਾਨ। ਜਿਤ ਤਨ ਬਿਰਹ ਨ ਉਪਜੈ ਸੋ ਤਨ ਜਾਣ ਮਸਾਂ। ਓ ਬਿਰਹਾ ਬਿਰਹਾ ਤੂੰ ਸੁਲਤਾਨ।
बढ़िया था, लेकिन अंत में रब्बी भाई को मैं जाने नहीं दूंगा, नहीं तो मैं यहीं लेट जाऊंगा। अगर आपने बिल्किस गा के नहीं गए आप।
नहीं, एक चीज़ और बिल्कुल नहीं, मैं, मैं थोड़ा आपने बेगम अख्तर बोला तो मतलब please feel free to say no.
Begum Akhtar यार वो
नहीं, अगर कोई भी अगर मैं इमेजिन नहीं की, किया कभी कि आप गज़ल गाते हुए इस, इस आवाज़
कैसे लगेंगे?
यार गज़ल जो है ना, नहीं नहीं, गज़ल जो है ना वो हिंदुस्तान का एक ऐसा ओरिजिनल फॉर्मेट है कि जैसे जैसे वेस्टर्न म्यूज़िक है उसकी जो
दुनिया ने देखा।
उसकी जो जड़ है वो ब्लूज़ है you know सो उससे सारा म्यूज़िक उससे पैदा हुआ। ब्लूज़ रॉबर्ट जॉनसन ना होता तो आज का म्यूज़िक ना होता। सो, जो हिंदुस्तान ने जो कुछ ऐसा पैदा किया वो गज़ल है। ये बिल्कुल सही है। पर यार गज़ल ही नहीं बोली जाती गा ही नहीं निकलता मेरे से। पंजाबी हैं हम हैं गग्गा गा हैं तो तो नहीं गज़ल तुम यार
नहीं तो इससे बिल्किस गवा लो यार।
देखो हमारे यहाँ तो ये होता ना वो मैंने देखा हरभजन मान का कोई वो उसको बोला गया कोई ऐसा उन्होंने क्लासिकल गाना बोल दिया।
ये बढ़िया तरीका।
वो कहता है वो जट की तो ज्योमेट्री की। तो कहता है वो सामने कुछ साहब कहते हैं हिंदी उस्तादों के सामने। देखिए एक तो पहले ही हमने जो है ना हम जो जाट लोग हैं हम तो वैसे ही कोई ज़मीन बेच के कुछ कर कर करा के मैंने भी अपने पिताजी से लोन लेके सारा सामान लिया था इन I think ninety five ninety six so एक डेढ़ लाख लेके मैंने I got all the gear and तो we we are the people who are beneficiaries of technology when it comes to music.
एक डेढ़ लाख रुपए लेके। हम्म। हाँ।
Technology makes us look okay. But when you see the real people ना जो मतलब जो गा जैसे आबिदा यार।
हाँ।
मतलब I am everything because of Abida. Abida ना होती तो शायद मैं ना होता।
हाँ
You know आई आबिदा का एक गाना है ਸਾਡੇ ਵੇਹੜੇ ਆਇਆ ਕਰ। ਸਾਡੇ ਵੇਹੜੇ ਆਇਆ ਕਰ यार सुबह शाम यार सुबह शाम दोस्त सुबह शाम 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 ਸਾਡੇ ਵੇਹੜੇ ओ ਵੇਹੜੇ ਸਾਡੇ ਵੇਹੜੇ। तो वो जो उन्होंने गाया that changed my life. I mean, I was a very young kid, but I remember nothing changed. Nothing remained the same. And then um, um, the one record, मतलब जिसने मुझे दैट आई थिंक जो बिल्कुल ही मतलब शुरुआत ही होगी मेरी वो है um, जगजीत सिंह का बिरहा तू सुल्तान जो um, शिव बटालवी की गज़लों के ऊपर उन्होंने तो उनका जो that is the number one album in terms of where I started वो मेरा मतलब नींव पत्थर मान लीजिए आप।
हाँ।
तो दैट इज़ गज़ल जो है मैं बहुत देर बाद समझा हूँ। हम उस तरह की जनरेशन थी जो हाई बाई टाटा दिल्ली की जो हाई बाई टाटा जनरेशन होती थी ना तो मैं मैं रॉक म्यूज़िक वाज इट मैं वो करते करते पहुँच मैं गया बॉम्बे तो जगजीत सिंह जी मिले।
या
आ, मैं तो पाँव छुए मतलब is my hero तो वहीं कहीं बात छिड़ी ए आर रहमान की। वो आप हो आप पर जब तक गज़ल नहीं आएगा तो उसको ना हिंदुस्तान का ऐसे नहीं मान मैंने कहा उसके बाद उस वक्त तो नहीं बोले मैं यार अपने दो हाथ कौन नहीं आएगा यार गज़ल गज़ल। सो अब उन सारी बातों का जो सच है वो आज मालूम चलता है।
कि जो आप देख लीजिए सारा म्यूज़िक मैं भी उसके अंदर शामिल हूँ। ये हिंदुस्तान का जो हमने इसका जो रूह बदल दी है ना, इसके अंदर मेरी भी मैं भी मुलव्विस हूँ। कैसे आपको सारे म्यूज़िक के अंदर आपको कोई एक इंडियन इंस्ट्रूमेंट दिखता है?
इंडियन इंस्ट्रूमेंट नहीं मिलेगा।
मैं म्यूज़िक शॉप चला गया उस दिन नोएडा की। वो म्यूज़िक शॉप नहीं, वेस्टर्न म्यूज़िक शॉप है वो।
सब वेस्टर्न।
उसकी ड्रम्स की किट्स हैं और नियॉन हैं और Guitar के छत्तीस किस्म के गेजेस हैं। मैंने मैंने कहा ढोलक, तबला, सरोद, ये वो वो हमारे तक मैंने पहली Guitar खरीदी थी लाहौर म्यूज़िक हाउस दरियागंज से, सारे इंडियन इंस्ट्रूमेंट्स हैं वहाँ।
वहाँ नहीं मिलते ढोलक। <laughs> कुछ नहीं है। हाँ।
मैंने कहा यार अब कोई है ही नहीं।
वो तो बहुत मशहूर था। हम्म।
मैंने कहा क्यों नहीं है? No, there is no demand to learn music right now means to learn western music, you know.
लेकर western music.
So अब इससे बहुत सारी चीज़ें जो हैं बदल गई हैं। तो हमारी जो आलाप लेते थे, आलाप, उस आलाप के अंदर टाइम नहीं है, बाद में समझ में आती है इन सब चीज़ों की। हमारी मेलोडी सर्कुलर हैं, तो अब जो है आपको और अभी हुक चाहिए था यार, हुक, एक हुक दे यार, हुक। यार क्या हो गया। आपने देखा जब नाइन्टीज़ के अंदर क्या हुआ था, गाने कैसे आने शुरू हो गए थे, ओले ओले हैं, हाँ अरे इस मतलब हुक चाहिए।
हाय हुक्कू हाय।
हमारे यहाँ ज्वार बटल थे, पुअर मैन बोलते हैं, Quincy Jones of the poor man बोला करते थे हम उनको।
अच्छा।
उनके सारे गाने ऐसे थे, हाय ओ रब्बा, हाय ओ रब्बा, हाय ओ रब्बा, वो सारे हुक ऐसे, मतलब एक फिक्रे को दो बार बोलना, मतलब ये हुक बन गया। और there was in the nineties this was, ये चलन था,
हम्म हिट।
ये हिट का एक तरीका था।
फॉर्मूला। हम्म।
तो this is so अब उसके अंदर कौन कहेगा एहसान तेरा होगा मुझ पर, दिल चाहता है मुझे कहने दो, मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है, पलकों की छाँव में रहने दो। अब कौन बोलेगा ये? And look at what it does to human relations, and what does ole ole do to human relations, you know. आप फिफ्टी सिक्सटीज का म्यूजिक सुन लो यार, उसके अंदर एनीवे
चलिए समापन की ओर बढ़े, जाने ऐसे।
क्या क्या और कौन सा रह गया?
अरे बिल्किस वाला हो जाना आपको, फिर मैं आपको अपने साथ लेके जाऊंगा। <laughs> नहीं तो मैं रास्ता नहीं बताऊंगा। ठीक है, मोबाइल निकालना है जिन्हें निकालना हो जल्दी से। आखिरी फरमाइश है ये आज की। वो गाना जो रब्बी ने गुस्से में लिखा। ठीक है।
मेरा नाम बिल्किस याकूब रसूल, मुझसे हुई बस एक ही भूल कि जब ढूंढते थे वो राम को तो मैं खड़ी थी। राह में पहले एक ने पूछा न मुझे कुछ पता था, दूजे को मेरा यही जवाब था, इतनों ने पूछा कि मेरा अब सवाल है, जिन्हें नाज है हिंद पर वो कहाँ हैं, जिन्हें नाज है वो कहाँ हैं। यार बिल्किस जो है ना, ये गाना भी नहीं है, ये ऑलमोस्ट इट इज़, ये बातचीत ही है, ये आपस में ये गुफ्तगू ही है।
यस,
ये इसके अंदर जैसे मैं आपको बता देता हूँ कि मैं जब लिखना चाह, जब एंड में आया तो आ, मैंने सब पूरा गाना लिख लिया था, लास्ट का छंद था मैं उस पर आके रुक गया, है ना, बिकॉज मुझे लग रहा था कि there is nothing I can say, nothing means nothing can actually convey the or mirror what truly happened. तो um, मैं शूट कर रहा था, um, गाना हम बना रहे थे पंजाबी बाग में, स्टूडियो मेरे दोस्त का, हम वहाँ बैठे रहे। मैंने कहा यार कॉफ़ी पीने चलते हैं, कॉफ़ी पी, कोस्टा कॉफ़ी की बहुत बड़ी थी coffee. I had that cup and came back and I said okay let's just go for it. I had no idea what I was going to do and and then I just I couldn't think of anything, could only think of those 19 stabs. तो मैं वो जो 19 वार थे, मैं ये खैर
नवलीन कुमार पर। हम्म।
तो अब 19 क्या, अभी पीछे किसी लड़की को मारा है किसी ने सीलमपुरी के अंदर, um, कितने 26 बार मारा है कुछ, फिर उसके हैं 27 बार मारा है, तो 19 तो फिर रहम ही हो गया, जैसे जिस जो कुछ हो रहा है इस वक्त।
हाँ।
फिर उसके ऊपर स्लैब मारी गई। उसके बाद you know I just it's a good poetic device when you want to convey something, but you understand कि यार आप ये समस्या इतनी बड़ी है, ये जो दुश्मन है ये इसके पास न्यूक्लियर हथियारों का ज़ख़ीरा है और मेरे पास तमंचा है, मैं गुलेल लेके गया हुआ हूँ। तो मुझे कई बार लगता है कि मेरा जो गीत है ये गुलेल है, जो जंग छिड़ी हुई है, and I have gone there with a slingshot.
हम्म।
So and I wish यार इतना कुछ हो रहा है, आप बताइए एक गाना नहीं बनता यार यहाँ।
हम्म।
मैं ये नहीं कहता हूँ किसी क्राइम के बारे में बनाइए, किसी इस तरह की घटना के बारे में। यार आपके आसपास क्या कोई कहानी नहीं है? सिर्फ अम, लड़की पटानी और लड़की और लड़की लड़का पटा, यही कहानियाँ रह गई हैं, कोई और चीज़ नहीं है। कोई मर जाए कुछ, मतलब what about adult love यार? Why why the only initial cocaine love, just just the teeny bopper love? I mean, what about what happened to um, यार आप uh, गुलजार की जो है इजाज़त देख लो यार मूवी, उसका um, आशा भोसले ने जो किया, उमराव जान देख लो यार। Why is none of that important? Why are वो कह वो कह सकने वाला आज का आर्टिस्ट कहाँ है? You know?
वो नहीं है। वही तो हम बात कर रहे थे कि इस राह में इतने कम लोग क्यों मिलते हैं। तो ये ठीक है, हम बिल्किस नहीं गाते और अब अंत भी कर रहे हैं, लेकिन जो मैं एंड करूँगा तो ऐसे तो नहीं। अ, ऐना ने एक छोटा सा वो किया था तेरे बिन ज़रूर गाना, लेकिन padhaku nitin के इस सौवें पॉडकास्ट को आप सब लोगों ने सफल बनाया, रब्बी आए और चार चाँद लगाए। हमने बहुत तरह की बातें की, बहुत तरह से बातें की और इतना लंबा पॉडकास्ट बना जो कहीं भी बोझिल नहीं लगा। और आप सब लोग यहाँ थे, आप सब लोगों ने सवाल पूछे, बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का भी। और प्लीज़ बताइएगा रेडियो एट आज तक डॉट कॉम पर कि ये पॉडकास्ट कैसा लगा। बाकी पढ़ाकू पार्टी पर तो आपके मैसेजेस का हमेशा ही इंतज़ार है, बहुत बहुत स्वागत है। और इस बार अंत करते हैं rabbi shergill के तेरे बिन से। रब्बी।
तेरे बिन ਸਾਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣਾ, ਜਦੋਂ ਵੇ ਰੂਹਾਂ ਨੂੰ ਸਕੂਨ ਚੁੱਕੇ ਜੋ ਨਖਰਾ ਮੇਰਾ। ਤੇਰੇ ਬਿਨ ਸਾਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣਾ, ਜਦੋਂ ਵੇ ਰੂਹਾਂ ਨੂੰ ਸਕੂਨ ਚੁੱਕੇ ਜੋ ਨਖਰਾ ਮੇਰਾ। ਵੇ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਘੁੰਮ ਕੇ ਵੇਖਿਆ, ਅਮਰੀਕਾ, ਰੂਸ, ਮਲੇਸ਼ੀਆ, ਨਾ ਕਿਤੇ ਵੀ ਕੋਈ ਫਰਕ ਸੀ, ਹਰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਕੋਈ ਸ਼ਰਤ ਸੀ। ਕੋਈ ਮੰਗਦਾ ਮੇਰਾ ਸੀ ਸਮਾਂ, ਕੋਈ ਹੁੰਦਾ ਸੂਰਤ ਤੇ ਫਿਦਾ, ਕੋਈ ਮੰਗਦਾ ਮੇਰੀ ਸੀ ਵਫਾ, ਨਾ ਕੋਈ ਮੰਗਦਾ ਮੇਰੀਆਂ ਬਲਾਂ।
ਤੇਰੇ ਬਿਨ ਹੋਰ ਨਾ ਕਿਸੇ ਮੰਗਣੀ ਮੇਰੀਆਂ ਬਲਾ ਤੇਰੇ ਬਿਨ ਹੋਰ ਨਾ ਕਿਸੇ ਕਰਨੀ ਧੁੱਪ ਵਿੱਚ ਛਾਂ ਤੇਰੇ ਬਿਨ ਸਾਨੂੰ ਸੋਹਣਿਆ ਕੋਈ ਹੋ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣਾ ਜੋ ਦਵੇ ਰੂਹ ਨੂੰ ਸਕੂਨ ਚੱਕੇ ਜੋ ਨਖਰਾ ਮੇਰਾ ਤੇਰੇ ਬਿਨ ਤੇਰੇ ਬਿਨ।
Thank you so much. Thank you.